क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों का योग। पहले तो आप लोग ये बताओ कमेंट करके, क्या आप लोग फार्मूला जानते हो कि नहीं? नहीं जानते हो तो मैं बताऊं। समांतर श्रेणियों का योग ज्ञात करना है। योग का एक ही फार्मूला होता है, बहुत आसान होता है, ये पूरा चैप्टर ही बहुत आसान है, लेकिन क्लास को एंड तक देखना बच्चा, ठीक है। सौरभ, हाँ कमेंट आ रहा तुम्हारा भी, ठीक है। चलो, तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है बेटा वो क्या कहता है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप थोड़ा फार्मूला अगर लिख लेते तो बेहतर रहता। हुँ? जो योग वाला सूत्र होता है उसे लिखो। दो सूत्र इसमें यूज करेंगे हम लोग, लिख लीजिए। यदि किसी एपी के, पहले इसे लिख लो, जो बोल रहा हूं मैं सब कुछ लिखूंगा नहीं, सुन लो। यदि किसी एपी के प्रथम यन पदों का योग यस है, यदि किसी एपी के प्रथम यन पदों का योग यस है तो तो इनका योगफल इनका योगफल बराबर क्या होता है सूत्र आ, लिखो, आ, नीचे लिख दूं क्या मैं? हाँ यहाँ लिखता हूँ, यस यन, कैपिटल में यस लिखोगे, यस यन बराबर, ठीक है, फटाफट लिखो, यन अपान टू, कोष्ठक के अंदर होगा बेटा वही जो सब पढ़ते आए हो, A plus n minus one into D, ये एन माइनस वन है, याद रखना, ये सूत्र होता है आपका, ठीक है। सूरज कुमार, प्रिया सिंह, सबका कमेंट आ रहा, ठीक है। तो ये फार्मूला होता है आपका। आ, देखो इसमें मैं फर्स्ट क्वेश्चन पे चलता हूँ फाइव पॉइंट थ्री में। फाइव पॉइंट थ्री क्या कहता है, टू सेवन ट्वेल्व, दस पदों तक योग ज्ञात कर। पहला क्या कह रहा है, seven twelve dot dot dot, दस पदों तक क्या करना है हमें, इस श्रेणी का योग ज्ञात करना है। तो बेटा ये फार्मूला लगाओगे छोटा सा बहुत ही प्यार से, ये तो सूत्र मैं पहले लिख दिया हूँ, बाकी आप लोग लिख लेना, दिया है, ठीक है। सूत्र लिखने के पहले लिख लो दिया है, दिया है, क्या क्या दिया है। देखो ये एक समांतर श्रेणी है तो इसका पहला पद दिया है, हाँ पहला पद क्या है दो, आप लिखोगे ए बराबर क्या दिया है दो। आप देखो यहाँ पे डी बराबर भी दिया है, डी का मतलब सर्वांतर, जो कि दूसरे पद से पहला पद घटा के निकालते हैं। आप घटा के देखो पांच आएगा। हाँ इसमें एक चीज और भी दिया है, यन बराबर दिया है, यन बराबर कितना दिया बच्चा, दस दिया है ना। यन कितना दिया, दस दिया है, क्योंकि अंतिम जो पद है यनवा पद क्या है, दस है।
कितना है दस। चलिए मान रख देते हैं, समझो यहाँ पे यस टेन भाई दस है, इक्वल एन की जगह पे दस रखोगे, जहां जहां एन है वहां वहां दस रखोगे। दो गुणे ए, ए का मान दो है तो दो रख दो, धन एन की जगह पे दस, क्यों भाई एन की जगह पे दस रखोगे ना, हम्म minus one into five D की जगह। बस कितना आसान है ना, देखो कितना आसान है। ज्योति सेन जो पढ़ा रहे पहले इसे तो देख लो, इतना लिख लीजिए आप लोग, मैं देखूं थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है कि नहीं। अच्छा दिख रहा है ना बाबू, सही दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो ठीक है, don't worry, मस्त दिख रहा है। फ्रेंडशिप वीडियो ठीक है। जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं क्लास को लाइक जरूर करें। देखो लाइक करते हो तो बड़ा मोटिवेशन मिलता है। उत्तर तो आ गया आपका, देखो देखो आ गया आ गया आंसर तो आ गया, बहुत प्यार से देखो आ गया। ये आपका हो जाएगा, कट जाएगा दो से तो आपको पता है पाँच हो जाएगा। इसमें देखो गुणा करके ये चार हो जाएगा, और ये आपको पता है प्लस का साइन है तो प्लस लग जाएगा। दस से एक जाएगा नौ आएगा, पाँच में गुणा करोगे नौ पच्चीस कितना हो जाएगा पैंतालीस, कितना हो जाएगा बच्चा पैंतालीस। बस हो गया, कितना आसान है ना। यस टेन, अब सीधा सीधा मुझसे यस टेन तो बराबर कितना हो जाएगा पाँच गुणा उनचास, यस टेन। अभी दिख रहा है ना, गुणा कर लो, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच हासिल आया चार, पाँच चौक बीस, चार चौबीस, दो सौ पैंतालीस आया कौन सा, इनके दस पदों का योगफल। सभी को समझ में आ रहा है ना? जल्दी जल्दी से बताओ कि हाँ आ रहा है। कक्षा आठ का बेटा pvrstudy एप्लीकेशन में मिलेगा, यूट्यूब पे नहीं पढ़ाया गया। स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ। चलो जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका पहला पार्ट हो चुका है। सूरज कुमार दिख रहा है, ठीक है, अच्छी बात है सूरज जी, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। तो मैं इसको अब इरेज करूंगा, हो गया है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी जल्दी से। दूसरे क्वेश्चन पे चलेंगे। सूत्र हम नहीं मिटाएंगे, लेकिन सूत्र मैंने थोड़ा गलत जगह लिखा इसलिए मिटा देता हूँ, क्योंकि प्रश्न को उतारने के बाद में आपको लिखना होता दिया है, ये चीज़ जो है क्वेश्चन के नीचे लिखा करो, तब सूत्र लगाया करो, ठीक है।
सबको समझ में आ रहा है ना? अच्छा एक बात बताओ, जैसे कितने लोग एन सी ई आर टी की किताब लिए हैं? बोलो हाँ। जो एन सी ई आर टी book लिया है जल्दी से बता दे कि हाँ हम लिए। सी बी एस ई बोर्ड के जितने भी बच्चे होंगे उनके में तो पक्का सवाल सभी मैच कर रहा है, क्योंकि उनकी एक एक किताब होती है एन सी ई आर टी। जो यू पी और बिहार बोर्ड के होते हैं अलग अलग प्रकार के प्राणी, इनमें अलग अलग किताब होती है, कोनो दूसरा प्रकाशन लिया है, कोनो दूसरा लिया, कोनो दूसरा लिया है, तो उनमें क्या होता है, क्वेश्चन आगे पीछे हो जाता है, चैप्टर आगे पीछे हो जाता है। बबीता वर्मा, नित्या सिंह, ठीक है, सभी का कमेंट आ रहा है। सेकंड पार्ट देखो बाबू ध्यान से, माइनस का थर्टी सेवन, माइनस का थर्टी थ्री और माइनस का ट्वेंटी नाइन, यानी हमें पता है ये चार चार क्या है, बढ़ता जा रहा है। कुछ लोग कहेंगे है बढ़ कहाँ रहा, घट रहा है। देखो बच्चा, माइनस में संख्या जितनी बड़ी होगी उसका मान उतना छोटा होता है, यानी एक प्रकार ऐसे समझ लो किसी के ऊपर जितना कर्जा होता है ना वो उतना ही गरीब माना जाता है। कैमरा थोड़ा सा चार्ज में लगा दें, एक मिनट रुके रहो आप लोग, फिर हम आगे बढ़ेंगे। कैमरा थोड़ा सा मैं चार्जिंग में लगा रहा हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ भाई। हाँ तो लग गया, अभी नहीं चला, चलाना भी पड़ेगा। चल गया, चलो देखो समझिए, इधर साइड में देखिए। हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं हम, बहुत सुंदर पढ़ाते हैं, बस आपको देखना है। ये लो मैं ले लिया। बारह पदों तक योग ज्ञात करना है। देखो कहाँ तक, बारह पदों तक। कितना आसान है, बहुत आसान, आसान है ना। इसमें सबसे पहले हमें लिखना है दिया है, क्या क्या दिया है, ए दिया है पहला पद माइनस थर्टी सेवन दिया है, फिर डी दिया है बच्चा कितना, देखो माइनस उनतीस, इसमें से हम क्या करेंगे, अगला वाला पद को घटाते हैं, ये माइनस का तैंतीस, तो हमें क्या मिलता है, सार्वांतर मिलता है। ये माइनस उनतीस और प्लस तैंतीस घटा लो बच्चा, चार आएगा, कितना आएगा, फोर, यानी हमारा जो सार्वांतर है क्या आया, फोर। इसमें जो यनवा पद दिया है बारह, मतलब लास्ट पद जो है ना। बबीता, पहली बार गुरु आपकी लाइव क्लास ले रही हूँ, बहुत ही अच्छा आप पढ़ा रहे हो। बबीता जी, ये क्लास हमारी कोशिश होती है कि प्रत्येक दिन दोपहर दो बजे से लाइव हो। इसके और पिछले पार्ट सभी चैनल पे पड़े हैं वीडियो, आप उन्हें देख सकती हैं। सारे वीडियो में आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया गया। चैप्टर पाँच तक खत्म हो गया, ये लास्ट चैप्टर मतलब एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट, आज ये एक्सरसाइज खत्म।
ठीक है। देखिए अब क्या करेंगे, ये तो दिया है मैंने लिख लिया, अब इसमें हम सूत्र लगाएंगे। कौन सा, एक ही सूत्र है योगफल वाला। इसको हम थोड़ा बगल में लिख लें तो हमारे लिए जगह थोड़ा अच्छी से बच जाएगी। ये इसको हम एक लाइन में लिख लेते हैं जिससे थोड़ा जगह बचे और हम आपको दिखा सकें एक बार में। थोड़ा लाइट ज़्यादा है, चमक ज़्यादा रहा है क्या स्क्रीन पे? हम्म थोड़ा चमक ज़्यादा है तो बता देना, अगर ज़्यादा चमक रहा होगा तो थोड़ा कम कर देंगे। सूत्र लगाइए, यस एन बराबर एन अपान टू, बहुत ही आसान सूत्र है। Two a plus n minus one into, ये क्या है, इसका फार्मूला है। ठीक है बच्चा, थोड़ा सा लाइट में कम कर देता हूँ, चलो ठीक है, इतना ठीक है। अब इसमें n की जगह पे बारह रखोगे भैया, n की जगह पे बारह रखोगे तो हो जाएगा बारह बटा दो, तो हो जाएगा दो गुणा ए। ए का मान कितना है सभी बच्चे बताओ जल्दी से। ए का मान दिया है माइनस का सैंतीस और प्लस एन, एन की जगह पे बारह minus one into d, d का मान दिया है चार। अब देखिए इसको काटोगे तो छः आएगा, छः, और इनको आपस में गुणा करो अगर तो आप देखो आपको मिलेगा दो सते चौदह चार हासिल एक, दो तिहाई छः एक सात, माइनस का चौहत्तर आएगा, कितना आएगा माइनस का थर्टी सेवन। और बच्चा ये क्या हो जाएगा बाबू, घटाओगे तो ग्यारह आएगा, बारह से एक गया ग्यारह, ग्यारह का चार में गुणा करोगे चौवालीस। इतना देखो सबको समझ में आया, आसान है ना। यहाँ पे क्या लिखोगे, यस ट्वेल्व, ये हमें बारहवां पद तक योगफल निकालना है। बहुत अच्छे भाई, क्या नाम है इनका, अंकित कुमार और विशाल, ठीक है विशाल जी, वेरी गुड। अब इनको हमें क्या करना है, ध्यान दीजिए, ये प्लस और माइनस हट जाएगा। चौहत्तर से जब चौवालीस घटाओगे तो कितना आएगा, तीस आएगा ना। अंदर में क्या आएगा तीस, वो भी माइनस में आएगा। यहाँ ध्यान देना, यस ट्वेल्व बराबर माइनस का तीस और इसमें छः से गुणा कर दोगे तो माइनस का एक सौ अस्सी आएगा, यानी यही क्या है हमारा आंसर है। कितना आसान है ना। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए। जितने भी हमारे प्यारे प्यारे साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक जरूर करें। सभी जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक करके दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। अभी क्लास ख़त्म नहीं हुई है, अभी आगे भी चलना है। हम्म इस समय बच्चे ज़्यादा नहीं आ रहे क्योंकि क्लास थोड़ा दिन बंद हो गई थी तो बच्चों को पता नहीं है, इस वजह से।
सभी जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं वो क्लास जैसे ही क्वेश्चन पूरा हो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हो गया। स्क्रीनशॉट लेना जानते हो ना, लिख लेना बाद में आराम से, और नोट्स बनाना अच्छे से, ईमानदारी से पढ़ना। पूरी गणित यूट्यूब पे हम फ्री में पढ़ाएं, आप बिल्कुल पढ़ सकते हो बिना एक पैसा खर्चा किए, स्टेप बाय स्टेप सारे क्वेश्चन। लेकिन उसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा हमारे लिए, वो क्या है पता है? क्लास को रोज लाइक करना और दोस्तों में शेयर करना, ये आपकी जिम्मेदारी। अगर इससे भागते हो तो फिर गड़बड़। चलिए अगला पार्ट पे चलते हैं। मस्त दिख रहा है, सब कुछ बेहतर है। हम्म चलो ठीक है, मस्त है। इसका थर्ड पार्ट आप लोग कर लोगे, अगर किसी को कोई दिक्कत होगी तो बता देना मुझे। कर लोगे ना भैया? माइनस का छः नहीं नहीं जीरो पॉइंट सिक्स है। अरे वही एक गुणा हो रहा है, वो लग रहा है ऐसे one point seven two point eight dot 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 का कह रहा है सौ पदों तक। कितना तक? हंड्रेड पदों तक। कक्षा दस की जो लाइव क्लास होती है वो डेली दोपहर दो बजे से होती है। क्लास का टाइम डेली दोपहर दो बजे से। डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप pvrstudy का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको क्लास की नोटिफिकेशन मिल सके। क्वेश्चन नंबर है second, exercise five point three, class tenth. थोड़ा सा ब्लर है क्या? अभी मैं सही कर देता हूँ थोड़ा। अब देखिए चमक कम हो गई होगी नॉर्मली ना। हाँ अच्छा चल रहा ना भैया? चलिए ठीक है, देखिए आप समझिए, बताना अगर कुछ ज़्यादा दिक्कत होगी तो बता देना। बिल्कुल भी लाइट मैंने कम कर दिया है। देखिए बच्चों, इसमें जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है उसमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि नीचे दिए हुए योगफलों को ज्ञात कीजिए। आपको सम्स फाइंड करना है इस सीरीज का। नीचे दिए हुए योगफलों को ज्ञात कीजिए।
दिए हुए योगफलों को ज्ञात कीजिए। यानी समांतर श्रेणी दी गई है, आपको इनका योगफल ज्ञात करना बच्चा बहुत ही आसान है बाबू। ये आ, इसका फर्स्ट पार्ट है seven plus ten into one upon two और प्लस इसमें किया गया फोर्टीन और प्लस डॉट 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 ये प्लस एटी फोर तक है। देखिए कितना आसान है ये, समझने की भरपूर कोशिश करिए, ठीक है, समझने की पूरी कोशिश करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए बच्चा लोग, यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, मैं जो बताना चाहता हूँ उसे समझना। इसमें आप देखो ये एक सीरीज दी गई है, जैसे आपको कोई श्रेणी दी जाए उनको जोड़ा जाए तो ये आपस में बीच में प्लस का साइन लगा दिया, बाकी ये क्या है, एक समांतर श्रेणी है। एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आपको दिया गया जिसका पहला पद सात से शुरू होता है और लास्ट वाला पद चौरासी दिया गया है। समझिए आप यहाँ पे लिखोगे भैया सबसे पहले दिया है, क्या लिखोगे, दिया है, जिसमें पहला पद दिया है ए, जिसे बोलते हैं सर्वांतर सॉरी प्रथम पद। डी दिया है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस बच्चा कैसे निकालते हैं तुम सबको पता है। इसको आप भिन्न में बदलोगे तो बीस दूना ये दस दूना बीस एक इक्कीस बटा दो हो जाएगा, तो ये निकलेगा बेटा तो इक्कीस बटा दो माइनस सात ऐसे निकलेगा ना। इसे हल कर लोगे इक्कीस माइनस चौदह बटा दो बराबर ये हो जाएगा कितना भाई, इसमें से घटेगा छः एक सात आएगा और सात बटा दो। समझ में आ रहा है ना? दीपू ऑफिशियल बेटा पढ़ाई कर लो, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई, पढ़ाई के अलावा और कुछ नहीं है यहाँ पर काम, सिर्फ पढ़ाई कर लो बस। चलो चलिए आगे बढ़ते हैं। सब कुछ मस्त दिख रहा है, एकदम बेहतर चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। अब क्या करेंगे बच्चों, जरा ध्यान दीजिए। ये हमें डी निकल गया, आ गया, ए का मान आ गया, इसमें ए एन का भी वैल्यू दिया है, ए एन बराबर दिया है एट्टी फोर। अब हमें एक छोटा सा सूत्र लगाना है और हमारे सामने एन का मान आ जाएगा। जब हमें एन का मान मिल जाएगा तो हम एस एन बराबर n upon two two a plus n minus one into d, या फिर इसका दूसरा वाला योग वाला सूत्र लगा करके हल कर लेंगे। ठीक है, देखिए अब क्या करोगे बच्चा, इसमें ये सूत्र लगाओगे एन का मान निकालने के लिए, भरपूर कोशिश करोगे। का मान चौरासी दिया है ए एन का, ए का मान बेटा सेवन दिया है, एन का मान हमें नहीं पता है, और डी का मान जो है वो दिया है सात बटा दो।
बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड, सभी कर लेंगे। किसी का कोई डाउट कोई सवाल तो बताओ। चलो अब ये हो जाएगा आपका चौरासी, सेवन इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा क्योंकि उधर साइड जो है दाहिनी साइड क्या है प्लस में है। ये n minus one ऐसे का ऐसे ही उतार लिया जाएगा, इंटू सेवन अपान टू ऐसे लिख लीजिए। आपको समझ में आई इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, थोड़ा टाइम भले लग जाए लेकिन आपको आना चाहिए। अब देखिए इसको इसमें से जब घटाएंगे तो भैया सेवेंटी सेवन आएगा, और ये बच्चा इधर गुणा में है सात बटा दो, अगर इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। कहने का ये मतलब है जब इसे फिर से हम गुणा में लाएंगे तो ये पलट जाएगा। ये इतना जानते हो क्योंकि आप बेसिक पढ़े हो, अगर आपको बेसिक नहीं आता है कि ये कैसे हो गया तो आप हमारे यहाँ बेसिक मैथ पढ़िए, जीरो लेवल जीरो लेवल पढ़िए। अब ये कट गया तो ये कितना हो गया बाईस, बाईस बराबर एन माइनस वन, हम कह सकते हैं कि एन बराबर तेईस। बोलिए इतना समझ में आया? लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। भाई गोविंद शुक्ला जी नीचे नंबर चल रहा है, आप वहाँ पे इंक्वायरी करिए। वैसे तो मैं आपको एक बार में बता दूं तो आप P V R study app download करिए, जाके वहाँ से देख लीजिए, जो भी आपको चाहिए ले लीजिए, सब सब है उपलब्ध, फ्री भी है पेड भी है सब। इसको करिए, हो गया, एन का मान आ गया, सारे मान आ गए हैं। अब हमें योगफल का सूत्र लगाना है, सिंपल सा छोटा वाला, और मान आ जाएगा। चलिए हो गया। उम्मीद करते हैं आपने स्क्रीनशॉट इसका ले लिया होगा, तो मैं इसको अभी रेज कर देता हूँ, ठीक है। ध्यान रहे ये क्लास सभी बोर्ड के सभी प्रकार के बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये N C E R T pattern है, ये N C E R T जो है ना ये सबके लिए हो। मैंने इम्पोर्टेंट पार्ट तो मिटा दिया है, लेकिन फिर से हमें अभी लिखना पड़ेगा। अब हमें योग वाला सूत्र लगाना है। क्या करना है? योग वाला सूत्र लगाना है। देखो बच्चा, जो जो दिया गया था मैंने कुछ चीज़ें मिटा दिया, उसे मुझे फिर से लिखना पड़ेगा। जैसे पहला पद ए बराबर आपका सात दिया था, डी का मान मैंने निकाला था सात बटा दो, एन का मान अभी अभी आया था तेईस आया था, आ, बाकी तो मुझे लग रहा सब है। ए एन का मान एटी फोर दिया था, ये इतना आपको दिया गया था। हुँ? अब हम लिखेंगे अतः श्रेणी का योगफल बराबर योगफल बराबर क्या होता है, यस एन होता है ना, ये एस एन बराबर एन बटा दो n minus one into d, ये होता है। अरे ये तो दूसरा है यार, इसमें ए प्लस एल हो जाता है बस, क्या हो जाता है ए प्लस एल। ये छोटा वाला सूत्र ना, हमें इतने में ही काम हो जाएगा तो हम काहे को फालतू फैलाएं लंबा। हाँ, एक बड़ा वाला सूत्र होता है एस एन बराबर n upon two two a होता नहीं उसमें a mi n minus one into d, वो नहीं लगाना है क्योंकि यहाँ पे छोटे में ही काम हो जा रहा है। तो एस एन की जगह पे हम क्या रखेंगे भैया, एन का मान आया है तेईस, तेईस आया ना, और एन का मान फिर हर जगह तेईस रखोगे, ये हो जाएगा ए, ए का मान सात प्लस एल, एल का मतलब क्या है, एल का मतलब वही जो लास्ट पद दिया गया था, चौरासी दिया था ना, कितना दिया था चौरासी। आप देखो अगर यहाँ पर तो हमें एस ट्वेंटी थ्री का मान निकालना है, क्योंकि हमें इनका क्या करना है, योगफल निकालना है, निकालना है ना। चलिए ये हो जाएगा बच्चा आपका तेईस बटा दो और ये हो जाएगा नाइन्टी वन। आप इन्हें हल कर लोगे, हल करना आप सभी जानते हो, इतने छोटे बच्चे हो नहीं, गुणा कर लो, एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच आएगा समथिंग, कितना आएगा एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच, ये दो हज़ार तिरानवे लगभग आएगा। अब ये मत कहना कैसे आया, तुम्हें जोड़ घटाना गुणा भाग तो आना चाहिए, तो आना चाहिए ना। तो एक हज़ार छियालीस समथिंग आएगा, हाँ one zero four six point five, ये इसका मान आ गया। समझ में आया? लिख लीजिए जल्दी से, आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करिए, देखिए टाइम नहीं लगाइए बिल्कुल भी। फर्स्ट पार्ट आपका हो चुका बच्चा। लाइट जो है काफ़ी डिस्टर्ब चल रही है, पर अच्छा चमक है, नीचे कम है, उधर का लाइट बंद करना पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है, क्यों ऐसा ही कुछ है ना। हम्म वो लाइट बंद कर दीजिए, ओके। चलिए देखिए ठीक है, ऊपर से थोड़ा ज़्यादा चमक रहा था ना, नॉर्मल हो गया ना अब। लिख लीजिए इतना। दीपू बेटा अगर तुम्हें पढ़ना है तो पढ़ लो, और यहाँ पे हम बकता ही तो नहीं कर पाएंगे नहीं, क्योंकि ये क्लास भी तो आगे चलना है ना लेकर के। सेकंड पार्ट देखिए बहुत जल्दी फटाफट फास्ट। चलिए आइए सेकंड पार्ट की तरफ।
बहुत तेजी के साथ आगे बढ़िए। फिर से ब्लर कर रहा है क्या? यही मुझे लग रहा है कुछ जूम वूम कर लेता है। हम्म भाई मुझे देख नहीं पा रहे हो कहाँ, क्या जूम कर लेते हो? चलिए ठीक है, आप समझिएगा आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा, इसका अगला पार्ट जो है वो कैसा है, चौंतीस प्लस बत्तीस, सेकंड पार्ट है चौंतीस प्लस बत्तीस प्लस तीस डॉट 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 प्लस दस। ये आपको दिया गया अगले पार्ट में, जरा ध्यान देना इसे। इसमें जो जो दिया गया पहले आप लिख लोगे। जैसे ए का मान चौंतीस दिया है, इसमें डी का मान बच्चा उल्टा घटाओगे माइनस का दो आएगा, घटा के देख लो, ये ऐसे करोगे। ए एन दिया है आपको, दस दिया है, लास्ट वाला जो भी है, यहाँ से आप पहले एन का मान निकालोगे, ठीक है, एन का मान निकाल करके मान रख दोगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। चलिए मैं एक एक करवा देता हूँ, पहले एन का मान फिर योगफल वाला बाद में। तो बच्चा ये सूत्र लगा लो बाबू, ए एन बराबर a plus n minus one into d. A n का मान दस है, ए का मान चौंतीस है, एन का मान नहीं पता है, डी का मान माइनस का तीन है, तीन नहीं है दो है। लिखते चलिए फटाफट, कोई भी डाउट है तो बता दो, ठीक है बच्चा। चलो अब ये दस ऐसे ही रहेगा, उधर से चौंतीस इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, n minus one into minus का दो, इसको घटाओगे तो क्या आएगा बच्चा, ये माइनस का चौबीस आएगा, दो इधर से भाग में आएगा, ये ऐसे हो जाएगा, ये कट जाएगा, बारह बराबर एन माइनस वन आएगा। आप कह सकते हो कि एन का मान तेरह आएगा, क्योंकि जो एन माइनस वन है ये वन इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा। इसको लिख लीजिए, हम यहाँ कह सकते हैं कि एन का मान तेरह दिया है, क्या दिया है, थर्टीन दिया है। इतना कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, फास्ट करिए फटाफट। हाँ इतना लिख लिए, चलिए मैं इसको मिटाता हूँ। अब देखो बच्चा, ये सारे मान दिए गए हैं, इसी पर हम सूत्र लगा देंगे योग वाला, और इसी में हम कर ले जाएंगे। चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
ओके ठीक है। अब क्या करना जरा ध्यान देना, इसका जो थर्ड पार्ट है वो कहता है माइनस का पाँच प्लस, अरे भाई थर्ड पार्ट नहीं, अभी इसका योगफल निकालो। यस एन बराबर एन अपान टू और ए प्लस एल लगा करके, ठीक है। चलो यस एन, एन का मतलब हमें तेरहवां निकालना है, एन की जगह पर तेरह, ए की जगह पर चौंतीस और एल ये दस दिया था ना। चलिए जल्दी जल्दी से इतना करते चलिए। ये हो जाएगा आपका तेरह बटा दो, ये हो जाएगा चौवालीस, फिर काट दो बाईस आएगा। बाईस का तुम तेरह में गुणा कर लोगे, तेरह दूना छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस दो अट्ठाईस, यानी यस थर्टीन बराबर कितना आएगा दो सौ छियासी। ये आपका आंसर हो गया। आपको समझ में आया ना? प्रियांशु बच्चा पढ़ाई कर लो बस, मिस्टर प्रांशु और दीपू कमेंट आ रहा सबका, सबका आ रहा, मैं सामने से हट गया हूँ, लिख लो। लिखिए, हो गया, आगे बढ़ें। चलिए किसी का कोई सवाल है तो फटाफट बताओ आप लोग जल्दी जल्दी से, और क्लास को लाइक जरूर करो भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही देखो एकदम बिल्कुल भी। ये आपका सेकंड पार्ट भी हो गया, थर्ड पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान देना। अब हमें दाहिनी साइड लिखना, ये काहे को डिस्कनेक्ट हो रहा है बार बार, क्या चाहता है। लिखो माइनस का पाँच, दूसरा पार्ट लिखो माइनस का पाँच प्लस माइनस का आठ माइनस का ग्यारह और plus dot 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 minus के आगे भी प्लस का साइन। अब देखो यहाँ से समझो बच्चा, इसमें क्या क्या दिया है। ए बराबर दिया माइनस पाँच, डी बराबर आप निकालोगे जब माइनस आठ से, हाँ माइनस आठ से जब घटाओगे माइनस का पाँच, तो आपको पता है ये माइनस का आठ प्लस का पाँच हो जाएगा, माइनस का तीन आएगा। डी का मान माइनस का तीन, ए एन का मान आएगा माइनस का दो सौ तीस। बस ये सब दिया है, फिर करना क्या है भाई। हम्म सूत्र लगा दो फटाफट लंबा वाला। चलो देखो एन का मान निकाल लेते हैं, ए एन बराबर a plus n minus one into d. तो ए एन का वैल्यू दिया है बच्चा दिया है का? हाँ दिया है, दो सौ तीस दिया है, वो भी माइनस में दिया है। इक्वल ए का मान माइनस का पाँच दिया है, n minus one into d, d का मान दिया माइनस का तीन, ये माइनस का दो सौ तीस, ध्यान देना माइनस का दो सौ तीस और ये माइनस का पाँच, ये इधर साइड में आ जाएगा। मुझे लग रहा है माइनस हो जाएगा कि प्लस, करके देखो फटाफट, इतना ठीक है। इधर माइनस इधर आएगा प्लस हो जाएगा, ये एन माइनस वन, ये देखो बच्चा गुणा में है, इधर आएगा नीचे, ये भाग में हो जाएगा। इसको देखो ये घटेगा माइनस का दो सौ पच्चीस के माइनस का तीन बराबर एन माइनस वन, इसे काटो तो तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, यानी इधर क्या आया माइनस का पचहत्तर नहीं आया, प्लस का आया, क्योंकि नीचे भी माइनस था ऊपर भी माइनस था, प्लस हो गया। फाइनल में हम कह सकते हैं कि seventy five equal n minus one, n बराबर सेवेंटी सिक्स, कितना सेवेंटी सिक्स। सबको समझ में आया? इतना लिख लीजिए। इतना लिखने के बाद आगे बढ़ोगे और बच्चा योग वाला सूत्र लगा लो, बस हो गया। गुरु का आशीर्वाद, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड भाई, वेरी गुड। चलिए इतना लिख लीजिए। हाँ एक बात आपको बता दें, आपकी जो क्लास है एक अक्टूबर से P V R study three point zero channel पे चलेगी। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल का नाम याद रखें, P V R study three point zero channel पे एक अक्टूबर से क्लास चलेगी। क्लास का टाइम वही रहेगा जो है, तो याद रखना सभी बच्चे, क्योंकि इस चैनल पे ज़्यादा क्लासें हो जाती तो यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं देता है, ठीक है। एन का मान छिहत्तर आया है, याद रखना। अब अब हम लगाएंगे योगफल वाला सूत्र सारणी का और फटाफट क्लियर आंसर आ जाएगा। तो सभी बच्चे याद रखना, एक अक्टूबर से आपकी नाइन टेंथ की क्लास आपके special channel P V R study three point zero पर चलेगी, ठीक है। ये नाम है P V R study three point zero, ऐसे लिख के सर्च कर लेना, मिल जाएगा यूट्यूब पर भी। चलो बच्चा अब देखो समझो, यहाँ पर एन का मान भी आ गया सेवेंटी सिक्स। अब हम योगफल का सूत्र लगाएंगे, S n equal n upon two और a plus l. S n, n का मतलब हमें मान निकालना है किसका, किसका निकालना है भाई, सेवेंटी सिक्स का निकालना है ना। एन सेवेंटी सिक्स हर जगह रख दोगे, ए का मान माइनस का पाँच प्लस एल, एल मतलब लास्ट वाला पद दिया था माइनस का दो सौ तीस, ये यहाँ से आप बड़ा कोष्ठक लगा लो या मझला, ये छिहत्तर बटा दो, आप दो से काट लो, अड़तीस आएगा, और ये गुणा हो जाएगा माइनस प्लस दोनों माइनस हो जाएगा दो सौ पैंतीस, यानी यह सेवेंटी सिक्स का मान जो आएगा वो इन दोनों का गुणा करके आएगा। अड़तीस और दो सौ पैंतीस का गुणा कर लो, फटाफट कर लो भैया, माइनस का नवासी तीस आएगा आंसर। हो गया ना फाइनल। अब किसी को जोड़ना घटाना गुणा भाग नहीं आता तो ये उसकी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है बच्चा, ठीक है। तो ये आपका एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर सेकंड पूरा कंप्लीट होता है। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप बताइए कमेंट कर, संकोच बताइए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। एक एपी में क्वेश्चन नंबर तीन है, कह रहा है एक एपी में, एपी का मतलब वही समांतर श्रेणी जिसे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहा जाता है। पहला, इसमें कई पार्ट हैं, मतलब आपको एक ही क्वेश्चन में कई पार्ट दिया है। A equal five, D equal three, A three equal पचास और एन और एस एन ज्ञात करना है। तो क्या क्या करना है ध्यान देना, कह रहा है एन और एस एन ज्ञात कीजिए या ज्ञात करो, मैं लिख देता हूँ, थोड़ा छोटा रहेगा। देखिए प्यारे बच्चों ध्यान से समझिए, बहुत आसान प्रश्न है ये, बहुत मज़ेदार है, बहुत सुंदर सा है, प्यारा सा है, क्यूट सा है, हुँ? बहुत आसान है। अब तक जो समांतर श्रेणी का आपको मैंने सूत्र बताया था योगफल वाला और एक छोटा सा उसके पहले, वही दोनों सूत्र का प्रयोग करके आप इसमें के सारे प्रश्न कर सकते हो। हमारे साथ सदानंद तिवारी जी जुड़ चुके हैं, बेदू जादौन, K M gaming, Ankit Indian gamer और सचिन यादव, हेम प्रताप सिंह, अंकित, अमित दुबे और तहलका ग्यारह पचपन, ये नाम है इनका, शर्माना नहीं, तहलका ग्यारह पचपन इनका नाम है। ऐसे ऐसे स्टूडेंट हैं हमारे, जोगिंदर, प्रीति सिंह, शालिनी मिश्रा, सभी का बहुत बहुत welcome PVRstudy. आइए आइए जल्दी आइए, हमें एन निकालना है। तो भैया बाबू देखो सब कुछ तो दिया है, हाँ लूट लो। A N equal A plus N minus one into D, ये आपका मास्टर सूत्र होता है इस चैप्टर का। तो बच्चा ए एन, आप देखो एन का मान हमें फाइंड करना है, लेकिन हमें ए थ्री का मान दिया है, और यहाँ से ध्यान दो ए थ्री का मान दिया है, यानी हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि हमें जो ए एन है इसका मान पचास दिया, इसका मतलब, हाँ ठीक है, ये क्या है, ये पचास दिया है।
आप यहाँ इसे ए एन भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ए का मान पाँच दिया, प्लस एन का मान हमें पता है नहीं, डी का मान तीन दिया है, रख दीजिए पचास, इधर से पाँच इधर आएगा माइनस हो जाएगा, equal n minus one into three, घटाओगे पैंतालीस आएगा, ये दोनों इधर का तीन इधर आएगा भाग में हो जाएगा एन माइनस वन। बेटा देखो ये कट जाएगा, पंद्रह आएगा। हाँ तो ये आपका पंद्रह बराबर एन माइनस वन, आपको पता होना चाहिए, इतना आप जानते हो। मैं यहाँ थोड़ा जगह करके बगल में कर देता हूँ। जब माइनस वन इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो यानी एन का मान सोलह आ जाएगा। जल्दी से कमेंट करके मुझे बताओ क्या आपको समझ में आया। जल्दी से हमारे जितने भी प्यारे प्यारे साथी जुड़े हैं तुरंत कमेंट करके बताएं, और अगर वो चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, ये आपकी जिम्मेदारी है, आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हाँ, और क्लास को लाइक करना, बस थोड़ा सा ही काम तो है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ब्रजेश राजपूत जी बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे। साक्षी पटेल, तो यन का मान हो गया, यस यन पूछा था, तो चलो फिर इधर साइड में लगे हाथ दूसरा भी निकाल देते हैं। यस यन निकालना है, इसका सूत्र होता है एन अपान टू, और आपने पढ़ा होगा two a plus n minus one into d, हाँ ये आपने पढ़ा है। और इसमें वैसे छोटा सूत्र लगा के भी हम निकाल सकते हैं, लेकिन हम छोटा सूत्र ना लगाएंगे। चलो एन का मान अभी अभी कितना आया, सोलह आया है। यस एन ज्ञात करना था, कह रहा था ना, ठीक है, नो प्रॉब्लम, don't worry, मतलब वही योगफल निकालना है। तो एन का मान क्या है, यहाँ पे सोलह रख दो, एन की जगह पे सोलह आया, अभी अभी निकाला, टू इंटू ए, ए का वैल्यू पाँच दिया बच्चा, कितना दिया पाँच, एन का मान सोलह निकाला है, डी का मान दिया था कितना तीन, हल कर दीजिए, ये कट जाएगा आठ हो जाएगा। हम्म क्यों भाई कुछ मिस्टेक हो गया का? अब भाई कौनो मिस्टेक नहीं हुआ, सब मस्त है। ये कट गया आठ आ गया, ऐसे काट लो, और अंदर में देखो ये दो पंचे दस हो जाएगा। यहाँ पे बीच में प्लस का साइन है, इसे मत भूलना लगाना, नहीं सब गड़बड़ हो जाएगा। ये दस हो जाएगा और धन समझिए सोलह में से एक घटाएंगे पंद्रह आएगा, हाँ भाई इस प्लस के बाद में, और पंद्रह का तीन में गुणा करोगे बाबू तो पंद्रह तिया पैंतालीस आएगा, कितना आएगा पैंतालीस। इस तरह से आपका ये कितना हो गया आठ गुणा पचपन, क्योंकि ये दस जुड़ जाएगा पचपन हो जाएगा। फाइनल में आठ पंचे चालीस, आठ पंचे चालीस, चार चौवालीस, ये आंसर हो गया। यानी आपका जो यस एन है वो कितना आया, चार सौ चालीस। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका प्रश्न पूरा हो चुका है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करिए, हम बताएंगे। इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करिए। चलिए मैं हट जाता हूँ, सामने से स्क्रीनशॉट लीजिए, मेरा भी आना चाहिए थोड़ा सा। हो गया। इसके और भी कई पार्ट हैं, आप लोग ये बताओ दूसरा कर लोगे कि नहीं? हेम प्रताप सिंह, हेम प्रताप, देखो बाबू एक बार दूसरा क्वेश्चन देखोगे आ जाएगा। हाँ दूसरा क्वेश्चन देखोगे आ जाएगा। नहीं मैं बता देता हूँ, सुन लो एक बार फिर से बता देता हूँ जिनको नहीं समझ में आया, थोड़ा सा दिमाग लगाना इसमें। कह रहा कि यदि एक ए पी में ए बराबर तीन दिया है, डी बराबर तीन दिया है, सॉरी ए बराबर पाँच दिया, डी बराबर तीन दिया है, ए एन बराबर पचास दिया है, तो एन और एस एन ज्ञात करना है। यानी हमें एन निकालना है, कुल मिला के पदों की संख्या कितनी होगी, हाँ, और योगफल निकालना है। तो हम ये पहले मास्टर सूत्र लगाएंगे जो कि हर जगह लगता है आपका समांतर श्रेणी में। यहाँ से आप देखो ए एन का मान दिया था ये, चाहे वो ए थ्री का है, ए पचास का है, किसी का भी मान दिया है तो वो ए एन का मान माना जाता है। पचास दिया है, ए का मान पाँच दिया था, डी का मान तीन दिया था, और क्या एन का मान कुछ नहीं दिया था, मुझे निकालना था। तो कैलकुलेशन करना तो जानते हो, मैं क्या बताऊं आगे। हल करके सोलह आ गया। उसके बाद यहाँ पर एस एन के लिए ये सूत्र लगाया, सारे मान रख दिए, हल कर लिया। अब कैलकुलेशन करना तो आपको आना चाहिए ना भैया। हम्म हरिकेश कुमार, कैलकुलेशन तो आना चाहिए ना बाबू। अब अगर कैलकुलेशन नहीं आता है तो आप pvrstudy का जीरो लेवल वाला मैथ देखिए। जीरो लेवल में रात नौ बजे से सिखाया जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे आपको मिलेगा। कक्षा दस वालों की क्लास कभी कभी डिस्टर्ब हो जाती है क्योंकि दोपहर में कहीं कहीं जाना पड़ जाता है, कभी तो हो जाता डिस्टर्ब, लेकिन हाँ अब हमारी भरपूर कोशिश रहेगी कि नहीं डिस्टर्ब होगी ना, बिल्कुल नहीं डिस्टर्ब होनी चाहिए। इसका सेकंड पार्ट कौन कौन कर लेगा? सेकंड पार्ट कौन कौन कर लेगा भैया? ए बराबर सात दिया है और ए थर्टीन बराबर पैंतीस दिया है, तो डी और एस थर्टीन ज्ञात करें। देखिए ये भी आसान है, इसमें थोड़ा सा समझना है। इसमें हमें एन का मान दिया है, हुँ? इसमें हमें एन का मान दिया है, कहाँ दिया है? ये थर्टीन में एन का मान थर्टीन दिया है। उस क्वेश्चन में आप कहोगे फिर गुरुजी वहाँ भी तो ये आ, तीन दिया था, हाँ वहाँ नहीं दिया था क्योंकि वो पूछा था क्वेश्चन में, इसलिए मैंने निकाला था। चलो तो यहाँ पर क्या है, देखिए दिया है, लिख लीजिए, दिया है में तो सब कुछ दिया ही है। तो यहाँ एक और लिख लो, एन का मान तेरह दिया है। ये सूत्र लगाइए, आपका मास्टर सूत्र जो भी आप लगाते आए हो, हाँ मास्टर सूत्र लगा दो जो लगाते आए हो। चलो यहाँ से बराबर करें, A N equal A plus N minus one into D. इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं, सब मस्त है। ए एन का मान देखो भैया पैंतीस दिया बाबू, ए का मान सात दिया है, धन एन, एन का मान तेरह दिया है, minus one into D, D का मान नहीं दिया है, डी का मान निकालना है। पैंतीस माइनस सात, क्योंकि ये सात इधर प्लस में है, इधर आएगा माइनस में हो जाएगा। अब ये तेरह में से एक जाएगा तो बारह आएगा, डी में गुणा करोगे तो ये ट्वेल्व डी हो जाएगा, ठीक है। ये घटाओगे तो अट्ठाईस हो जाएगा बराबर ट्वेल्व डी। देखो बाबू यहाँ से डी का मान निकालोगे जब तुम तो क्या होगा पता है, डी बराबर अट्ठाईस बटा बारह। किसी को कोई परेशानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब डी को इधर अकेला छोड़ देंगे, बारह को इधर लाएंगे तो इसके नीचे भाग में हो जाएगा। चाहे तो अट्ठाईस बटा बारह लिखो, चाहे तो डी बराबर अट्ठाईस बटा बारह लिखो, चाहे अट्ठाईस बटा बारह बराबर डी लिखो, इधर का उधर से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। हेम प्रताप सिंह बच्चा हमारे समझ से तो केवल कोरोना के लिए हटा था, परमानेंट नहीं हटा था सिलेबस, ठीक है। कोरोना टाइम में हटा था ना वो, वो हर समय के लिए थोड़ी हटा है। अब इनको काटो, कितना से कटेंगे, चार सते अट्ठाईस, चार तीन बारह, यानी डी की वैल्यू आपको सेवन अपान थ्री मिल गई। कितने मिल गई, सेवन अपान थ्री। इसको कर लीजिए जल्दी से। जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मैं बार बार बोलता हूँ कि वो बिल्कुल फ्री लाइव क्लास यूट्यूब पे पढ़ पाएँ, ठीक है ना बाबू, ठीक है ना राजा। चलो यस थर्टीन ज्ञात करना था, चलो यस थर्टीन पे आ जाएं, तो लिख लीजिए आप लोग।
ये फार्मूला लगाओ एन अपान टू। देखो इसमें एक छोटा सा सूत्र लगा के भी निकाल सकते हो, नन्ना वाला एक होता नहीं ए प्लस एल वाला, हम्म ए प्लस एल। चलो तो यस थर्टीन निकालना है, यहाँ पे थर्टीन रखो, एन का मान थर्टीन रखो, ए का मान सेवन, एल का मान पैंतीस, एल का मान पैंतीस, चूंकि देखो यह दिया था ना लास्ट पद थर्टीन पद यहीं तक था, ये आपका हो जाएगा तेरह बटा दो, पैंतीस पाँच चालीस दो बयालीस, काट दोगे इक्कीस आएगा। तेरह का इक्कीस में गुणा कर लो, तेरह कम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, एक सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर आएगा। कितना आएगा? दो सौ तिहत्तर। तो भाई साहब इसको ऐसे लिख सकते हो बाबू, यस थर्टीन इक्वल कितना, दो सौ तिहत्तर। इस तरह से बच्चा आपका दो पार्ट हो चुका है क्वेश्चन नंबर थर्ड का। कितना पार्ट हो चुका? दो पार्ट हो चुका है। ये बताओ जल्दी से एक बार कमेंट करके, सबको समझ में आया? अच्छा लग रहा है, मजा आ रही ना? सबको समझ में आया ना भैया? आया ना बाबू? कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं ना? बता दो कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल बता दो। चलो आगे बढ़ें। चलिए अब समझ के चलना कि आपके दो पार्ट हो गए। दिलीप नीनामा, दिलीप नीनामा बच्चा तुम अपना गलत नाम लिखे हो या तुम्हारा नाम है ऐसे? हाँ, रोज क्लास में आओ दोपहर दो बजे, इस समय टाइम है, चैनल सब्सक्राइब करके रखो। और हाँ, नीचे एक नंबर जो चल रहा है ना, उस पर व्हाट्सएप पे आप लिख के भेज दो कि मुझे टेंथ का ग्रुप ज्वाइन करना है। सिर्फ इतना लिखना कि मुझे टेंथ का ग्रुप ज्वाइन करना है, आपको ग्रुप का लिंक मिल जाएगी और ज्वाइन कर लेना। तो उसमें आपको क्लास की लिंक भेजी जाती है, ठीक है। हेम प्रताप जी लिख रहे हैं कि हमारे स्कूल में इतना अच्छा नहीं पढ़ाया जाता है। भाई हेम प्रताप जी, हर कोई अच्छा पढ़ाता है, आप उसे समझने की कोशिश करो तब ना। कोई भी टीचर गलत नहीं पढ़ाता, गंदा नहीं पढ़ाता, सब अच्छे पढ़ाते हैं, बस आप समझ नहीं पाते हो किसी का, किसी का समझ जाते हो। आर्ट विथ आदेश वासुदेव, ठीक है वासुदेव जी, वेरी गुड। चलिए तो ये आपके दो पार्ट हो चुके हैं, तीसरा पार्ट मैं करवाऊं या ना करवाऊं, क्योंकि ज़्यादा टाइम तो होता नहीं है क्लास के लिए, क्योंकि बच्चे कम रहते हैं, इसलिए क्लास ज़्यादा बड़ी नहीं चलती है। तीसरा पार्ट देखो, में ए ट्वेल्व दिया है बाबू, थर्टी सेवन दिया है ए ट्वेल्व, डी बराबर तीन दिया है, तो ए और एस ट्वेल्व ज्ञात कीजिए। ए और एस ट्वेल्व ज्ञात कीजिए। चलिए समझिए और करिए। नहीं पैसे नहीं लगता है, पैसे वाला तुम लोग करते कहाँ हो, फ्री चलता है यूट्यूब पे। लेकिन पैसे के बदले आपको क्लास को लाइक करना है और दोस्तों में और अपने फेसबुक व्हाट्सएप पे हर जगह शेयर करना है। अगर आप इतना करोगे तो कोई पैसा नहीं लगता, बिल्कुल फ्री चलता है। लेकिन इसमें से अगर कुछ भी काम नहीं करोगे, बहुत आसान सा काम है, तो फिर हो सकता है कि आपको क्लास ना मिले, फिर भी पैसे नहीं लगेगा। हाँ तो ठीक है। हरकेश जी एक घंटा पढ़ाएंगे, लेकिन आप उसके लिए बच्चे जोड़ोगे तब ना बाबू, बच्चे जोड़ोगे तब, बच्चे जुड़ेंगे तब। राजू कुमार नाइन्थ का चलता है, नाइन्थ का कब चलता है पता है तुम्हें? शाम सात बजे मैथ, कक्षा नौ का शाम सात बजे। इसको कर लोगे कि नहीं पहले ये बताओ, कितने बच्चे कर लेंगे, कितने बच्चे कर लेंगे? कक्षा बारह का मैथ हमारी कोशिश है एक अक्टूबर से चलेगा, कक्षा ग्यारह बारह एक अक्टूबर से, बहुत कोशिश कर रहा हूँ मैं, बस जल्दी ही। ए और एस ट्वेल्व ज्ञात करना है, हम्म ए और एस ट्वेल्व ज्ञात करना है। आ, बचवा इसमें एन का मान भी दिया है बारह, एन का मान बारह दिया है, सूत्र लगा दो, ए एन बराबर A plus N minus one into D. A N का मान देखो सैंतीस दिया है, हाँ ए का मान नहीं पता है, एन का मान बारह दिया है, माइनस वन इंटू डी का मान तीन दिया है, कितना दिया है तीन दिया है। हल कर लो सैंतीस, और ये देखो बच्चा बारह से एक घटेगा ग्यारह आएगा, हाँ ग्यारह में से जब तीन में गुणा करोगे तो तैंतीस हो जाएगा, ये प्लस में रहेगा, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी चार बराबर ए। कहने का मतलब ए का वैल्यू कितना आया, फोर आया। सभी बच्चे बताओ कर लोगे ना, कर लोगे ना भैया? जितने भी स्टूडेंट हैं अगर आप उन्हें लेके आओगे, बच्चों की संख्या हंड्रेड प्लस हो जाए तो मैं पूरे एक घंटे पढ़ाऊंगा। बच्चों की संख्या सौ प्लस होनी चाहिए, मैं पूरे एक घंटे पढ़ाऊंगा। लेकिन लाइव क्लास में हंड्रेड लाइव प्लस दिखना चाहिए। आपके घर में चाहे जितना मोबाइल है सब में चला दो, सारे लैपटॉप में चला दो, भैया मम्मी पापा भैया भाभी सबके मोबाइल में चला दो, हंड्रेड प्लस लाइव वॉचिंग दिखना चाहिए, मैं एक घंटे पढ़ाऊंगा। उससे कम दिखेगा तो फिर एक घंटे नहीं।
चलिए मैं जो दूसरा वाला पूछ रहा था वो भी कर देते हैं। एस ट्वेल्व ज्ञात करना है, ये सूत्र होता है आपका two A N minus one into D, ये आपका बड़ा ब्रेकेट लगता है भैया। हाँ, एस ट्वेल्व मतलब एन का मान कितना ट्वेल्व, बारह बटा दो, दो गुणे ए का मान चार आया है, धन एन, एन का मान कितना आया बारह माइनस एक गुणा डी, डी का मान तीन दिया था। हल कर लेंगे, ये छः हो जाएगा चूंकि कट जाएगा। हाँ ये देखो कितना हो जाएगा, दो चौका आठ, और इसको देखो बच्चा घटाओगे तो ग्यारह आएगा, तीन का गुणा करोगे तैंतीस हो जाएगा, तो तैंतीस सात चालीस एक इकतालीस, छः गुणे फोर्टी वन, फाइनल में आपका आएगा यस ट्वेल्व इक्वल छः कम छः, छः चौक चौबीस, टू फोर्टी सिक्स आंसर आएगा। सभी को समझ में आ गया? लिख लीजिए, जल्दी लिखिए, जल्दी जल्दी फटाफट लिख लीजिए। चलिए नंबर तीसरा देखो क्या कह रहा था। आ, कह रहा था कि एक एपी में इसमें कुछ डेटा आपको दिया गया है और उस डेटा के आधार पर आपको चीज़ें और भी निकालनी है, ठीक है। अब देखो समझो, इसमें का मैंने आ, तीन पार्ट आपको करवा दिया था, दो पार्ट आपके लिए होमवर्क है, इसके दो पार्ट आपको खुद से करने हैं, वो होमवर्क है। इसका जो चौथा पांचवा होमवर्क है, छठवां पार्ट में मैं बताने चल रहा हूँ। ए बराबर दो, छठवां पार्ट आप देखो, ए इक्वल दो, D equal eight, S N नब्बे दिया, क्या दिया है एस एन, ये नब्बे दिया है। तो कह रहा है एन और ए एन ज्ञात कीजिए। क्या क्या ज्ञात करना है ध्यान देना, एन और ए एन ज्ञात कीजिए, ठीक है, सब कुछ अच्छा है। अब मुझे ये बताओ कितने बच्चे कर लेंगे ये क्वेश्चन, ईमानदारी से बताना, बिल्कुल बेईमानी नहीं करना, कौन कौन कर लेगा सच बताना। चलो देखो बच्चा, इसमें बहुत आसान है बाबू, जो सूत्र आप लगाते आए हो ना, एक तो समांतर श्रेणी के योगफल वाला लगाओगे और एक जो सार्वजनिक फार्मूला लगाते आए हो वो वाला लगाओगे। हाँ, दो फार्मूला आपको लगाना है। देखो मैं बताता हूँ, सब कुछ क्लियर है ना, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर काहे को कट जा रहा भाई, हाँ को कट जा रहा भाई, ओके चलो अब इसमें क्या करेंगे, हम सूत्र लगाएंगे एस एन वाला। कौन सा? एस एन वाला लगा लो, क्योंकि हमें एस एन का मान भी दिया है, मतलब योगफल वाला सूत्र लगा लें सीधा सीधा शब्दों में। तो एस एन बराबर होता है कौन सा, एन अपान टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d. ये आपका नॉर्मली फार्मूला होता है। इसमें जो जो दिया है बाबू रख दो फटाफट। यहाँ से आपको क्या मिलेगा पता है, बहुत लंबी प्रक्रिया झेलने के बाद आपको यहाँ से एन का मान मिलेगा। तो यस एन का मान नब्बे दिया है, एन का मान नहीं दिया है, इसे कुछ भी नहीं रखेंगे। अब टू और ए, ए का मान देखो दो दिया है, धन एन का मान नहीं पता है, डी का मान आठ दिया है। कितने लोग कर लेंगे? अनसुनी अनसुनी बातें काहे को भाई, तुम बहुत ज्यादा कर रहे हो कमेंट। हाँ हरिकेश कुमार, चलो देखो बेटा अब समझो यहाँ पे, ये नब्बे बराबर एन अपान टू, ये चार हो जाएगा, दो दूना चार, और ये प्लस एन माइनस वन घटेगा इसमें से, लेकिन ये घटेगा नहीं क्योंकि ये क्या है, एक अजीब टाइप का पथ है। मतलब ऐसे बात करें तो किसी भी चर से कोई भी अचर पद नहीं घटता है, घटता है तो कोई नया पद नहीं बनता है, तो ये उतना ही रहेगा। तो इसमें मल्टीपल कर लो, गुणा कर लो, आठ का गुणा एन में करोगे बेटा तो आठ एन हो जाएगा, फिर आठ का गुणा वन में करोगे तो माइनस आठ हो जाएगा। ये ब्रैकेट बंद। कहानी समझ में आ रही है? चलिए एन अपान टू, ये देखो प्लस माइनस घट जाएगा बच्चा, क्या होगा, घट जाएगा। तो माइनस का आठ प्लस का चार घटाने पे माइनस का चार आएगा, तो माइनस का चार आएगा तो हम चार को बाद में लिख देंगे, आठ एन पहले लिख देंगे क्योंकि ये प्लस में है। इधर उधर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती है ना। कित्तू सिंह समझ में आ रहा कित्तू की नहीं आ रहा है ना? चलो ठीक है, वेरी गुड। अब यहाँ इतना करने के बाद हम उधर चलेंगे दूसरी साइड में, ध्यान देना। इसमें अगर आपको ये दिख रहा है तो आप यहाँ से कुछ समझ पा रहे होंगे। हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग इसको गुणा कर सकते हैं, मल्टीपल कर सकते हैं। तो बेटा देखो ये नब्बे बराबर हो जाएगा एन अपान टू का मल्टीपल एट एन में करोगे तो n upon two into eight n, बीच में देखो माइनस का चिन्ह था, माइनस लगा दोगे। अब एन अपान टू का मल्टीपल फोर में करोगे, ये हो जाएगा n upon two into four. Calculation करना इसमें एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, बाकी कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन है बस। चलो ये कट जाएगा दो चौका आठ, और ये कट जाएगा दो दूना चार, नब्बे बराबर ये हो जाएगा फोर एन माइनस ये टू एन। क्यों भाई, ये तो बड़ा आसान लग रहा है मुझे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। ये देखो यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुआ है, कुछ मिस्टेक हुआ है, पता है क्या हुआ है मिस्टेक भाई? ये एन ये भी है, ये एन है, तो ये फोर एन हुआ, मल्टीपल होगा तो फोर एन का स्क्वायर होगा, तभी तो मुझे लगा कैसे इतना आसानी से आ गया। हुँ? इसमें देखो आप कुछ कॉमन ले सकते हो, आप चाहे कॉमन लेके देखो, अगर ऐसा कुछ होता है तो मुझे बताओ, लेकिन कोई फायदा होने वाला नहीं। हो जाएगा फायदा। देखो ये नब्बे बराबर, इसमें दो कॉमन ले लो तो दो एन का स्क्वायर आएगा माइनस एन आएगा। क्यों भैया, ठीक है कि नहीं? इसको लिखो, कितना सही है। अब ये दो इधर आएगा क्योंकि इधर इसके साथ में गुणा में है, मैं एक एक बार डिटेल में बताऊंगा, इसलिए कोई भी शॉर्टकट नहीं करूंगा। ये ऐसे हो जाएगा इक्वल टू एन का स्क्वायर माइनस एन। अब ये कटेगा बेटा जब दो से तो ये पैंतालीस आ जाएगा, forty five equal to n का स्क्वायर माइनस एन। हम चाहें तो इसे थोड़ा शॉर्टकट कर सकते हैं, लेकिन हम शॉर्टकट नहीं करने वाले हैं। अब ये देखो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, पहले मुझे बताना। टू एन का स्क्वायर माइनस एन और माइनस का फोर्टी फाइव बराबर जीरो। बताओ कमेंट करके, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? भाई सीधी सी बात है, आप ये मान लो कि हम पैंतालीस को उधर ले जा रहे हैं, तो इधर ले जाएंगे तो इसके साथ माइनस में हो जाएगा, सीधी सी बात है माइनस हो जाएगा। लेकिन लेकिन क्या इधर आने पे माइनस तो हो गया, लेकिन हम क्या किए, पूरा पद इधर ले आए उठा के, तो केवल जीरो बचा। इतना लिख लीजिए, उसके बाद मैं इसे मिटाता हूँ। भाई अनसुनी बातें, आपको पाँच मिनट के लिए होल्ड किया गया है, अगर आप हैं तो आप पाँच मिनट बाद कमेंट कर पाएंगे, आप बिल्कुल परेशान ना रहें। जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं इतना लिख लें, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करें, इतना हम फिर से हल करेंगे। ये बन गया एक प्रकार से आपका समीकरण, जैसे आप हल करते थे उसी तरह से। इसका स्क्रीनशॉट बहुत जल्दी ले लो, मैं सामने से हट जाता हूँ। बहुत जल्दी आप स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जाता हूँ, जल्दी करो। पूजा कुमारी कह रहे कि टू एन कॉमन नहीं ले सकते हैं। पूजा कुमारी ले सकते हैं, ले सकते हैं, लेकिन कोई उसका हमें फायदा नहीं मिलेगा। फायदा का मतलब ये है कि अगर हम एन कॉमन लेंगे, सॉरी दो कॉमन लेंगे, तो ये इधर आके पैंतालीस से डिवाइड हो जाएगा, मतलब एक बड़ी मुसीबत हट जाएगी। लेकिन आप ये सोचो जरा, अगर हमने दो एन कॉमन लिया होता तो इसके साथ नब्बे बटा दो एन आ जाता, तो दो एन से ये कटता तो है नहीं, तो क्या होता, फिर यहीं अरज जाता, ये ये यहीं अरज जाता, फिर पैंतालीस बटा एन आ जाता, फिर हमें इधर गुणा करना पड़ता, तो कोई मतलब नहीं होता। ठीक है Radhika, good evening, good evening नहीं गुड आफ्टरनून। समझ में आया ना पूजा जी, समझ में आया? अगर हम दो एन कॉमन लेंगे तो एन हमारा इधर आके अरज जाएगा, इसमें फंस जाएगा, वो हल नहीं होगा फिर, इसलिए ऐसा नहीं करेंगे। अब मैं इसको मिटा के उस पर आता हूँ, देखिए इसको हमने दो हिस्से में हल किया है। अब इधर वाला हिस्सा देखना ध्यान से। दिव्यांश शुक्ला जी नमस्कार नमस्कार। चलो अब समझो इधर साइड में ये चीज पूरा हमें यहाँ लाके हल करना है। आप बचपन में ऐसा समीकरण हल कर रहे हो कि नहीं, पहले मुझे बताओ। ऐसा हल कर रहे हो कि नहीं? गुणा करने पर पैंतालीस आए, घटाने पर एक आए, ऐसा कुछ पढ़े हो? गुणा करने पर पैंतालीस आए, घटाने पर एक आए, पढ़े हो कि नहीं? पढ़े हो, ठीक है, पढ़े हो तो कर लोगे, बिल्कुल उसी तरह से करना है भाई। चलो बाबू रेडी रहो एकदम से, फिर मतलब फटाफट करने के लिए। ये दो एन का स्क्वायर माइनस एन माइनस पैंतालीस बराबर जीरो, समझना। अब हमें ये करना है, जैसे समीकरण हल करते थे, दो का गुणा पैंतालीस में करें तो क्या हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। बीच में क्या है एन, एन का गुणांक क्या है वन, यानी अब हमें दो गिनती ऐसे खोजनी है, दो गिनती ऐसी खोजनी है जिसको गुणा कर दे तो नब्बे आ जाए, गुणा करें उन दोनों को तो नब्बे आ जाए, और यहाँ माइनस होने की वजह से घटाने वाला लेंगे, यानी घटा दें तो क्या आ जाए, एक आ जाए। बताओ जल्दी, कोई को दो ऐसी गिनती जिनको गुणा करें तो नब्बे आ जाए और घटा दें तो एक आ जाए। जल्दी बताइए, जल्दी से फटाफट, देर नहीं करिए। हाँ चलो जल्दी करें हमारे सभी साथी खिलाड़ी फटाफट। चलो तो वो क्या हो जाएगा, दस और क्या हो जाएगा, दस और नौ, ये हो जाएगा दो एन का स्क्वायर माइनस, हम देखो एक की जगह पे हम लिख सकते हैं बाबू दस माइनस नौ, बताओ लिख सकते हैं कि नहीं भैया? हो वन चाहे लिखो चाहे दस माइनस नाइन लिखो, वो तो घटेगा वन आ जाएगा। तो हम इस पे दस माइनस वन लिखेंगे इंटू एन लिखेंगे इंटू फोर्टी फाइव बराबर जीरो। मंजुला श्रीवस, हाँ मंजुला भाई, मंजुला कुछ समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत? देखो समझो अब कैसे, अब ये हो जाएगा आपका टू एन का स्क्वायर माइनस ये दस एन, और ये माइनस है पहले इसलिए कोष्ठक खुलेगा तो प्लस हो जाएगा, और माइनस का ये फोर्टी फाइव इक्वल जीरो। इन दोनों में कॉमन ले लो, इन दोनों में कॉमन, ऐसा कुछ होगा होगा ना? तो भैया इसमें दो एन कॉमन ले लो बाबू, तो एन बचेगा माइनस पाँच बचेगा, इसमें प्लस कितना कॉमन लोगे? मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ हो रहा है का, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, दस और नौ होगा यार, यहाँ पे दस और नौ होगा। हम यहाँ तो सही बताए थे लेकिन यहाँ लिखते टाइम मिस्टेक हो गया। तो ये टेन एन हो जाएगा, ये नाइन एन हो जाएगा, कितना हो जाएगा नाइन एन। अब इसमें हम टू एन कॉमन लिए तो एन माइनस फाइव बचा, इसमें हम प्लस नाइन कॉमन लेंगे, एन माइनस फाइव बचेगा बराबर जीरो। एक्चुअली हमें इसलिए याद आया क्योंकि यहाँ पर जो कॉमन के बाद बचेगा दोनों कोष्ठक में एक समान नंबर बचना चाहिए, अलग अलग नहीं होना चाहिए। तो एक आंसर हो जाएगा एन माइनस फाइव और एक हो जाएगा two n plus nine equal zero. हमें एन का मान निकालना था। आप जरा एक मिनट के लिए सोचिए, मैं बता देता हूँ। यहाँ पर एन बराबर तो पाँच आएगा, ये आंसर हो गया, लेकिन थोड़ा सा भी यहाँ समझना है। आप कहोगे गुरुजी ये कैसे हो गया, है ना। तो देखो बेटा ये एन माइनस फाइव और टू एन प्लस नाइन, इन दोनों को हम बारी बारी जीरो के बराबर करते हैं। यहाँ पे समझ लो, करना नहीं है। यदि two n plus nine equal zero, n बराबर माइनस नौ बटा दो आएगा। बोलो आएगा ना, जल्दी बोलो, हाँ आएगा ना। और यदि n minus five equal zero है तो n बराबर पाँच आएगा, बोलो आएगा ना। यहाँ n है क्या? जानवर का नाम है, इंसान का नाम है, पद का नाम है, क्या है n? भैया हो n क्या है? पद का नाम है, ये पदों की संख्या है, हाँ ये पद का मान है ना n। तो n कभी भी माइनस में तो होगा नहीं। जैसे कहा जाए कि कोई समांतर श्रेणी में माइनस पांच पद हैं, तो भैया पद माइनस में नहीं जाएंगे। पद होंगे तो या तो एक पद होगा या दो पद होगा या पांच पद होगा, लेकिन माइनस में थोड़ी पद होगा। तो नीचे क्या लिखोगे, नीचे क्या लिखोगे आप? नीचे लिख दोगे n बराबर क्या आएगा, पांच आएगा। बाकी तुम्हें कुछ लिखना ही नहीं है, चाहे तो लिख भी दो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तो लिख दो n बराबर माइनस नौ बटा दो ब्रैकेट में लिख दो। ये मान अमान्य है क्योंकि पदों की संख्या कभी भी माइनस में नहीं होगी, ठीक है। I T I S S R, बेटा तुम्हें ना हम ब्लॉक कर दे रहे हैं क्योंकि तुम्हारा नाम और कमेंट दोनों एक जैसे। दिलीप जी निवेदन है कि फालतू इतना सारा चीज ना भेजिए मिस्टर दिलीप बेटा, हाँ चलो। तो यन का मान हमें मिल गया। अब हमें क्या निकालना है? अब हमें निकालना है बाबू ए एन, एन निकालना था, एन आ गया। इतना लिख लिए आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं इसको मिटा रहा हूँ, जल्दी से स्क्रीनशॉट करिए, हो गया। चलो, तो जो बच्चे शुरू से देख रहे हैं उन्हें समझ में आएगा। इसके पहले वाला चीज मैंने मिटा दिया, बैक करोगे तो मिल जाएगा। उसके बाद ये लिखना था, ठीक है, इसको मिटा रहा हूँ। इसको लिखने के बाद तब ये लिखोगे तो यहाँ एन का मान आया। ये मैंने तीन स्टेप में इसे लगाया था, एक स्टेप मिटा दिया था, ये दूसरा स्टेप मिटा दिया, अब ये तीसरा स्टेप है, समझ गए ना। चलो अच्छा बच्चा, तो तुम गलती से पैदा हो गए, मिस्टेक हो गई तुम्हारे माँ बाप से, चलो कोई बात नहीं, दोबारा ना करें ऐसा।
चलो ठीक है, तो ये हो गया। अभी हमें ए एन निकालना है। क्या निकालना है? ए एन निकालना है। जरा ध्यान देना, ये ऐसे ऐसे प्रोडक्ट आ जाते हैं यहाँ पर बीच बीच में, मुझे उन्हें भी बोलना पड़ता है। ए एन निकालने के लिए ये सूत्र लगाओगे, ए एन बराबर, देखो हमें एन का मान भी मिल गया पाँच, सूत्र लगा दो ए एन बराबर जो छोटा वाला है अपना, a plus n minus one into d. A n का मान हमें नहीं पता है, एन की जगह पर पाँच आ गया तो हम लिख सकते हैं ए की जगह पर दो दिया है, एन की जगह पर पाँच माइनस वन इंटू डी की जगह पर आठ, डाल लीजिए। ये हो गया दो धन, ये चार बचेगा, चार आठे बत्तीस, तो बेटा ए फाइव बराबर कितना आएगा चौंतीस। ये आंसर हो गया आपका ए एन का। ठीक है, क्या हो गया थर्टी फोर। देख लो उत्तर माला में यही मिल रहा है ना। किसी को कोई दिक्कत है, कोई डाउट है तो बता दो, बिल्कुल परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको, बताओ क्लियर करो, कोई समस्या नहीं ना किसी को? एकदम मस्त दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही है, फुल एच डी में दिख रहा है, बेहतरीन दिख रहा है। लिख लीजिए, मैं एक बार और क्वालिटी चेक कर लेता हूँ कि अगर कोई तीन सौ साठ पे देखता है तो कैसा दिखेगा। तीन सौ साठ पिक्सल पे भी अच्छा दिख रहा है, काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। ठीक है, तीन सौ साठ पे भी अच्छा दिख रहा है, नोट कर लो। ये आपका सिक्स पार्ट हो गया। इसके बाद हम अगला पार्ट देखेंगे। कौन सा देखेंगे? अगला पार्ट देखेंगे। किसी को कोई परेशानी, कोई डाउट, एनी क्वेश्चन तो बता दो, बिल्कुल एक एक डाउट क्लियर होना चाहिए आप लोग का। धीरज कुमार क्लियर है? पूजा कुमारी, आशुतोष, पंकज, ठीक है बेटा। अगर जिनका इंटरनेट धीमा भी चल रहा है उनको भी बेहतरीन दिख रहा है, मैंने करके देख लिया, सारे क्वालिटी पर बढ़िया दिख रहा है। चलो don't worry, चलो ओके गुड। तो अब हम लोग चलेंगे, आगे बढ़ेंगे, ध्यान देना। ये हो गया आपका सिक्स पार्ट। आप लोग ये बताओ जल्दी से मुझे कमेंट करके सभी, क्या आपको समझ में आ रहा है? आ रहा है तो बोलो हाँ। और हाँ देखो यार, आपकी जिम्मेदारी है बाबू क्लास को लाइक और शेयर करना, आपकी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, लाइक शेयर करना। धीरज कुमार, पूजा, सोनू, प्रियंका मिश्रा, ठीक है, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। अब अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। देखो बच्चा, छठा मैंने करा दिया, सातवां आप कर लेना। देखो इसमें दस पार्ट दिए गए हैं बाबू, तो दस पार्ट में अब मैं सारे पार्ट तो करवाऊंगा नहीं, कुछ पार्ट तो आपको खुद से करने होंगे। हम्म कुछ तो आपको खुद से करने होंगे। तो इसमें का सातवां पार्ट आप लोग कर लोगे। आठवां पार्ट मैं बताने चल रहा हूँ। अवधेश निषाद, बाहुबली गेमिंग, आ रहा समझ में ना बच्चा? तो चलो बाबू आठवां पार्ट पे आ जाओ। इसमें दिया है ए एन चार, डी बराबर दो, एस एन माइनस चौदह। ए एन फोर दिया है, डी बराबर दो दिया है, एस एन माइनस फोर्टीन दिया है। ए एन फोर दिया है, डी दो दिया है, एस एन माइनस फोर्टीन दिया है। तो ए एन और ए ज्ञात करना है, एन और ए क्या करना है, ज्ञात करना है। ठीक है, किसी को कोई परेशानी इसमें नहीं। चलो समझो, इस समय गणित की क्लास का टाइम है भाई। स्मार्टी ठाकुर अजय दोपहर दो बजे, दोपहर दो बजे से अभी। देखो बच्चा, इसमें हमें एन निकालना है और ए निकालना है, यानी हमें प्रथम पद निकालना है और पदों की संख्या निकालनी है। तो हम ए एन बराबर दिया है तो ए एन का फार्मूला यूज कर सकते हैं, एस एन भी दिया है तो एस एन यानी योग वाला भी यूज कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि हम करेंगे कौन सा, यानी कौन सा फार्मूला यूज करेंगे। चलो देखो, हम पहले ए एन वाला करेंगे, यहाँ से एन का मान निकालेंगे। बेटा ए एन बराबर सूत्र होता है a plus n minus one into d. Marker में थोड़ा सा मैं स्याही और भर लेता हूँ जिससे कि आपको और बेहतरीन दिख सके। थोड़ा सा रुक जाना। ये चलो जल्दी से आप लोग मान रखो इसमें और मुझे बताओ कि कितना आ रहा है। जल्दी करो सभी, जितने भी हमारे खिलाड़ी जुड़े हैं वो जल्दी से मान रख के बताएं कितना आ रहा है। ईमानदारी से बताना भाई। बाहुबली, बाहुबली चैनल, जब बाहुबली आ गए तो फिर कमी किसकी है। चलो बेवफा सनम भी आ गई, ठीक है। और कौन है? साहेब यदुवंशी। बच्चा समझोगे, समझोगे तुरंत नहीं सब समझ जाओगे, पहले जुड़े हो, टाइम दो, समझो, कोशिश करो, समझोगे। चलो ए एन का मान फोर दिया है तो यहाँ पे फोर रख लो। ए का मान नहीं पता है, कुछ नहीं रखना है। एन का मान भी नहीं पता है और डी का मान भी नहीं पता है। तो भैया जो नहीं पता, लापता है, उसे क्या करोगे? लापता रहने दो। हम्म लेकिन अभी क्या करोगे, एक काम करो, अगर इसको रखोगे तो इसमें आधा मामला अरज जाएगा। हम पहले ये सूत्र लगाएंगे एस एन, इसे ऐसे लिख लो आध एक कलम में, बगल में, इसके बगल में इसका योग वाला सूत्र लिखो, योग वाले में लिखो एन अपान टू और ए प्लस एल। इसमें देखो अंतिम पद भी दिया है, चौदह दिया है, क्या है कि नहीं? अंतिम पद का भी मान दिया है, ए एन दिया है ना। तो चलो सारा मान रख दो, यहाँ से बेटा आपको मान मिल जाएगा, कौन सा? ए का मान मिल जाएगा। तो यस एन माइनस फोर्टीन रखो, एन का मान हमें नहीं पता है, ए का मान भी नहीं पता है, एल का मान ये फोर दिया है, ठीक है। अब यहाँ से समझना, ये माइनस का चौदह और ये माइनस का एन अपान टू, इधर से जब इधर आएगा ये तो माइनस में हो जाएगा एन अपान टू, और ये ए प्लस फोर ऐसे रहेगा। इसको समझना, क्रॉस मल्टीपल करोगे बेटा, माइनस का अट्ठाईस और माइनस का एन अपान दो बराबर ए प्लस फोर। हमें ए का मान निकालना है हर हाल में, चाहे जैसे भी करके ए का मान निकालना है। अब ये कटे पीटेगा तो है नहीं, कटे पीटेगा है नहीं, तो क्या करोगे? हाँ, कुछ मिस्टेक हो रहा है का है, मैं पहले बताओ, कुछ मिस्टेक हो रहा है का? चौदह दूना अट्ठाईस सही तो है। हुँ? एक काम इसमें और भी कर सकते हो आप, इसमें एक काम और भी कर सकते हो थोड़ा सा आसान करने के लिए। वो क्या है, आ, ये मैंने पूरा इधर लिख लिया, ये तो ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको फोर को इधर ले आओ तब भी ऐसे भी हो जाएगा, लेकिन इसको आसान तरीके से भी कर सकते हो। ये तरीका पहले देख लो तब। अब माइनस का अट्ठाईस माइनस का एन बटा दो, फोर इधर से आएगा माइनस में हो जाएगा, इसके नीचे भी वन लिख सकते हो, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। देखो बेटा हल करना पड़ेगा, हल करना पड़ेगा, हाँ तभी समझ में आएगा, मतलब करना तो पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी। अब ये माइनस का फोर है, ये क्या करोगे, हर बराबर करके तिरछा मिर्छा गुणा करो, हम्म गुणा करो तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का अट्ठाईस माइनस का एन, ये हो जाएगा दो चौका आठ, माइनस का आठ और माइनस का ये अट्ठाईस। आपके लिए काफ़ी लंबा बन जाएगा मुझे लग रहा है, आप ये छोटा वाला तरीका कर लो अच्छा रहेगा, ये गलत हो रहा है, काफ़ी लंबा खिंच जाएगा, फिर आप लोग कहोगे यार ये तो बिना मतलब का है। यहाँ से देखो आसान है इसको करना, इसको करना आसान है, यहीं से देखो, जाने दो छोटा करें। ये दो का तिरछा गुणा इसमें कर सकते हैं, बराबर के साइड में है ना, पता है ना आपको, बीच में बराबर का चिन्ह लगा है। हाँ तो बेटा ये गुणा कर लोगे तो ये माइनस का अट्ठाईस हो जाएगा, बराबर n into a plus four. देखो मैं समझा देता हूँ, इसका मतलब समझ लो कैसे हुआ। जैसे कहीं कहीं अगर तीन एन बराबर ये पाँच बटा सात लिखा है तो बच्चा इसको जब तुम हल करते थे बचपन में, यहाँ पे यक्स मान लो, तो लिखते नहीं थे ऐसे पाँच का यक्स में और तीन सते इक्कीस, बोलो यहाँ से यक्स का मान निकाल लेते थे इक्कीस बटा पाँच, बोलो ऐसा कभी करे हो कि नहीं? बीच में बराबर लगा है तो ऐसे क्रॉस मल्टीपल हो जाता है, तो वैसे यहाँ पर किया, ठीक है। धीरज ऐसा कुछ नहीं, पक्षों में गुणा नहीं, क्लियर। अब ये माइनस का अट्ठाईस और ये यन इधर आएगा बेटा, गुणा में है, इधर हो जाएगा भाग में, हाँ बराबर ए प्लस फोर। यहाँ से माइनस का अट्ठाईस अपान यन और माइनस का four equal zero, sorry zero नहीं ए, ए इसमें बचा है ना, ये हो गया आपका ए का मान, ये क्या हो गया, ए का मान आ गया। चलिए ये तो बिना मतलब का था, मैंने नीचे जो लिखा था ये हो गया खत्म। आप समझना यहाँ पे ध्यान से समझना, ये ए का मान आ गया, आपसे ए का और एन का मान पूछा था, आधा क्वेश्चन हो गया है। ये इधर वाला बाद में करना है, इधर वाला बाद में करना है, पहले इधर वाला लिख लो। अब चलिए ए का मान ले आके इसमें रख दीजिए और आपका दूसरा मान भी आ जाएगा। कौन सा निकालना था, एन का ना, चलो यहाँ लाके सारे मान रखो फटाफट। तो बेटा ए का मान माइनस का अट्ठाईस बटा चार माइनस फोर आया है, क्यों यही आया है ना, यही आया है ना, ए का मान आया है माइनस अट्ठाईस बटा एन माइनस फोर, ये मैंने लिखा ए की जगह पर। उसके बाद अब ये एन, एन का मान निकालना है, इसका मान नहीं रखना है, टी का मान रखना है। इधर जगह कम है इसलिए मैं इसको मिटाऊंगा, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इसको मिटाऊंगा। बिलीव स्टडी योरसेल्फ, ठीक है भैया, अच्छा है। चलो अब मैं इसको मिटा दिया, अब आगे आप इसे आसानी से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। चलिए समझिए, मुझे लग रहा है कि दोपहर के टाइम में बच्चे नहीं आ पाते हैं ना, खाली नहीं रहते हैं।
तो देखो बेटा अब यहाँ पे n का मान तो हमें पता है नहीं, हम्म हम कोष्ठक को ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली नहीं, नहीं कर सकते हैं, जाने दो छोड़ो, अभी कुछ नहीं करेंगे। तो ऐसे रख दो n minus, अबे ये ए की जगह पे भाई इतना रखा हूँ, ये वाला प्लस लगाओ ना, n minus one into d, d का मान दो, इतना ठीक है, लिख लो इतना जल्दी से। अब इन्हें हमें हल करना है। देखो ये दो इधर क्या है, गुणा में है, इसे कुछ इधर उधर फेंक सकते हो कहीं, हाँ चाहे तो दूसरी साइड भेज दो। चलो अब मैं बताता हूँ कि इसमें कर क्या सकते, समझो समझो इसके नीचे हम वन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, वन। और अगर हम एल सी एम वाला मेथड अपनाएं, आ, जैसे आप थोड़ा सा समझना, थोड़ा सा समझना भाई, थोड़ा सा बस, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, तो हम एक काम कर सकते हैं, तो माइनस फोर पहले अच्छे से लिखो ढंग से, के नीचे वन लिख सकते हैं, क्यों चचा लिख सकते हैं। अब इनको जैसे तीन पद वाली भिन्न हल करते हो, एक बटा पाँच धन एक बटा सात धन एक बटा दो, बोलो कभी हल करे हो कि नहीं? इसमें कैलकुलेशन है, इसमें कैलकुलेशन है। जैसे ये भिन्न हल करते हो तीन पद वाली ना, सभी का एल सी एम ले लो, फिर एल सी एम में हर से भाग करो, जो आए उससे अंश में गुणा कर दो, सेम वैसे तरीका लगाना है, सेम वैसे तरीका लगाना है, हाँ ठीक है। तो देखो समझो, अब समझना, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एल सी एम ले लेंगे सभी का, एन एल सी एम आएगा, सभी का L C M one one n और वन का एल सी एम एन आएगा। तो नीचे क्या करोगे, लंबा सा एन लिख दोगे। अब एन से एन में भाग करोगे एक आएगा, अट्ठाईस में गुणा करोगे अट्ठाईस आएगा, माइनस इस तरह से इसमें करोगे तो क्या हो जाएगा भाई, एन का इसमें मल्टीपल करोगे तो फोर एन हो जाएगा, और प्लस इसमें भी गुणा हो जाएगा आपका एन का, चाहे तो एक बार में कर लो, चाहे तो थोड़ा रोक रोक के करो, हाँ थोड़ा मैं रोक ही देता हूँ, ये इसमें भी मल्टीपल हो जाएगा तो ये इससे बन जाएगा। इधर क्या है फोर, कैलकुलेशन है बेटा इसमें, कैलकुलेशन नहीं कर पाओगे तो अटक जाओगे। रिम्मी स्कूल से आ गई, ठीक है, अच्छा है। चलो अब इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे तो ये फोर एन हो जाएगा, बराबर माइनस का अट्ठाईस माइनस का फोर एन और प्लस, देखो एन और ये दो और ये एन सबका गुणा होगा। इसको चाहे तो एक तरफ लिख लो, इधर एन से गुणा कर रहे हो, इधर दो से कर रहे हो, दोनों तो है ना इसी में ही, ऐसे भी कर सकते हो। तो दो एन का इसमें गुणा करोगे बेटा तो ये हो जाएगा दो एन का स्क्वायर माइनस दो एन का इसमें गुणा करोगे तो ये दो एन, इतना सबको समझ में आ रहा है ना? कैलकुलेशन है इसमें, कैलकुलेशन नहीं करोगे तो अटक जाओगे। चलो समझो, अब ये माइनस का फोर एन और ये माइनस का दो एन, दोनों जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का छः एन हो जाएगा। नीचे दिख रहा है, मैं एक लाइन लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा फोर एन बराबर माइनस का अट्ठाईस और माइनस का ये सिक्स एन और प्लस का टू एन का स्क्वायर। देखो बच्चा, ये माइनस का जो सॉरी जो प्लस का फोर एन है, ये फोर एन भी दूसरी साइड जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, मतलब ये पूरे में से क्या होगा, घट जाएगा। अब पूरी कहानी समझना, इधर साइड में आ जाओ, जल्दा जल्दा आ जाओ, जल्दा भाई, चलो सभी आ जाओ, उधर साइड में चलो। इधर ये फोर एन क्या होगा, इधर आएगा माइनस में हो जाएगा। तो बेटा देखो ये फाइनल में इतना बनेगा, कितना भाई, इसे हम जीरो के बराबर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना, सबको उधर ले जा करके देखो बता रहा हूँ, हम इधर लिख सकते हैं इसको जीरो बराबर, क्योंकि सब उधर चला जाएगा, इधर कुछ बचेगा नहीं तो जीरो बचेगा। माइनस का अट्ठाईस माइनस सिक्स एन माइनस का फोर एन और प्लस टू एन का स्क्वायर, इतना लिख सकते हैं, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब इनको हम जोड़ सकते हैं बच्चा, तो जीरो बराबर जोड़ लो, माइनस का अट्ठाईस माइनस का दस एन प्लस का टू एन का स्क्वायर। अब इनको हम पलट भी सकते हैं, कैसे, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस का अट्ठाईस माइनस का दस एन प्लस का टू एन का स्क्वायर इक्वल जीरो। भाई चाहे तो इधर आगे जीरो लिख लो, चाहे उधर लिखो, मतलब तो एक ही हुआ। अब यहाँ से समझना तुम ध्यान से, इसमें से दो कॉमन ले सकते हैं बेटा, माइनस में ले लें कि प्लस में? माइनस में नहीं लेंगे, कॉमन प्लस में लेंगे, इसलिए लेंगे। अभी तो पहले इसे सीधा करो, पहले इसे ये ऐसे लिखें, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं आरोही क्रम, सॉरी अवरोही क्रम, यानी घातों के घटते क्रम में लिख दिए। भाई क्यों लिखेंगे, क्योंकि हम इसे एज ए समीकरण बनाएंगे, समीकरण जैसे बनाएंगे और हल करेंगे, ठीक है। तीसरी लहर, भाई राम राम, लेकिन तुम आना नहीं, तीसरी लहर नहीं नहीं नहीं, तीसरी लहर तुम आना नहीं। चलो पाँच मिनट तुम शांत रहो। अब इसमें दो कॉमन ले लेंगे बेटा, एन का square minus five n minus का फोर्टीन इक्वल। अब देखो ये दो इधर साइड में गुणा में है, उधर साइड में जाएगा भाग में हो जाएगा, फाइनल में मिलेगा एन का स्क्वायर माइनस का फाइव एन माइनस का फोर्टीन इक्वल जीरो। अब इसे हल करके एन का मान निकाल लोगे कि नहीं, जैसे एक्स का square minus five x minus four करके निकालते थे वैसे कर लोगे कि नहीं।
सभी जितने भी बच्चे जुड़े हैं मुझे जल्दी से बता दो, कोई दो ऐसी गिनती बताओ जिसका गुणा करें तो चौदह हो जाए, घटा दें तो पाँच आ जाए। बताओ, गुणा करें तो फोर्टीन हो जाए और घटा दें तो पाँच हो जाए। कर लोगे ना? मैं इसको मिटा रहा हूँ, इधर इधर मैं मिटा रहा हूँ क्योंकि मैं इसका मान यहीं पे निकालूंगा। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, बहुत जल्दी बहुत जल्दी करो फटाफट। P V R D channel, हाँ चलो, मुझे लग रहा है ये टाइम बदलना पड़ेगा क्योंकि कक्षा दस के बच्चे इस टाइम पे नहीं, ये टाइम अच्छा नहीं है, टाइम मुझे चेंज करना पड़ेगा। चलो देखो समझो बच्चा, अब इनको हम यहाँ ले आए, यहाँ तक दिख रहा है, एन का स्क्वायर माइनस का फाइव एन माइनस का फोर्टीन इक्वल जीरो, मल्टीपल करें तो फोर्टीन हो जाए, घटा दें तो पाँच आ जाए। तो बेटा हम इसे ऐसे कर सकते हैं, सेवन माइनस दो n minus fourteen equal zero, इसको गुणा करोगे तो चौदह हो जाएगा, घटा दोगे तो पाँच हो जाएगा। हाँ, तीसरी लहर का मैसेज मैंने डिलीट किया, वो नहीं किया, उसे मैंने पाँच मिनट के लिए आराम दिया है। ये हो गया सेवन एन, कोष्ठक खोलोगे अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, माइनस का फोर्टीन इक्वल जीरो। हाँ, इसमें देखो बेटा एन कॉमन ले लोगे, एन माइनस सेवन, दो कॉमन ले लोगे, n minus seven equal zero, यहाँ से एन माइनस सेवन और n plus two equal zero, ये दो मान आएंगे। अगर हम n को यहाँ से प्राप्त करना चाहते हैं, देखो बेटा n minus seven को जीरो के बराबर करेंगे तो n का मान सात आएगा, और जब n plus two को जीरो के बराबर करेंगे तो n का मान माइनस का दो आएगा। और चूंकि n क्या है, पदों की संख्या है, तो पदों की संख्या कभी भी माइनस नहीं हो सकती है, इसलिए n minus seven बराबर जीरो और n बराबर सात, यही क्या है, सही उत्तर होगा। ठीक है, यानी n का मान माइनस दो सही नहीं हो सकता क्योंकि पदों की संख्या कभी भी माइनस में नहीं होगी। ठीक है, समझ में आया ना? चलिए आप लोग बताइए क्लास का टाइम कितना बजे किया जाए? वैसे मुझे जहाँ तक लग रहा है कि सुबह के टाइम में आठ बजे पहले चलता था, वो सबसे अच्छा था, लेकिन सब कहते हैं कि मैं स्कूल जाता हूँ, कोई कोचिंग जाता है, शाम को आठ बजे कर दे, मुझे ऐसा लग रहा है। फिर शाम को सात से आठ, फिर आठ से नौ, फिर नौ से दस, फिर मेरी तो लगातार सारी क्लास हो जाएगी यार, लेकिन करना ही पड़ेगा ना, या तो शाम को कर दें या सुबह कर दें। सुबह सात से आठ, हाँ सुबह सात से आठ करने का, आज तो काफी टाइम चल गया, जाना ही नहीं पड़ा। देखो अभी मैं बता रहा हूँ कब करना है, थोड़ा रुके रहो। ये आपका यन का मान आ गया बेटा, ए का मान भी निकालना था, ए का मान तो पहले ही आया था, ए का मान तुम फिर से निकाल सकते हो ना, ए का मान फाइनल थोड़ी आया था। ए का मान निकाल लो, चलो मैं मिटा दे रहा हूँ इधर साइड में। ए का मान जो आया था वो यन के रूप में आया था, वो उसका सही मान नहीं था। अब आप इसका मान रख के ए का मान फाइनल कर लो। टाइम बदलेगा, पक्का बदलेगा, दोपहर दो बजे से सही नहीं है, दोपहर दो बजे से बचवा लोग देख नहीं पाते हैं। हाँ यार शाम को पाँच बजे भी करा जा सकता है। हाँ देखो मैं अब बताता हूँ बताता हूँ थोड़ा रुको। मैं खुद लापरवाह आदमी हूँ, जैसा लापरवाह आदमी इस दुनिया में नहीं मिलेगा, खोज लो बत्ती लेके तुम। चलो देखो, अतः ए बराबर कितना, माइनस का twenty eight upon n minus का फोर। क्लियर बेटा? तो एन का मान सात आया है, तो यहाँ पे सात माइनस फोर ये कर लो, क्यों एन का मान माइनस में सब कुछ आया था ना, ये सात चौक अट्ठाईस माइनस का फोर माइनस का फोर बराबर माइनस का आठ, माइनस का आठ क्या आएगा, माइनस एट। लिख लो, इतना लिख लीजिए, आपका ये हो गया फटाफट क्लियर। जल्दी करिए। कह रहा किसी एपी का प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस है और योगफल चार सौ दिया गया है। योगफल कितना दिया गया है, चार सौ दिया गया है। तो पदों की संख्या और सार्वांतर ज्ञात कीजिए। एक बार क्वेश्चन को फिर से सुन लीजिए। कह रहा कि किसी एपी, एपी मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यानी किसी समांतर श्रेणी में प्रथम पद पांच है, अंतिम पद पैंतालीस है, क्वेश्चन लिख लो, और उनका योगफल चार सौ है, तो पदों की संख्या और सार्वांतर ज्ञात कीजिए। भाई सीधा सीधा सा है क्वेश्चन, तुम्हें क्या दिखाऊं मैं, तुम इतना पढ़े लिखे हो, मैं इतना बार बोला लिख लिए होते। इसमें दिया है, क्या लिखोगे, हल में लिखो दिया है, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे गिवन ए इक्वल फाइव, ए का वैल्यू क्या दिया, फाइव दिया है। भाई काहे को जूम कर रहा भाई, भाई एक मिनट रुकना थोड़ा सा, ये मुझे खोजने की कोशिश करता है, थोड़ा सा मुझे इसे जूम आउट करना पड़ेगा, देखना समझना। ए इक्वल कितना दिया, फाइव दिया है। अंतिम पद यानी ए एन आपको दिया है फोर्टी फाइव, कितना दिया, फोर्टी फाइव दिया है। और इसमें इनका योगफल भी दिया है, एस एन दिया है कितना भैया, ये चार सौ दिया बाबू, ठीक है। और क्या कह रहा है इसमें, कुछ और भी है का? नहीं, इतना ही दिया है। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिए। कहना किसी एपी का प्रथम पंच पा, प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस है और योगफल चार सौ है। तो प्रथम पद पाँच कर दिया, अंतिम पद पैंतालीस कर दिया, योगफल चार सौ लिख दिया। तो इनकी पदों की संख्या और सार्वांतर ज्ञात कीजिए। पदों की संख्या का मतलब इनको यन चाहिए और सार्वांतर का मतलब कॉमन डिफरेंस यानी डी का मान चाहिए, ये निकालना है। हम सूत्र लगा देंगे इसमें कौन सा, एक तो योगफल वाला है, एक पदों की संख्या वाला है। योगफल वाला अगर हम एस एन वाला लगाएं तो आप देखो अंतिम पद भी दिया है, पहला पद भी दिया है, हाँ, यानी एन का मान आ जाएगा। आसान है। चलिए देखिए, समांतर श्रेणी का योगफल जब अंतिम पद दिया हो तो ये सूत्र होता है, जब अंतिम पद दिया हो तो ये फार्मूला लगता है। एस एन का मान तो फोर हंड्रेड ऑलरेडी दिया है, एन का वैल्यू हमें पता है नहीं, यही तो निकालना है। ए का पाँच दिया है, अंतिम पद इसमें पैंतालीस दिया है। चल भैया लगे रहा जल्दी जल्दी, एन अपान टू इंटू ये हो जाएगा पचास, इनको काट दो पच्चीस आएगा, आएगा पच्चीस आएगा। यानी आप इसे तो हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे, थोड़ा शॉर्टकट कर सकते थे। तो ट्वेंटी फाइव एन हो जाएगा। तो देखो बेटा ये four hundred upon twenty five equal n, क्योंकि ये इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, इससे कट जाएगा, एन का मान सोलह आएगा। अब इतना तुम जानते हो, इतना बड़ा खच्चर नहीं हो। एन से जब भाग करोगे, सॉरी पच्चीस से भाग करोगे इसको सोलह आएगा। एन का मान कितना आ गया, सोलह। यानी इस श्रेणी में कितने पद हैं, सोलह पद हैं। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लो। कह रहा किसी एपी का प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस है, श्रेणी का योगफल चार सौ है, तो श्रेणी में पदों की संख्या और सार्वांतर ज्ञात कीजिए। हो गया ना। ये थोड़ा जूम कर रहा है, मैं इसे जूम आउट कर देता हूँ तो बेहतर दिखेगा। आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये प्रॉब्लम बना रही है। चलो थोड़ा जूम आउट कर दे रहा हूँ। हाँ ठीक है, अब बेहतर है।
मस्त है, आगे बढ़े। चलो तो ये हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम इसमें रखेंगे, क्या रखेंगे, वही आपका रख दो पदों की जो संख्या वाला सूत्र है उसको रख के मान निकाल लेते हैं। और हाँ, आप PVRstudy सर्च करके अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको पता है कि आपकी क्लासें पहले चलती थी और अभी भी कुछ पेड क्लासें चल रही हैं उसमें, लेकिन आप वैसे नहीं देख पाओगे अनअकैडमी पे पेड वाला बिना पेमेंट किए वहाँ पे। तो फिलहाल आप फ्री वाला हमारा देख सकते हो, अनअकैडमी पे बहुत सारे वीडियो पड़े हैं अभी। आगे बढ़े, क्या करना है इसमें, A N A N equal, ये फार्मूला होता नहीं याद है किसी को, A plus N minus one into D. यहाँ से हमें डी का मान निकालना है। ए एन का मान पैंतालीस दिया है, इसे रख दीजिए। ए का मान पाँच दिया है, एन का मान सोलह दिया है, डी का मान नहीं पता है। पैंतालीस बराबर फाइव प्लस ये हो जाएगा पंद्रह डी, ये सोलह से एक घटेगा पंद्रह आएगा, तो ये हो जाएगा पैंतालीस माइनस पाँच बराबर पंद्रह डी, तो ये चालीस बटा पंद्रह बराबर डी आ जाएगा। पाँच से कटेगा, पाँच अठे चालीस, पाँच तिया पंद्रह, यानी आठ बटा तीन बराबर क्या आएगा डी। तो डी की वैल्यू कितना आएगी, एट अपान थ्री। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया क्लियर। सबको समझ में आ रहा है ना? आज तो मुझे लग रहा है कि मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं तो कमेंट वमेंट कुछ देख नहीं रहा हूँ, पता नहीं कौन देख रहा है कि नहीं देख रहा है। मुझे आज ध्यान ही नहीं था कि कोई पढ़ भी रहा है। ठीक है, बहुत अच्छे, आज बहुत बढ़िया से समझाने को मिला क्योंकि मैंने कमेंट पे ध्यान नहीं दिया। पढ़ते रहो सभी, पढ़ते रहो। गुरु गया बिहार कुमार, बेटा पढ़ाई कर लो गुरु गया, हाँ पढ़ाई कर लो बस। ऐसे ऐसे खतरनाक नाम है इनके, ये इनका नाम है दीपू ऑफिशियल गुरु गया बिहार कुमार। तब क्या कहूँ इनको, मैं कहूँ तो क्या कहूँ, कोई शब्द नहीं। एक बुक में क्वेश्चन क्यों नहीं मिल रहा है? बुक में क्वेश्चन मिल रहा है। एक्सरसाइज है five point three, class tenth का N C E R T mathematics exercise five point three है। ठीक है, मनोज कुमार, स्नैक गेमिंग, सुनीता कोहरा, हम्म हरिकेश, शमसुद्दीन बापू। चलो ठीक है, सभी जुड़े रहो, पढ़ाई करते रहो, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, नहीं तो पढ़ाई नहीं हो पाएगी। तो मैं आगे बढ़ता हूँ अब, चलो आगे ध्यान दीजिए सभी पढ़ाई पर, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर, डोंट बातचीत नहीं। चलो भाई तो बंद कर दो यार, चमक ज़्यादा रहा है मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये फाइव नंबर क्लियर हो गया। सिक्स नंबर पे आगे चलें, छठवें नंबर पे आगे बढ़े ना। चलिए अगला क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, सिक्स नंबर पे।
छठवां नंबर देखो, ध्यान दो। मिस्टर हरिकेश कुमार पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो बेटा। हम्म और दीपू ऑफिशियल गुरु गया कुमार, आप पाँच मिनट आराम कर लीजिए, कमेंट नहीं कर पाएंगे पाँच मिनट आप। हाँ चलो छठा क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन नंबर छः, एक्सरसाइज आपका फाइव पॉइंट तीन है, क्लास टेंथ की एन सी ई आर टी mathematics. पता नहीं मेरा चश्मा ही गंदा है कि गंदा दिख ही रहा है, स्याही डाल लेते हैं, चलो ठीक है। छठा नंबर क्वेश्चन सुनो, क्या कह रहा है, कह रहा किसी ए पी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास हैं। एक बार फिर से सुनो, कान खोल के सुनो। किसी ए पी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास हैं। यदि सार्व अंतर बत्तीस हो, यदि सार्व अंतर बत्तीस हो, अरे यार ये लोग दिमाग डिस्टर्ब कर दिए, सच बता रहा हूँ, रुक जाओ, इसमें स्याही गिर गई। सार्वांतर बत्तीस नहीं नौ है। यदि सार्वांतर नौ है तो इनमें कितने पद हैं और इनका योगफल क्या है, ये निकालना है। एक बार फिर से सुन लीजिए, क्लास टेंथ का N C E R T mathematics exercise five point three question number six. किसी ए पी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः, मतलब सीरियल से, सत्रह और तीन सौ पचास। क्रमशः का मतलब प्रथम पद सत्रह है, अंतिम पद तीन सौ पचास। यदि इनका सार्वांतर मतलब D, common difference D nine है, तो इनमें कितने पद हैं, एन का मान बताना है और इनका योगफल भी ज्ञात करना है, मतलब यस एन ज्ञात करना है। तो लिख लो चाचा लोग, यहाँ पे क्या लिखोगे, हल लिखो, दिया है। इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा लिखेगा गिवन। का गिवन है, प्रथम पद सत्रह है ये दिया है, और इसमें अंतिम पद मतलब ए एन दिया है तीन सौ पचास, कॉमन डिफरेंस डी का मान नौ दिया है। कह रहा है कि पदों की संख्या और योगफल ज्ञात कीजिए, मतलब एन बराबर ज्ञात करना है और यस एन भी ज्ञात ही करना है। हम्म अखिलेश कुमार, कुछ समझ समझ में आ रहा है, थोड़ा बहुत बुझा तक नहीं?
आ रहा है ना? हाँ चलें फिर आगे, चलो ठीक है। अब देखो आगे क्या कहता है, ध्यान देना इधर साइड में। भैया देखो हमें डी भी दिया है, ए एन भी दिया है, ए भी दिया है, एन का मान तो मुझे लग रहा है आसानी से आ जाएगा। हम्म एन का मान आसानी से आ जाएगा। चलो यहाँ पे ये फार्मूला लगाते हैं, A N equal A plus N minus one into D. A N का मान तीन सौ पचास है, ए ए का मान सत्रह है, प्लस एन का मान हमें नहीं पता है इंटू डी, डी का मान तो हमें लग रहा है नौ दिया है। किसी को कोई हैरानी परेशानी मुसीबत इतने में बोलते जाना, अगर कोई डाउट होगा तो बिना किसी टेंशन के बोलते जाना, ठीक है। मस्त है ना सब? चलो अब क्या करेंगे, इनको हल करना है, सरल करना है। सिंपल भाषा में बोलें तो ऐसे कर लो, ये सत्रह प्लस, देखो चाचा लोग ये घटेगा नहीं, मतलब एन से वन घटेगा तो कोई फर्क ना पड़ेगा, तो ये नाइन एन माइनस का नाइन होगा, यानी ये आपका तीन सौ पचास बराबर ये सत्रह और ये नौ, इन दोनों में जुगाड़ है, सत्रह और नौ एक प्लस एक माइनस घट जाएगा, घट जाएगा, चिन्ह कौन सा आएगा, जो गिनती प्लस होती है उसी का चिन्ह हमेशा लगता है, मैं कई बार बताया हूँ। जैसे आपने देखा होगा अगर एक अनदर बिरादरी जिसे बोलते हैं में एक लड़की लड़का की शादी हो जाती है तो लड़की जा करके लड़के के घर जो लड़के का सरनेम होता वही लगाती है। कभी सुने हो कि नहीं? वैसे तो जल्दी होता ही नहीं है, अगर हो भी जाता है कहीं तो ऐसा होता है। कुछ समझ पाए ना? नहीं समझ पाए तो चलो पढ़ो, अब ज़्यादा मत समझना। वैसे यहाँ पे क्या होता है, जिसका चिन्ह बड़ा होता है उसी का यहाँ पे चिन्ह लगता है। वो मैं थोड़ा और क्लियर कर दूंगा अभी, थोड़ा सा रुक जाओ। तो ये आपका हो जाएगा एट प्लस नाइन एन। देखो मैं क्या बताना चाहता था, ये जैसे सत्रह और माइनस का नौ ना, तो यहाँ पर आंसर आठ आएगा और प्लस में आठ आएगा। लेकिन अगर ये ऐसे होता माइनस का सत्रह प्लस का आठ, अबे आठ नहीं नौ, ये समझना है यहाँ पे साइड वाला, तो ये माइनस आठ आता। आप कहोगे हियाँ भी तो ऐसे था, हियाँ भी ऐसे, तो हियाँ का माइनस आया। अभी जो एग्जाम्पल बताया कुछ समझ में आया ना, वो ऐसे ही, उसी लिए यहाँ पे ये सत्रह जो है बड़ा गिनती है, भाई सत्रह ज़्यादा है नौ कम है, तो जो गिनती बड़ी होती है उसके साथ में जो चिन्ह होता है फाइनल के आंसर में वही लगता है। हाँ समझ में आया ना, ये मतलब है।
चलिए, और जो भी इसमें महान आत्माएं जुड़ी हैं और क्लास को लाइक नहीं की हैं वो जल्दी से लाइक कर दें बिना देर करें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, जिससे कि आपको क्लासें रोज मिल सकें और आप बिल्कुल फ्री पढ़ सकें। और फ़ोन पे फ़ोन करके परेशान ना करें, कहो तो हाथ पैर छू लें लेकिन फ़ोन ना करें। हाँ, फ़ोन करते हैं तो वो भी मतलब का काम नहीं करते हैं, ऐसा ऐसा करते हैं ना, इसी फ़ोन करेगा कौन हो, पहले चार पाँच बार, आठ बार, दस बार तो कोई उठाएगा नहीं हमारी तरफ, क्योंकि हमारे यहाँ हर समय तो कोई खाली होता नहीं कि हरदम फ़ोन उठा ले। ये फ़ोन सुबह चार बजे से रात बारह बजे तक करेंगे, फिर बाद में जब इधर से किया जाएगा तो बोलेंगे हेलो, हाँ कौन बोल रहा है, कहाँ से बोल रहा है, नहीं नहीं हमने नहीं किया था। इतना तेज गुस्सा लगती कि मतलब क्या कहा जाए। सोचो कि कोई अगर तुम्हें बीस बार लगातार फोन किया और आपने उठाया नहीं, रिसीव नहीं किया, और फिर जब आपने रिटर्न किया तो पूछे कौन, कहाँ से बोल रहे हो, काहे फोन किया, तब उसे क्या जवाब दोगे। तो ये इन लोगों की क्या है, एक विशेष क्वालिटी है, तो इसलिए इनसे हाथ जोड़ना पड़ रहा है, समझ रहे हो ना। चलो, तो ये तीन सौ पचास माइनस आठ इक्वल नाइन एन। अब इनको घटा लोगे जब इधर साइड में तो ये तीन सौ बयालीस हो जाएगा। क्यों भैया कुछ उल्टा पुल्टा गड़बड़ जा रहा है का? एन का मान ही तो निकालना है ना, सीधा तो जा रहा है ना। हम्म बराबर कितना है, देखो यहाँ ध्यान देना, ये नाइन इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, नाइन इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नाइन इक्वल एन। नौ से इसे काट दो, नौ त्रिक सत्ताईस और नौ अठे बहत्तर, यानी एन का मान थर्टी एट आ गया। कितना आ गया, थर्टी एट। समझ में आया ना? दीपू ऑफिशियल गुरु गया बिहार कुमार, पहले तो हमें ये बताओ तुम इसको लिखे काहे हो, मुझे बहुत गुस्सा लग रही तुम्हारा ये नाम देख के, पता नहीं क्यों ऐसा। हाँ, ये ना तो तुम्हारा इसमें नाम नजर आ रहा है, ना तो तुम्हारा इसमें कुछ समझ की बात आ रही है, कि बेवकूफों जैसे लग रहा है। गुरु गया बिहार कुमार, हाँ ये कौन बनाया तुम्हारा नाम, पहले मुझे उसका नाम बता दो बस। ऐसी कौन सी महान आत्मा है जो तुम्हारा इतना अच्छा नाम रखी है, है कोई? हाँ, मुझे मिला देना अगर हो सके तो, उससे दर्शन कर ले। चलो, गुरु नहीं है, गुरुआ है वो, सॉरी मैं थोड़ा उल्टा पढ़ रहा था। और अच्छा इतना हो गया, एन का मान आ गया। अब एस एन का मान निकालना है, क्या निकालना है, एस एन का मान निकालना है। हाँ वो भी कर सकते थे चचा, वो भी कर सकते थे तुम, वो भी कर सकते थे, लेकिन नहीं किए तो मैं क्या करूँ, जाने दो। कुल मिला के इसमें यन का मान निकालना था, चाहे जैसे भी निकालो, यन का मान निकालना था चाहे जैसे निकालो, सही सही होना चाहिए बस। अब दूसरा वाला निकालेंगे, एस एन इक्वल, इसमें फार्मूला लगाओगे n upon two a plus l, आसान है इसको करना। एन का मान अड़तीस आ गया, थर्टी एट, ए का मान सत्रह दिया है तो भैया सत्रह ही रखेंगे। अंतिम पद तीन सौ पचास दिया था तो तीन सौ पचास रख दिया। हाँ, आप देखो यहाँ पे ये इससे डिवाइड होगा तो नाइनटीन आएगा, उन्नीस, और टू इनको जोड़ोगे तो तीन सौ सड़सठ आएगा। सही लिख रहा हूँ कि नहीं? अरे भाई साहब तीन सौ पचास दस साठ सात सड़सठ। अब इनका गुणा करना है, मल्टीपल करना जानते हो कि नहीं? कर लो। उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस का तीन हासिल आया तेरह। उन्नीस छक्का जानते हो क्या होता है? मुझे भी नहीं पता है। जब उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस होता है तो उन्नीस छक्का तैंतीस घटा, उसमें तैंतीस में से उन्नीस घटा लो, हाँ कितना होगा? एक सौ बारह होगा का? कर लो, एक सौ चौदह होगा। कितना होगा? एक सौ चौदह। एक सौ चौदह और तेरह कितना होगा? चौदह चौदह अट्ठाईस, एक कम सत्ताईस का सात हासिल आया बारह। उन्नीस तीन सत्तावन, सत्तावन में बारह जोड़ोगे सत्तावन दस सड़सठ और सड़सठ दो उनहत्तर। मतलब समझ में आया चाचा कि नहीं? ये हो गया आपका यस एन का वैल्यू। देखो मल्टीपल करना आना चाहिए। अब तुम कहो कि हमें पहाड़ा वहाड़ा नहीं आता है तो मैं क्या कहूँ, जाओ।
Good morning students, very very good morning. आप सभी की क्लास शुरू हो चुकी है। जैसा कि आपको पता है कि इस समय क्लास टेंथ का मैथ सुबह पाँच बजे से चल रहा है। तो बच्चों आप लोग सभी जुड़ गए हैं, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताइए जो जो जुड़ गया है, फटाफट कमेंट करिए। मैं सभी का कमेंट्स देख रहा हूँ, एक मिनट मैं इसमें वीडियो चला लेता हूँ। ठीक है, चलिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। चलिए चलिए फटाफट कमेंट करते रहिए, मैं भी वीडियो देख रहा हूँ। Pankaj ji good morning, good morning. Navya good morning, good morning Manish, M D Naved good morning, Priya Singh good morning, Pankaj good morning, Kanak Lata ji good morning, Priyanka Saroj, और कौन है भाई अभी अभी जुड़े हैं? ललित कुमार, वीरेंद्र, नीतीश जी गुड मॉर्निंग, सबको good morning, very very good morning. बच्चों सभी का नाम लेना संभव नहीं है, माफ़ी चाहते हैं। चलिए हम आपके टॉपिक पे और क्लास में चलते हैं। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है क्लास टेंथ का मैथ में एक्सरसाइज फाइव पॉइंट तीन चल रहा है और इसमें अभी तक आपने क्वेश्चन नंबर छः तक पढ़ लिया है।
तो क्वेश्चन नंबर सातवां आज हम लोग देखेंगे, ध्यान से देखना, और अगर कोई प्रकार का डाउट है आपके मन में तो आप उसे कमेंट करके ज़रूर बताना, हाँ आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। चलिए देखिए समझिए, क्वेश्चन कहता है, कह रहा है कि उस एपी के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें डी का मान यानी कॉमन डिफरेंस दो है, और एक चीज़ और भी दिया है, कह रहा है कि उसका बाईसवां पद जो है वो एक सौ उनचास है, यानी बाईस पदों का जो मान तो निकालना है, इसमें दो चीज़ें दिया गया है। तो सबसे पहले हल लिखेंगे या सॉल्व आप कुछ भी लिख सकते हो, उसके बाद लिखेंगे बच्चा दिया है, इंग्लिश मीडियम वाला लिखेगा बेटा कि गिवन क्या क्या दिया है, हमें कॉमन डिफरेंस दिया है और बाईसवां पद दिया है, यानी कहने का मतलब हमें ये ए ट्वेंटी टू ऐसे कुछ दिया है का दिया है ना, वन फोर्टी नाइन दिया है, वन फोर नाइन दिया है। तो यहाँ से अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो बेटा ए एन की जगह पे ये दिया ना, एन की जगह पे ना, यानी एन का मान क्या दिया, बाईस दिया, एन का मान क्या दिया है, बाईस दिया है। अब इसमें आपसे क्या पूछा है, कह रहा कि बाईसवां पद इतना है, बाईस पदों का योग निकालना है, इसमें ए तो नहीं दिया है, तो सबसे पहले हम ए निकालेंगे, बिना ए के कुछ नहीं होने वाला है, प्रथम पद होता ना ए। चलिए देखिए समझिए, पूरा समझते चलना, कोई प्रकार का टेंशन मत लेना, ठीक है। ये हम लोग सूत्र लगाएंगे, सूत्र आप सभी जानते हो, ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये फार्मूला हर कोई जानता है। तो चलो यहाँ पे मान रख देंगे। आ, देखो बेटा ए एन, एन की जगह पे हमें बाईस दिया है तो हम बाईस रख दिए, और ए का हमें मान नहीं पता है, एन की जगह पे बाईस minus one into D, D का मान सेवन। इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए ए ट्वेंटी टू का मान वन फोर्टी नाइन दिया है, जो कि पहले से आप सबको पता है। इसमें से घटाओगे तो ट्वेंटी वन आएगा, सेवन का मल्टीपल करोगे जब ट्वेंटी वन में, तो देखो बेटा इनका गुणा करना तुम्हें पता है, सात एक कम सात, सात दूना चौदह, एक सौ सैंतालीस आएगा, यानी वन थर्टी सेवन ना। यहाँ से जब ए का वैल्यू हम फाइंड करेंगे तो ये ऐसा लिख सकते हैं हम, one four nine minus one four seven equal A, क्योंकि ये इधर प्लस में इधर आएगा माइनस में हो जाएगा, यानी हम कह सकते हैं कि टू इक्वल ए या ए इक्वल टू बोलो, बात दोनों एक है। यानी जो यहाँ से ए का मान आ गया, प्रथम पद कितना आ गया, दो आ गया। समझ में आ रहा भाई राम बाबू, पूनम, एकता चौहान आ रहा समझ में? और कौन, बबीता। अच्छा कैसे आ गया? देखो भाई बबीता ये पूछ रही कि यहाँ पे जो एन है उसका मान बाईस कैसे आ गया? देखो यहाँ से समझो, कह रहा है कि एपी के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात करना है, ये पूछ रहा है, बोल रहा है कि इसे निकालना है। मैं डी का मान दिया है और कह रहा है बाईसवां पद वन फोर्टी, बाईसवां पद, यहाँ एन क्या होता है? एन जो है वो पदों की संख्या होती है। जैसे चौथा पद मतलब ए फोर, हाँ, आठवां पद मतलब वो पद नहीं है, वह पद। जैसे मान लो, थोड़ा सा एक सेकंड समझ लो, जैसे बेटा ये समा एक श्रेणी है समझना, जैसे यहाँ से समझना, ये मान लो एक श्रेणी है बन रही है, तो ये पहला पद है, ये दूसरा पद है, ये तीसरा पद है, ये चौथा पद है, बोलो है ना, ये पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद। तो इसमें चौथा पद कितना है? सोलह है, लेकिन वो है कौन पद? ये चौथा पद है, यानी हम इसे कह सकते हैं ए फोर है। क्या है बच्चा? ए फोर है, यानी ये चौथा पद है, लेकिन चौथा पद का मान सोलह दिया है। चौथा पद का मतलब ये नहीं कि वो चार है, नहीं वो चार नहीं है, वो चौथा है। तो उसी तरह से यहाँ क्या है, बाईसवां पद, बाईसवां पद कितना वन फोर्टी नाइन है। जैसे यहाँ पर चौथा पद सोलह है, वैसे बच्चा यहाँ पर बाईसवां पद क्या वन फोर्टी नाइन है। तो एन जो है वो पदों की संख्या होती है, तो यहाँ पर बाईसवां पद बोला था, इसलिए एन का मान क्या रखा गया, बाईस रखा गया। ठीक है, आप किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए नोट कर लीजिए, इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। चलो फटाफट हो गया, बहुत जल्दी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। और हाँ, कुछ लोगों के कमेंट्स नहीं पढ़े जा रहे हैं, वो लोग काफ़ी कंफ्यूज हैं। बेटा पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दो, क्योंकि आज हम कमेंट पे ज़्यादा ध्यान नहीं देने वाले। ठीक है, तो मैं इसको मिटा दूंगा इधर साइड से, नहीं तो इसी को मिटा देता हूँ, ज़्यादा जगह है। चलो देखिए, जब हम सिर्फ कमेंट पे ध्यान देते हैं तो फिर आपका क्लास डिस्टर्ब हो जाता है बेटा। इसलिए अब मैंने कमेंट पे ध्यान देना बंद कर दिया। आप कमेंट करो, आपका रिप्लाई लिख के मिलेगा। इसके अलावा जब ये लाइव सेशन ख़त्म हो जाएगा, आप बाद में कमेंट करोगे ना <coughs> तो आपको वो सब रिस्पांस मिलेगा। संडे को हम जो लाइव करते हैं उसमें सिर्फ कमेंट पढ़ते हैं। अगर आपकी कोई बात है जो है नहीं सुनी जा रही तो रविवार को आओ लाइव, रविवार को सिर्फ कमेंट ही पढ़ेंगे और कुछ नहीं। चलिए, कह रहा था कि बाईसवां पद इतना दिया गया है, इसका बाईस पदों का योगफल निकालना है। तो आप दूसरा वाला फार्मूला लगा दो बेटा, इसमें सब कुछ आ गया आपको। ये योगफल वाला सूत्र यही होता है, ए प्लस एल, यही होता है मेन सूत्र ना। दिख तो रहा ना सभी को? नहीं मार्कर में थोड़ा और इंक भर देता हूँ, अगर बोलो नहीं दिख रहा है तो। चलिए आ जाएगा। तो हमें ये एस एन निकालना है। एन का मान कितना है? बाईस। बाईस तो दिया था ना भैया,
का मान ट्वेंटी टू दिया था ना, और पहला पद ए का मान अभी दो आया है, और अंतिम पद का मतलब वही जो बाईसवां पद है, बाईसवां पद वन फोर्टी नाइन ना, वन फोर नाइन हो गया। इसको काटोगे बेटा ये आ जाएगा आपका eleven into one five nine, गुणा कर लो, ग्यारह एकम ग्यारह हासिल एक, ग्यारह पचे पचपन, छप्पन छः हासिल पाँच, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, यानी जो यस एन आया वो कितना आया वन सिक्स सिक्स वन। ठीक है, लिख लीजिए जल्दी से, ये आपका क्वेश्चन हो गया डन। क्लियर? किसी को कोई डाउट तो बताओ, नहीं ना भाई? इसे साइड कर लो थोड़ा सा यार, बहुत ज़्यादा अंदर में जा रहा है ये। हम्म जल्दी से लिख लीजिए, हो गया कंप्लीट, बहुत जल्दी करिए। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं तेजी के साथ, फटाफट आ जाओ सभी। चलिए, कोई प्रकार की अगर बात है तो आप बताइए, ज़रूर बताइए उसे, टेंशन मत लीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, चलो फटाफट इसे लिख लो, लिख लो लिख लो लिख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा था। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन दिख रहा होगा। देखो बेटा, एक आठ नंबर यहाँ दिख रहा है, नौ नंबर इधर दिख रहा है। तो पहले आठवां क्वेश्चन ध्यान से देखिए, नौ नंबर बाद में देखेंगे। हाँ, क्या कहता है, कह रहा है उस एपी के इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए, यानी उस एपी मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के इक्यावन पदों का योगफल ज्ञात कीजिए जिसके दूसरे और तीसरे पद क्रमशः चौदह एंड अठारह हैं। मतलब दूसरे और तीसरे पद ए टू फोर्टीन दिया है और ए थ्री एटीन दिया है। इक्यावन पदों का योग निकालना है। पदों की संख्या भी कितनी दी है, इक्यावन दिया, यानी एन का मान भी तुम्हें दिया है। निकाल लोगे कि नहीं, है ना? कितना आसान है, ऐसे क्वेश्चन मैंने पीछे भी बताया है, कर लोगे ना भाई? नवीन कुमार नहीं आएगा क्या? कर लोगे ना? हाँ, ये क्या इमोजी उमोजी भेज रहा भाई, पढ़ लो भाई चुपचाप, नहीं बहुत थप्पड़ थप्पड़ पड़ेगा, फालतू कमेंट ना करो कोई भी, नहीं बिल्कुल भी नहीं। पूजा अग्रहरी बिल्कुल क्लास इस समय सुबह पाँच बजे, हाँ सुबह पाँच बजे। सुधांशु बेटा अच्छा दिख रहा है, क्वालिटी चेंज कर लो अच्छा दिखेगा। कुछ लोगों के कमेंट्स नहीं आ रहे होंगे, उनके नाम भी शामिल किए जाएंगे अगर वो टाइम से उत्तर देंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं, कुछ बच्चों के कमेंट्स आपको दिखते हैं, कुछ के दिखते भी नहीं आप लोग को, है ना। चलिए फिर आगे क्या करते हैं अब हम अगला क्वेश्चन, ये होमवर्क रहेगा एक प्रकार से। अगला क्वेश्चन कहता है कि यदि किसी एपी के प्रथम सेवन पदों का योगफल उनचास है और सेवनटीन पदों का योगफल दो सौ नवासी है, यानी यहाँ पर एक सेवन कह रहा है और एक सेवनटीन कह रहा है, तो कह रहा है कि इसके एन पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। सबसे पहले लिखोगे बेटा इसमें दिया है, इसमें जो जो दिया है पहले उसे लिखोगे। यहाँ पे हम लिख सकते हैं ना हल, लिखो गिवन, गिवन मतलब दिया है,
कह रहा है कि सात पदों का योगफल फोर्टी नाइन है, सात पदों का योगफल फोर्टी नाइन है, यानी कि बेटा जो योग है, योग बोल रहा है, अगर सातवां पद बोलता तो फिर ए सेवन होता, योग की बात कर रहा है, यानी एस सेवन कितना है, फोर्टी नाइन है, और एस सेवनटीन ये टू एट नाइन है। यहाँ से अगर आपको निकालना पड़ेगा तो आप क्या क्या निकालोगे भैया, एन का मान निकाल लोगे कि नहीं? हम्म यहाँ पे दो इक्वेशन बनेगा, ये कहानी यहाँ से कम समझ में आएगी, इधर साइड इसे ले चलना पड़ेगा। देखो समझो, यहाँ से दो इक्वेशन बनेगा, दोनों के लिए अलग अलग चीज़ें दी गई हैं, आप लोगों को बनानी पड़ेगी दो जगह। चलो देखो बनाओ, आ, यहाँ दिख रहा है दो जगह बन जाएगी क्या, यहाँ पे बन जाएगी कि नहीं? हम्म बन जानी चाहिए। ये लो बन गया ना। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, जरा ध्यान देना थोड़ा सा। एस एन इक्वल, पहले मैं कैमरा थोड़ा जूम आउट करूँगा जिससे कि आपको थोड़ा और दिखे, जगह हो जाए यहाँ पर। अब देखो कैमरा मैंने जो है थोड़ा सा जूम आउट कर दिया है, अब आपको थोड़ा और ज़्यादा स्पेस दिख रहा होगा, ध्यान देना बेटा। यहाँ पे ये लाइन खींच दूँ क्योंकि क्वेश्चन इधर अलग हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अब आपको क्लियर होगा। ये लाइन मैं बाद में बनाऊँगा, पहले आप सूत्र देखो। सूत्र ये होता है एन अपान टू और two a plus n minus one into d, ये फार्मूला होता है, आप सबको पता है, हाँ, योगफल वाला। तो यहाँ पर हम पहली कंडीशन और दूसरी कंडीशन दोनों को देखेंगे। कह रहा है कि सबसे पहले प्रथम सात पदों का योगफल फोर्टी नाइन है और उसके बाद फिर सत्रह पदों का योगफल कितना है, टू एटी नाइन है। तो पहली कंडीशन के लिए हम लेते हैं, ध्यान देना, बहुत ही आराम से देखना प्यार से। पहली कंडीशन जब बोल रहा है कि सात पदों का योगफल क्या है, फोर्टी नाइन है, तो ऐसी कंडीशन में हमें दिया है, क्या दिया है, एस एन तो सॉरी एस सेवन कितना दिया है, फोर्टी नाइन दिया है। और भी कुछ दिया है क्या हमें? अगर एस सेवन फोर्टी नाइन है बेटा तो यहाँ से एन बराबर क्या है, सात, ठीक है। और कुछ कह रहा है इसमें दिया है का? और तो मुझे नहीं लगता कुछ दिया है, और कुछ नहीं दिया है। यहाँ एक इक्वेशन बनेगा, हमें ए भी फाइंड करना है और हमें डी भी फाइंड करना है, सब फाइंड करना है। चलिए, तो यहाँ पर जो दिया हम मान रख देते हैं। आ, ध्यान देना हम सारे मान इसी में रखेंगे जो यहाँ दिया हुआ है। ये मुझे बगल बगल लिख लेना चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो ये थोड़ा डिसमिस हो रहा है, हाँ मतलब अच्छा नहीं है, ऐसे जगह थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगी, कम पड़ जाएगी। एन बराबर फोर्टी नाइन बेटा दिया है, ए बराबर हमें फाइंड करना है, आप सही है। हाँ अब देखो एन का वैल्यू आप रखोगे इसमें तो एन का मान सात और ये दो, ध्यान देना। अब ये टू ए, चूँकि हमें ए का मान ना दिया है, seven minus one into d, d का मान भी हमें नहीं दिया है। फाइनल में हल करेंगे सात बटा दो और देखना ये two a plus six d हो जाएगा, ठीक है। किसी को कोई डाउट, कोई समस्या तो बता दो, नहीं ना। अब एक चीज़ का डाउट ये है कि यस यस सेवन देखो बेटा दिया था ना ये ऊपर, तो ये फोर्टी नाइन दिया है, तो यहाँ पे आप फोर्टी नाइन रखोगे, ये आप फोर्टी नाइन रखो। अब देखो ये फोर्टी नाइन इधर ये गुणा में है ना, इसके साथ में इधर आएगा भाग में हो जाएगा, भाग में का मतलब ये सात बटा दो हो जाएगा। फिर ऐसे तो इसको हल नहीं करेंगे हम, फिर इसे हम गुणा में करके पलट देंगे, समझ रहे हो। थोड़ा शॉर्टकट कर लो, इतना हल करना तुम्हें आता, दस में पहुँचे हो, नहीं पहुँचे हो तो बताना। हाँ, तो इसे हम क्या करेंगे, गुणा से फिर से हटाएंगे इसे हल करने के लिए, और इसे हम क्या कर देते हैं, भाग में कर देंगे, ओ सॉरी भाग से हटा के गुणा में कर देंगे तो ये पलट जाएगा बेटा, तो टू अपान सेवन हो जाएगा और इक्वल ये हो जाएगा two a plus six d, ये कट जाएगा सात सता उनचास, ये आएगा fourteen equal to a plus six d. ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन जाएगा आपका, समीकरण नंबर एक। लिख लो जल्दी से, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। पहला इक्वेशन हो गया क्लियर, बहुत जल्दी लिख लो बाबू, पहला इक्वेशन हो गया। सेकेंड इक्वेशन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब सेकेंड इक्वेशन कैसे करोगे, देखो दूसरी शर्त में दिया है कि सेवनटीन पदों का योग टू एट नाइन है, तो इसके लिए जो एन हो जाएगा सेवनटीन हो जाएगा और बाकी बाकी का सब वही रहेगा। तो चलो मैं इसको मिटा रहा हूँ, बहुत जल्दी इरेज कर रहा हूँ, स्क्रीन शॉट ले लो जल्दी, स्क्रीन शॉट ले लो सोल्यूशन का, डन। चलो तो ये सब ऐसे ही रहेगा, ध्यान देना इसमें क्या क्या बदलेगा। अगर आप अच्छे से समझेंगे तो पूरी जिम्मेदारी समझाने की। क्या समस्या हो रही भाई? हाँ रूबिका, नहीं समझ में आ रहा है? देखो क्लास में टाइम से जुड़ोगे तो आएगा, पक्का आएगा। क्लास में आप लोग टाइम से जुड़ो, लेट लपेट ना करो, लेट लपेट करोगे दिक्कत होती है। देखो इसमें सेवनटीन की जगह, सॉरी सेवन की जगह सेवनटीन है, इनका मान जो फोर्टी नाइन था वो टू एट नाइन है, ठीक है। एन का मान जो सेवन था, कितना था एन का मान यहाँ पे सेवन था ना, सॉरी यहाँ पे गलत लिखा था, फोर्टी नाइन सेवन था, सॉरी एन का मान यहाँ सेवन आप लोग लिख लेना, सेवन सेवन, ठीक है, क्योंकि ये सेवन ही पदे की बात हो रही थी ना, सात पद की। तो पहली कंडीशन में यहाँ पे आप ए सेवन मतलब यहाँ पे ऐसे लिख लिख लेना, लेकिन अब तो सत्रह हो गया है, पहले ही क्वेश्चन के लिए था वो, और ए का मान नहीं निकल नहीं पता है। ये इक्वेशन याद रखना, पहला भी काम लगेगा इसका। अब सत्रह मान रख दो हर जगह जहाँ पर एन है, तो सत्रह बटा दो, ऊपर मेन सूत्र देखो टू ए प्लस ये सत्रह माइनस वन इंटू डी। अब ध्यान देना, तो ये सत्रह बटा दो हो जाएगा, सत्रह बटा दो और ये टू ए प्लस ये सिक्सटीन डी, ठीक है। यहाँ से समझ रहे हो ना। देखो बेटा इसका मान ये सेवनटीन का दिया है, टू एट नाइन दिया है, कितना दिया है, टू एट नाइन दिया है, रख लीजिए, हो गया। कैलकुलेशन करना, ये इक्वेशन याद रखना, भूल ना पाए, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसे हम यहाँ लिख लेंगे two a sixty equal fourteen. चलो मैंने इसे संरक्षित कर लिया साथ में। चलो ये भी एक इक्वेशन बनाएगा, बाकी और कुछ नहीं करेगा। इस इक्वेशन से दोनों से मिला करके ए और डी का मान निकाल लोगे, बस वही आपका आंसर है। तो देखो बेटा जब ये इधर आएगा टू एट नाइन है ना, इधर इसके साथ मल्टीपल में है, इधर आएगा इसके भाग में हो जाएगा। चलो मैं भागे में लिख देता हूँ, तो दूसरे तरीके से डिटेल में बता दूंगा, जैसे उधर पार्ट किया था पहले इक्वेशन में वैसे नहीं करूँगा। तो ये आपका two a plus six d हो जाएगा, सिक्सटीन डी हो जाएगा, सॉरी सिक्सटीन डी। क्लियर? देखो बेटा इसको समझ लो, ये कहानी समझ लो थोड़ा सा। अगर ये ऐसा है two eight nine upon seven upon two ना, आप देखो सात बटा दो तो भिन्न में है, ये पूरा पूरा फ्रैक्शन में है ना, लेकिन जो टू एट नाइन है ये बेचारा अकेला है, इसके आगे पीछे कोई नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसकी भी जोड़ी बना देते हैं। जोड़ी बनाने का मतलब कि जैसे ये सेवन अपान टू है ना, वैसे इसको भी हम भिन्न के रूप में लिख देते हैं। भिन्न के रूप के मतलब ये कि इसको हम two eight nine upon one और इसके नीचे सेवन अपान टू करेंगे, जिससे दोनों की जोड़ी बन जाए। हाँ, उसके बाद बाहर का बाहर में गुणा कर देते हैं बच्चा, अंदर का अंदर में कर देते हैं बाबू। ठीक है, ये तरीका होता है। यानी कि टू एट नाइन में आप ये सेवन का मल्टीपल करोगे, लेकिन ये सेवन नहीं होगा, सेवनटीन है तो सेवनटीन कर लो ये। ठीक है, तो बस समझ गए ना। यानी ये फाइनल में हो सकता है दो सौ नवासी गुणा दो और ये सत्रह, ये मतलब हुआ इसका। ठीक है, तो यहाँ से हम इसी तरह से हल कर लेंगे इसको। थोड़ा सा जगह मुझे लग रहा है कम है तो मैं उसे इधर साइड में हल कर लूँ। हाँ, कहाँ पे हल कर लूँ? यहाँ जहाँ जगह बनाया यहाँ पे कर लो। चलो समझो भाई ध्यान से। हम्म रविशंकर समझ में आ रहा है बेटा? आ रहा है ना समझ में? देखो जो बच्चे पढ़ रहे हैं उन्हें समझ में आ रहा है, बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अंजलि हाँ आ रहा है, ठीक है। चलो देखो अब समझो, तो ये हो जाएगा आपका सीधा सीधा, आप ऐसे बना सकते हो two eight nine into two upon seventeen. अब मत पूछना कैसे हो गया, मैंने अभी सब बताया है। तो ये two a plus sixteen d हो जाएगा बेटा, सत्रह सत्रह हम में होता है ना, अगर पढ़े हो तो तुम्हें याद है, नहीं पढ़े हो तो नहीं याद है। तो सत्रह दूना ये हो जाएगा चौंतीस। कैलकुलेशन आना चाहिए, अब ये मत कहना कि मुझे ये भी नहीं आता है, जोड़ घटाना गुणा भाग आना चाहिए। इक्वेशन नंबर सेकंड बन गया, ये फर्स्ट बन गया है। लिख लो जल्दी से, मैं मिटाता हूँ, इन दोनों इक्वेशन का काम लगेगा, बाकी चीज़ें मिटा रहा हूँ। बहुत जल्दी से लिख लो फटाफट। हो गया नितेश, ठीक है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। अनुज ठीक है, वेरी गुड। चलो बेटा चलो चलो,
आप दोनों इक्वेशन पे ध्यान देना। देखो जब मैं सामने से हट जाता हूँ कैलकुलेशन करके तो आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, तुरंत देर ना किया करो, फटाफट दो सेकंड के अंदर आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो और बाद में ना प्यार से लिख लिया करो और कॉपी पेन लेके बैठो। अच्छा एक बात बताओ, जैसे कौन कॉपी नहीं लिया है, खाली हाथ पड़ रहा है? हम्म कॉपी पेन सभी लिया ना? कोई नहीं लिया तो बता दो कि मैं नहीं लिया हूँ, फिर उसकी पिटाई शुरू हो जाए पटक पटक के। चलो अब लिखो ये समीकरण एक और दो से।
दो माइनस समीकरण एक, समीकरण दो से एक घटा लो। देखो बेटा हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं भाई साहब, चाहे तो इसको चौंतीस को उधर लिखो चाहे इसको इधर लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये टू ए प्लस ये सिक्सटीन है याद रखना, यहाँ पे सोलह था, सोलह, सिक्स डी इक्वल फोर्टी। देखो बेटा दोनों को घटाएंगे तो घटाते समय सारे चिन्ह बदल जाते हैं, जहाँ पे प्लस होता माइनस हो जाता, जहाँ पे माइनस होता वहाँ प्लस हो जाता है, तो ये कट जाएगा, ये घटेगा आपका टेन डी इक्वल, ये भी घट जाएगा तो ट्वेंटी आ जाएगा। तो डी का मान यहाँ से ट्वेंटी अपॉइंट टेन होगा भाई साहब, दो आएगा बाबू, कितना आएगा, दो आएगा। ये क्या आया, डिफरेंस आया डी। अब यहाँ से आप क्या करोगे, जैसे समीकरण हल करते थे बचपन में विस्थापन प्रतिस्थापन और विलोपन विधि, वही करेंगे। तो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में डी का मान रख दो बेटा। तो समीकरण एक था two a plus six d equal fourteen, तो two a plus six d, d का मान दो इक्वल चौदह। तो देखो बेटा ये टू ए बराबर हो जाएगा चौदह माइनस बारह, क्योंकि ये छः दूना बारह हो जाएगा, उधर जाएगा कट जाएगा, तो ए बराबर हो जाएगा दो बटा दो, यानी ये कट जाएगा बराबर वन आ जाएगा। ए का मान कितना आ गया, एक आ गया, याद रखना। ए का मान कितना आ गया, वन आ गया। हमें क्या निकालना था, प्रथम यन पदों का योग निकालना था। अब हमें ए भी मिल गया, डी भी मिल गया, सब मिल गए हैं। अब हम यन पदों का योग आसानी से निकाल लेंगे। आप लोग जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसको मिटाता हूँ। चलो पूरा देख रहे हो तो समझ में आ रहा क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, नहीं तो कुछ जो बगल बगल कैलकुलेशन होता है वो भी छाप लोगे अगर बाद में देखोगे। जल्दी करो, हो गया स्क्रीनशॉट, मिटाऊँ मैं, मिटाऊँ, आगे बढ़ूँ। अब क्या निकालना है बच्चा इसमें, अब हमें यन का मान निकालना बेटा, हाँ ए एन निकालना है। चलो फटाफट फटाफट बहुत जल्दी से करो। एन का मान तो वो सब तो आ गया भाई, क्या निकालना था, कह रहा था इसकी प्रथम यन पदों का योग निकालना है, ठीक। चलो अब यन पदों के योगफल का सूत्र तो तुम सबको पता है, पता है ना, एस एन बराबर जो अभी लगाए थे वैसे ही कुछ है। तो चलो लिखो यन पदों का योग बराबर, अतः यन पदों का योग बराबर, अतः यन पदों का योग बराबर लिखो, फटाफट लिखो एस एन इक्वल, भाई सूत्र तो वही है ना जो अभी सिंपल वाला, n upon two two a plus, हाँ होता नहीं है ये two a plus n minus one into d. तो हमें एस एन निकालना है बेटा। एन का मान हमें कहीं दिया है क्या? हम्म एन का मान नहीं दिया था कहीं भी, वो तो हम लोगों ने जुगाड़ से उस पद के माध्यम से निकाला था, बाकी एन का मान कहीं भी नहीं दिया था।
ए का मान कितना दिया था, वन दिया था, तो टू इंटू वन, ये एन हमें पता है का, डी का मान दिया है ना, डी का मान कितना दिया, दो, कितना दिया था, दो। हाँ चलो क्लियर। तो बेटा ये आपका हो जाएगा एन अपान टू और ये आपका हो जाएगा two plus two n minus two. दो का गुणा होगा एन में तो दो एन और दो का गुणा वन में होगा तो दो होगा, ये प्लस माइनस कट जाएगा बेटा, तो एन अपान टू, कोष्ठक में आपका टू एन बचेगा अंदर में, ये एन दो से दो भी कट जाएगा, एन का एन में मल्टीपल होगा, एन का स्क्वायर आएगा, यानी आप कह सकते हो एस एन का मान कितना आया, एन का स्क्वायर। मैं किसी को कोई परेशानी तो बताओ, एनी डाउट, किसी को कोई तकलीफ नहीं ना, आगे बढ़ा जाए। हाँ तो फिर बच्चा देखो अब आप लोग और आगे कर लेना, ज़्यादा बड़ी क्लास तो आप लोग देखते भी नहीं हो, तो आज का ये सेशन यहीं पे बंद किया जाए। याद रखना सुबह छः बजे से आपका हर दिन लाइव सेशन होता है, कभी कभी बीच बीच में वीडियो भी आ जाता है, अधिकांश लाइव होता है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। जय हिंद साथियों, क्लास को लाइक और शेयर करके जाना बाबू, प्लीज लाइक और शेयर करके जाना। अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना, ये ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस। अच्छा एक बात बताइए, आप सभी के पास किताबें हैं ना? किताबें तो हैं, ऐसा तो नहीं किसी के पास किताब नहीं है, ठीक है। ये शेयर करने के चक्कर में मुझे इधर उधर झांकना पड़ता है यार, ये क्लास ना शेयर बिना करे बच्चे जुड़ते नहीं हैं, तो क्या मैं कुछ नहीं करूँगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है कि दर्शाइए कि दर्शाइए कि A one comma A two comma A three, ऐसे कह रहा है दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है। ए पी का मतलब होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यानी कि समांतर श्रेणी बनती है। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, exercise five point three question number ten है। कह रहा है कि दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है। यदि ए एन नीचे दिए गए अनुसार परिभाषित है, यदि ए एन नीचे दिए अनुसार परिभाषित है, तो नीचे क्या दिया है भैया, दो इक्वेशन दिया है। पहला क्या है, पहले मैं लिख देता हूँ, ए एन इक्वल दिया है बेटा थ्री प्लस फोर एन, ठीक है। इसमें एक और दिया है, तो कह रहा है कि साथ ही प्रत्येक स्थिति में साथ ही प्रत्येक स्थिति में पंद्रह पदों का योग ज्ञात कीजिए, पंद्रह पदों का योग ज्ञात कीजिए। एक बार फिर से सुन लीजिए क्वेश्चन, एक बार फिर से सुन लीजिए। कह रहा है कि दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N इस प्रकार परिभाषित है, सॉरी निम्न प्रकार परिभाषित है। दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है। यदि ए एन नीचे दिए गए अनुसार परिभाषित है तो इस श्रेणी के प्रथम पंद्रह पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। समझ में आया? देखिए आज हम माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से, काहे लिए, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है इसमें। कल हम क्वेश्चन पी डी एफ file में टाइप करवाए रहेंगे, आपको स्क्रीन पे क्वेश्चन बगल में दिखा देंगे और तुरंत सोल्यूशन करवा देंगे। ये लिखना उखना नहीं पड़ेगा, इसमें काफ़ी टाइम आपका जाता है, दो चार मिनट, है ना। हम समझ सकते हैं कि आपको बोर्ड का परीक्षा देना है तो आपका एक भी सेकंड खराब नहीं होना चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन बोलने वाली कल समस्या है ना, इसको मैं क्वेश्चन साइड में लगा दिया करूँगा, फिर पढ़ना नहीं पड़ेगा क्वेश्चन। चलिए इसमें देखिए हमें करना क्या है। पहले तो हमें एक ए पी निकालनी होगी, क्योंकि कह रहा है कि दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बन रही है, तो वो ए पी कहाँ जा रही बन रही, तो उसी ए पी को पहले निकालेंगे ना। आप लोग लिखो नीचे, चाहे लिखना चाहो तो। ऊपर दिए गए समीकरण में ऊपर दिए गए समीकरण में n के अलग अलग मान रखकर श्रेणी प्राप्त कर लेंगे। ऊपर दिए गए समीकरण में n के अलग अलग मान रखकर ए पी प्राप्त कर लेंगे। तो भैया यहाँ पे लिखो n बराबर वन रखने पर, n बराबर इसमें वन रखोगे भाई तो ए क्या आएगा बाबू, ध्यान देना, ए वन बराबर three plus four into n, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका थ्री, और n की जगह पे वन रखोगे, ध्यान रहे तो यहाँ पे वन हो जाएगा ये, और प्लस फोर, तो कह सकते हो कि ए वन बराबर सेवन आया। कितना आया? Seven. Deepak Sharma ji good morning, Deepak ji good morning, Ravi Ranjan good morning, Sujeet Prajapati good morning, सबको गुड मॉर्निंग। चलो तो थ्री प्लस फोर एन, ध्यान देना हमने क्या किया यहाँ पे, अभी ए एन ही रख लो <clears throat> नहीं डायरेक्ट मान रखो काहे लिए, चलो ठीक है।
समझना। यहाँ पर हमने क्या किया, एन का मान दो रखा, ऊपर लिख दीजिए, ये हल हो रहा है, ध्यान देना। ये क्वेश्चन था, मैंने यहाँ पहले किया, उसके बाद दूसरा यहाँ कर रहा हूँ। दो रखने पर सबको समझ में आ रहा? किसी को कोई समस्या, परेशानी, मुसीबत तो बताओ, नहीं ना? यानी हम आगे चल सकते हैं बिंदास, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलिए बहुत अच्छे, वेरी गुड। आइडियो बिटरेट का कुछ समस्या ये बोल रहा है बार बार, प्रॉब्लम आइडियो की है मुझे ऐसा लग रहा है यार। हम्म चलो दो, दो मान रखेंगे इसका तो क्या हो जाएगा, तीन धन आठ, यानी ए टू बराबर हो जाएगा भैया ग्यारह, कितना हो जाएगा इलेवन। तो इसी तरह से इसमें हम लोग आगे बढ़ सकते हैं फटाफट बिना किसी प्रकार के टेंशन के। अब इसी में तीन भी रख के देख लो इस तरह से, आ, लिख लो ए बराबर तीन रखने पर तो ए थ्री बराबर क्या आएगा फाइनल में, जैसे ए वन निकाले हो, ए टू निकाले हो, ऐसे आप ए थ्री भी निकाल लोगे, ठीक है। सुजीत प्रजापति जी अभी रुक जाओ, बताएंगे बताएंगे, जिनको नहीं समझ में आई है बताऊंगा, ध्यान रहे, रुक जाओ एक मिनट। तो इसी तरह से बेटा ए थ्री निकालोगे, जब इसमें थ्री मान रखोगे, कहाँ गया इसमें, तो भाई ये ए थ्री हो जाएगा। एन की जगह पे तीन रखोगे, चार का गुणा तीन में करोगे, चार तीन बारह, तीन पंद्रह, ये पंद्रह आएगा। मैंने डायरेक्ट कर दिया इसको, ठीक है। Krishna Kumar ji good morning, Krishna ji good morning, very very good morning. सभी जितने भी साथी जुड़े हैं, सुबह सुबह सो के उठ गए, गुड मॉर्निंग। इसमें से ही टॉप करेंगे, देख लेना। जो सुबह नौ बजे सो के उठते हैं ना, एक वो कहा आपने सुना है, पढ़ा है कहीं कि सुबह चार बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का जो मुहूर्त होता है वो ब्रह्म मुहूर्त होता है। ऐसे में माना जाता है कि माँ शारदा अपने भक्तों को ज्ञान देने के लिए, विद्या देने के लिए आती हैं, और जो सोता रहता है वो वंचित हो जाता है। इसलिए सुबह उठना चाहिए। जिनको ये नहीं समझ में आया वो फिर से देखें क्वेश्चन, एक बार फिर से सुन लीजिए पूरा। कह रहा कि दर्शाइए कि दर्शाइए कि मैंने लिखा नहीं यहाँ पर, सुन लो, दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है। ये दर्शाना है, क्वेश्चन नंबर दसवां है, एन सी ई आर टी किताब है तो खोल के देखो। दर्शाइए कि A one A two A three dot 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 A N से एक ए पी बनती है।
यदि ए एन यदि ए एन नीचे दिए अनुसार परिभाषित है, नीचे दिए अनुसार परिभाषित है, नीचे दिए अनुसार परिभाषित है मतलब ये नीचे यही दिया है समीकरण, ठीक है। तो आगे पूछ रहा है, नीचे लिखा है साथ ही प्रत्येक स्थिति में प्रत्येक स्थिति में प्रथम पंद्रह पदों का प्रथम पंद्रह पदों का योग ज्ञात कीजिए। समझ गए ना? मैं हिलता इसलिए रहता हूँ क्योंकि कोई बच्चा अगर नोट कर रहा है मेरे पीछे कुछ छुपा है तो वो लिख सके, इसलिए मैं एक बार इधर एक बार उधर आता जाता रहता हूँ। क्लियर? हम्म चलो तो अब कर लेंगे, बहुत आसान है। अब हम क्या करेंगे भाई, सबसे पहले कह रहा है कि दर्शाइए कि इससे एक एपी बनती है A one A two A three dot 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 से। तो अगर इससे एपी बनती है तो पहले हम उस एपी को तो निकालेंगे ना, तभी तो हम कुछ कर पाएंगे कि नहीं बताओ। पहले तो उस एपी को हमें खोजना पड़ेगा ना, वो श्रेणी कौन सी है बन रही है उसे तो हमें निकालना पड़ेगा पहले। तो हमने क्या किया, इसमें जो ये दिया गया इक्वेशन, इसमें एन के अलग अलग मान रख के एक श्रेणी प्राप्त किया। तो कोई अभी कह रहा था कि इसमें ये समझ में नहीं आया, देखिए समझिए, जब एन का मान वन रखेंगे भैया तो यहाँ पे एन नीचे है ना, यहाँ पे वन हो गया और ये बराबर का चिन्ह बराबर हो गया, तीन की जगह पे तीन हो गया, धन और चार की जगह पे चार हो गया और एन की जगह पे वन हो गया। ये गुणा में है। एक चीज़ यहाँ समझ लो छोटा सा चाचा, ये फोर एन का मतलब है कि फोर इंटू एन, इसका मतलब यही है। तो एन की जगह पे अगर एक रखेंगे तो ये चार ही तो आएगा। बोलो हाँ आएगा कि नहीं आएगा ना। Siddharth Kushwaha ji good morning, very very good morning. और टाइम याद रखें बाबू, सुबह पाँच बजे क्लास चलती है। अगर आपको कोई समस्या है सुबह पाँच बजे तो बता दीजिएगा, हम टाइम बदल देंगे। हाँ, और हाँ, ये क्लास आपकी P V R study three point zero channel पे चलेगी, याद रखना। आज छः तारीख हो गया ना, दस तारीख से आपकी class P V R study three point zero channel पे चलेगी। अभी नोट कर लो, P V R study three point zero, क्योंकि आपका अपना चैनल है बोर्ड के लिए स्पेशल, ठीक है। तो इसे समझ लेना अभी, फिर ना कहना कि मुझे नहीं बताया था। भले टाइम लग जाए क्वेश्चन में, लेकिन समझ में आना चाहिए। तो ये हो गया, मैंने क्या किया, जहाँ जहाँ एन था वन रख दिया, इस तरह से इसको हल किया तो सात आया, ए वन का मान सात आया। ऐसे इसमें भी किया तो ए टू आया, ए थ्री आया। अब आप लिखो नीचे, आगे लिखो, अतः श्रेणी, एक समांतर श्रेणी बन गई ना, ये सेवन आ गया, ग्यारह आ गया, पंद्रह आ गया। इतना लिख लियो ना, इतना लिखने के बाद नीचे लिखो, नीचे लिखो, अतः समांतर श्रेणी समांतर श्रेणी सात ग्यारह पंद्रह डॉट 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 बन गई है ना, बनी कि नहीं? अभी ए वन का मान आया था, फिर ए टू का आया था, फिर ए थ्री का आया था, बन गई ना समांतर श्रेणी। आप इसे लिख लो ऐसे। अब यहाँ समझो, अगर भैया ये श्रेणी है बाबू तो इसमें क्या है, ए का मान दिया है, कितना दिया है, सात दिया है। बोलो प्रथम पद दिया है सेवन की नहीं दिया है? दिया है। हाँ, कोई दिक्कत नहीं। अगर इसमें हम तुमसे डी का मान पूछें तो कोई बताएगा? डी का मान बता लोगे ना भाई, दूसरा पद से पहला पद घटा लो। आपको पता है ये A two minus A one करते हैं तो ए टू कितना है समझ लो यहाँ से, ए टू मतलब दूसरा पद ग्यारह, ए वन सात बराबर कितना आया चार। इसी तरह से एक और भी निकाल लो, हो सकता है कि ना सही हो, तो ए थ्री पंद्रह माइनस ग्यारह बराबर चार, यानी हर स्थिति में फोर आ रहा है ना, यानी जो डी का मान है वो चार है। क्या है? चार है। लिख लीजिए फटाफट, अगर आवाज़ नहीं आएगी तो बता देना कि हाँ मुझे सुनाई नहीं पड़ रहा है, ऐसे कहा बक के जा रहे हो, ठीक है, बता देना नहीं आएगी तो। तो एक डी का मान चार आया, इसको हम थोड़ा शॉर्टकट में लिखेंगे, इतना फैला के नहीं लिखेंगे। आप डायरेक्ट इसको परीक्षा में डी का मान फोर लिखना, यहाँ पे तुम्हें ऐसे नहीं लिखना पड़ेगा ये जो मैंने बताया, ये तो मैं बहुत डिटेल में बता रहा हूँ जिससे आपको समझ में आए, ठीक है। तो एन का मान कितना है, कह रहा था प्रथम पंद्रह पदों का योग ज्ञात कीजिए, तो बाबू क्या हो जाएगा, ये एन का मान पंद्रह हो जाएगा, कितना हो जाएगा पंद्रह। अब क्या करना है ध्यान देना, अब योग वाला सूत्र लगाना है छोटा सा और हल कर लेना है। योग वाला सूत्र लगाना है, हल कर लेना है। इतना दिख रहा है तो लिख लो, इतना लिख लो फटाफट। हो गया तो मैं साइड में थोड़ा सा मिटाऊंगा और इधर साइड में हल कर दूंगा, इधर जगह है, ठीक है, समझ रहे हो ना आप लोग। चलो यहाँ से अब हम इसे हल करेंगे, समझना इधर साइड में। अब आप सूत्र लिखो जो बड़ा वाला योग वाला होता है, अतः एस एन बराबर, यही तो सूत्र होता है ना, एस एन बराबर क्या होता है भाई, हमारे में जगह थोड़ा कम पड़ रही है, डिस्टर्ब हो रहा है, मैं इसे इधर ही करूँगा।
Mohammad Muskar ji good morning, good morning Awadhesh ji, very very good morning. तो मैं इसको मिटा देता हूँ, आप लोग अगर इसको लिख नहीं पाए थे तो वीडियो को थोड़ा बैक करके लिख लीजिए, कि यहाँ जगह की कमी है तो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाएगा उधर करने से। थोड़ा सा वीडियो बैक करके लिख लीजिए बाबू, अगर आप नहीं लिखे थे तो। ठीक है, टाइम है क्लास का सुबह पाँच बजे, याद रखना सुबह पाँच बजे क्लास का टाइम है। तो अब हम यहाँ पे योग लिखेंगे, अतः यस एन बराबर n upon two two a plus n minus one into d. ये आपके समांतर श्रेणी के योगफल वाला सूत्र है। कौन सा है? योगफल वाला सूत्र है बाबू, ठीक है। रामजी पाल भाई, रामजी पढ़ाई कर लो चाचा, पढ़ाई कर लो। एन की जगह पे पंद्रह रख दोगे, हर जगह जहाँ जहाँ एन है वहाँ पंद्रह रख दोगे तो ये ऐसे हो जाएगा दो गुणा पंद्रह धन ये पंद्रह minus one into d, d का मान चार आया था। सारे मान रख दीजिए, आपको हल करके एक सोल्यूशन मिल जाएगा। हो जाएगा कि नहीं बोलो? ए का मान कितना आया था भैया? सॉरी, ए का मान सेवन आया था बाबू, ए का मान पंद्रह नहीं आया था, सेवन आया था। तो ये आपका पंद्रह बटा दो, ध्यान रहे ये चौदह हो जाएगा, धन पंद्रह से एक घटाओगे चौदह आएगा, चौदह का चार में गुणा करोगे कितना आएगा? छप्पन आएगा ना। तो ये कितना आएगा भैया? चौदह चौका छप्पन, इन सबको जोड़ लो, छः चार दस, पाँच एक छः एक सात, लगभग सत्तर आएगा मुझे लग रहा है, सत्तर आएगा ना। अब हम इधर साइड में हल कर देंगे क्योंकि यहाँ पे जगह थोड़ा कम पड़ रही है, ध्यान देना, यहाँ के बाद हम यहाँ चल रहे हैं। तो भैया ये एस एन बराबर हो जाएगा बाबू आपका पंद्रह बटा दो गुणा ये सत्तर, ये दोनों जुड़ेगा तो सत्तर हो जाएगा। अब ये कट जाएगा भैया, सिंप्लीफिकेशन कर लोगे ना, ये आपका पंद्रह गुणा पैंतीस आएगा। पंद्रह गुणा पैंतीस मल्टीपल करना आता है, आप लोग पढ़े लिखे हो तो गुणा कर लो भाई। एस एन बराबर पंद्रह पचे पचहत्तर हासिल आया सात, पंद्रह पचे पचहत्तर हासिल आया सात, पंद्रह तीन पैंतालीस सात बावन, तो कितना आ गया पाँच सौ पच्चीस। ये आपका आंसर हो गया पाँच सौ पच्चीस। यही योगफल निकालना था। आप पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ का एन सी ई आर टी गणित, क्लास टेंथ का N C E R T गणित पढ़ रहे हैं। एक्सरसाइज फाइव पॉइंट तीन चल रहा है, क्वेश्चन नंबर टेन था।
जो भी बच्चे समांतर श्रेणी की किताब लिए हैं, मतलब गणित की किताब लिए हैं, उनमें समांतर श्रेणी ओपन कर लें और उसमें क्वेश्चन नंबर दसवां देखें, एक्सरसाइज फाइव पॉइंट तीन। अगर आप सी बी एस ई बोर्ड में हैं तो आपका question same to same match कर रहा होगा, क्योंकि हम ये मुख्य एन सी ई आर टी पढ़ाते हैं। और एक बात ध्यान रखना बच्चा, किसी भी बोर्ड से हो आप, कोई भी प्रकाशन की किताब लिए हो, उसमें लिखा होता है एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम पर आधारित, मतलब सारी किताबें एन सी ई आर टी पर ही होती हैं। चच्चा जो है ना वो एन सी ई आर टी वाले ही हैं, बाकी सब उनके बेटवा हैं। जो आप लिए होगे वो मनोहर्रे के लिए होगे, नूतन वगैरह लिए होगे, बालाजी लिए होगे, या मतलब कोई भी लिए होगे, जितनी प्राइवेट बुकें हैं और भी बहुत सारी। तो याद रखना N C E R T main है, हम N C E R T main पढ़ाते हैं। उसमें से अगर आप देखोगे तो आपका कल्याण होने वाला है। Sumant Kumar good morning, good morning Sumant ji. तो अब ये दस नंबर क्वेश्चन हो गया। आप लोग मुझे ये बताओ ग्यारह नंबर कर लोगे कि बताना पड़ेगा? क्वेश्चन नंबर इलेवन कर लोगे कि बताना पड़ेगा? देखो जो बचवा तो टाइम से जुड़ा था उसे तो समझ में आया होगा, और जो क्लास में देर में जुड़ा उसे समझ में थोड़ा कम आया होगा। इसलिए क्लास में टाइम पे आया करो, जब क्वेश्चन शुरू हो तब आपको रहना ज़रूरी है, बीच में आओगे तो समझ में नहीं आएगा। हाँ, तो सुबह पाँच बजे से लाइव आ सकते हो सभी ना। अगर कोई समस्या है तो बता दो कि हाँ गुरुजी हम सुबह पाँच बजे नहीं आ पाएंगे, बंद करो ये सब कहानी, आ जाओगे ना? चलो अच्छा, छोटे छोटे क्वेश्चन थोड़ा सा और बता दें आपको। हमारी कोशिश है कि आपको आए जितना हम पढ़ाएं। बाकी पहली बैच में मैंने दस चैप्टर पढ़ा दिया है, आप देखो तो अभी अभी पहली बैच में कुछ दिन पहले मैंने उसे रोका है, दस चैप्टर पढ़ा दिया हूँ, इसमें तो पाँचवें चल रहा है। आप चाहो तो P V R study three point zero channel पे जाके देख सकते हो, ठीक है। इसमें दस चैप्टर पढ़ाया गया है, प्लेलिस्ट बनी है, P V R study three point zero ये चैनल है, क्या बेटा, इस पे पढ़ाया गया प्लेलिस्ट है, जाके देख लो। Sunny Yadav good morning, good morning Sunny. बस लेकिन बस करो ना, इतना ज़्यादा गुड मॉर्निंग भी ना करो कि यहाँ कोई दूसरे का कमेंट ना आए, ठंडा ना कर दो एकदम से, नहीं तो तुम्हें हम पाँच मिनट के लिए आराम पे भेज देंगे, ठीक है मिस्टर सनी, पाँच मिनट के लिए आराम कर लो बेटा तुम। चलो तो अच्छा, कुछ और भी इसमें से हम आपको करवा देते हैं, फिर से ध्यान देना, आप लोग मुझे बताना। अब ग्यारह नंबर उसके आगे का क्वेश्चन भी करवाएंगे, लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट है।
पहले इसको कर लो। संख्याओं की उस सूची के प्रथम चौबीस पदों का योगफल ज्ञात कीजिए जिसका यनवा पद ए एन बराबर थ्री प्लस टू एन से दिया जाता है। बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये, ठीक है, इसी पर आधारित है। ध्यान से सुन लीजिए, फिर से ध्यान से सुन लीजिए, एन सी ई आर टी का उदाहरण है ये बेटा, एन सी ई आर टी का उदाहरण है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आप देखोगे तो उदाहरण वगैरह भी दे दिए जाते हैं, एग्जाम्पल दे दिए जाते हैं परीक्षा में। जो आपकी किताब में एग्जाम्पल दिया जिसे तुम कभी देखते नहीं हो ना, कहते छोड़ो इसको, ये तो हल करके दिया है, वो आपके पेपर में आ जाता है। A K ji good morning, Awadhesh Nishad ji good morning, सभी को गुड वाला मॉर्निंग। अब चुप पे पढ़ लो। क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए, page number one two three है जो एन सी ई आर टी किताब लिया है, page number one two three. कह रहा कि संख्याओं, ओनली फॉर स्टडी पर रहिएगा। अच्छा सुनिए, कह रहा कि संख्याओं की उस सूची के प्रथम चौबीस पदों का योग ज्ञात कीजिए। संख्याओं के उस सूची का प्रथम चौबीस पदों का योग ज्ञात कीजिए का यनवा पद यनवा पद ए एन बराबर थ्री प्लस टू एन से दिया जाता है। यनवा पद थ्री प्लस टू एन से दिया जाता है। थोड़ा सा लैंग्वेज क्वेश्चन की अलग है, तुम्हें कम समझ में आया होगा। इसका मतलब है कि जो यनवा पद है वो थ्री प्लस ये टू एन के माध्यम से निकाला जाएगा कुल मिला के। हम्म चलो समझो, आप यहाँ पे लिखो हल, हल में लिखो। देखो चूंकि ये दिया है, क्या दिया है, ए एन बराबर थ्री प्लस ये टू एन दिया है ना, तो इसमें से क्या करेंगे हम, पहले एक ए पी निकालेंगे, एक समांतर श्रेणी निकालेंगे। और अगर आप ये देखो तो जो श्रेणी अभी अभी इसमें आई थी ना, वही श्रेणी इसमें भी आएगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर होगा, थोड़ा सा अंतर होगा। आप देखो फटाफट, चलो लिखो। इसलिए अब हम श्रेणी प्राप्त करेंगे, ए वन एन की जगह पे वन रखेंगे तो टू इंटू वन यानी ए वन पाँच आएगा, A two three plus two into, ध्यान देना एन की जगह पे दो रख रहे हैं बच्चा, तो दो का दो में गुणा करोगे तो ये चार हो जाएगा। फिलहाल अभी मैं कर नहीं रहा हूँ, अभी मैं एन की जगह पे दो रखूँगा तो ये कितना जाएगा दो। अब ये थ्री और ये गुणा करोगे तो चार, यानी ये सेवन हो जाएगा।
किसी को नहीं समझ में आएगा तो बता देना। इसी तरह से ए थ्री करोगे तो दो गुणा तीन, छः तीन नौ। इसी तरह से बेटा ए फोर भी निकाल लोगे दो चौक आठ तीन ग्यारह। अब मैं इसको नहीं बताया, बाकी आप जान गए कैसे करना है ना, आप सबको पता है ना कैसे श्रेणी बन गई ना। ध्यान से समझ लो क्वेश्चन, फिर से सुन लो बच्चा। एन सी ई आर टी का उदाहरण है ये, पेज नंबर आपका एक सौ तेईस पे दिया है, उदाहरण नंबर है पंद्रह। बोर्ड परीक्षाओं में एग्जाम्पल जरूर पूछे जाते हैं, अक्सर देखो पूछ लिए जाते हैं बच्चे, क्योंकि उस पर ध्यान नहीं देते, कहते हैं ये तो उदाहरण में दिया। सुन लो फिर से, क्वेश्चन क्या कह रहा था, कह रहा था कि संख्याओं की उस सूची के उस सूची के प्रथम चौबीस पदों का योगफल ज्ञात कीजिए जिसका यनवा पद यनवा पद ए एन बराबर थ्री प्लस टू एन से दिया जाता है। ठीक है, यनवा पद ए एन बराबर थ्री प्लस टू एन से दिया जाता है, याद रखना, बात पक्की। चलो तो अब हम क्या करेंगे, चूंकि हमें ये दिया है, अब हम हल पे आ गए, सोल्यूशन पे, चूंकि एन इक्वल दिया है एन, यहाँ से हम एक ए पी निकालेंगे, मतलब वो श्रेणी निकालेंगे जिसके प्रथम पदों का योग पूछ रहा है। भाई बिना श्रेणी के हम क्या करेंगे, मुंह पीटेंगे का, पहले वो श्रेणी ढूंढेंगे ना कहाँ है। तो हम एन के अलग अलग मान रख के एक श्रेणी निकालेंगे। पहले एन का मान एक रखेंगे, फिर दो रखेंगे, फिर तीन, फिर चार, ऐसे। तो हमने देखा एन का मान एक रखने पर पाँच आया, दो रखने पर सात आया, तीन रखने पर नौ आया, चार रखने पर ग्यारह आया। अब आप लिख सकते हो, नीचे लिखो, इस प्रकार प्राप्त संख्याओं की श्रेणी, इस प्रकार, यहाँ आगे हल कर लीजिए आधा, इस प्रकार प्राप्त संख्याओं की श्रेणी, जो हिंदी बोल रहा हूँ लिख लो, मैं लिखूंगा नहीं। इस प्रकार प्राप्त संख्याओं की श्रेणी बराबर पाँच सात नौ ग्यारह। अब हम चाहे जितने पद लिख डालें, क्यों? क्योंकि हमें पता चल गया दो दो का अंतर है, है ना। तो फिलहाल हम बहुत ज़्यादा नहीं लिखेंगे, इतने बड़े भी फ्री नहीं है, इतना लिख दो बस, ठीक है। इस प्रकार प्राप्त श्रेणी बराबर, ये मतलब जो मैंने बोला था, इस प्रकार प्राप्त श्रेणी बराबर इतना लिखना है, ठीक है। इसको लिख लो जल्दी से। अब यहाँ पर आप ध्यान दो, इनके सारे जो मान हैं, जो इनकी विशेष नीड है, उसको लिख लो। भैया अगर ये श्रेणी है बाबू तो ए का मान क्या होगा बोलो? अच्छा, डी का मान क्या होगा बोलो? एन का मान क्या होगा बोलो? काहे शर्मा रहे हो? देखो अगर ये श्रेणी है तो जहां से ये शुरू है वो प्रथम पद है, प्रथम पद का मतलब ए है, तो ये पाँच है। इनका कॉमन डिफरेंस यानी डी अगर देखेंगे तो दो है। कैसे दो आएगा वो मैं बताऊंगा, सब्र करो। एन का मान चौबीस आएगा क्योंकि चौबीस पदों का योग निकालने को बोल रहा था। क्यों भैया, यही ना? तो चचा जब सारा औजार तैयार हैं तो फिर लड़ाई करने में क्या दिक्कत है? हाँ, सब कुछ जब मिल गया तो आप योग नहीं निकाल लोगे? अब अब तो निकाल लोगे ना। समझो थोड़ा सा, ये डी कैसे आता है। देखो इसे बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। मैं पहले अगर शुरू में पढ़े हो तो मैं सब बताया हूँ। दूसरे पद से पहला पद घटाओ, तीसरे पद से दूसरा का घटाओ, चौथे पद से तीसरा का घटाओ, मतलब अपने से नीचे वाले को घटाओ उसमें से बस। आप देख रहे होगे सब में दो दो का अंतर है और इसी को कॉमन डिफरेंस डी बोला जाता है। जुमा समझ में आ रहा है? पूरा आ रहा है अच्छे से? मैं इसको मिटा रहा हूँ, अभी तक क्या देख रहे थे? हमको देख रहे थे, क्वेश्चन देख रहे थे। अगर नहीं लिखे हो तो थोड़ा वीडियो बैक करके इसे देख लेना, फिर से दिख जाएगा, ये कहीं जाएगा नहीं। जो बच्चा नहीं लिख पाया था इसे वीडियो थोड़ा पीछे करके वो देख सकता है। क्लियर ना? चलिए अब आप इसका योगफल निकालोगे, लिखोगे आता S n equal n upon two two a plus n minus one into d. इसमें सारे मान रख दीजिए, आपका फाइनल आंसर आ गया। देखिए सारे मान यहाँ पे निकाले हैं। तो भैया एन का मान चौबीस आया बाबू, तो ये आपका हो जाएगा यस ट्वेंटी फोर हो जाएगा इक्वल एन की जगह पे हर जगह चौबीस हो जाएगा, तो टू इंटू ए, ए की जगह पे पाँच प्लस एन, एन की जगह पे चौबीस और डी का मान दो। सारी कहानी पूरा इसी में हो जाएगी। तो ये आपका बारह आएगा, क्योंकि दो से भाग करोगे चौबीस में तो बारह आएगा। अब तुम छोटका बच्चा तो हो नहीं नन्हा भर का कि तुमको ये भी बताएं कैसे आया। हाँ,
दुई पंचे दस प्लस चौबीस में से एक घटाओगे तेईस आएगा, और तेईस का जब दो में गुणा करोगे बच्चा तो छियालीस आएगा। अगर आपको ये भी नहीं आ रहा ना तो आप pvrstudy app में जीरो लेवल वाली गणित पढ़ो, पहले पहले जीरो लेवल वाली पढ़ो तो तुम्हें आने लगेगा। ठीक है, जीरो लेवल देख लो, अगर नहीं आ रहा तो टेंशन मत लो, आएगा। तो इसका मान कितना आएगा, ये इतना मल्टीपल कर लो आ जाएगा। बारह छंग बहत्तर हासिल आया सात, और बारह पंचे साठ, साठ सात सड़सठ, ये आंसर आ गया भैया छः सौ बहत्तर। यानी जो यस ट्वेंटी फोर आया कितना आया, छः सौ बहत्तर। बात समझ में आई ना? अगर कोई प्रकार का डाउट है तो बताइए। बिल्कुल। गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? सब कुछ अच्छा चल रहा है? उम्मीद करते हैं कि सब कुछ ठीक है। आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए। सुबह के पाँच बजे हैं और आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि सुबह सुबह आपके लिए एक बेहतरीन क्लास लेकर के हम आते हैं क्लास टेंथ के लिए, स्पेशली बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए, चाहे वो यूपी बोर्ड का बच्चा है, चाहे सीबीएसई बोर्ड का है, दिल्ली बोर्ड का, किसी भी बोर्ड का स्टूडेंट है, सबके लिए है ये मास्टर क्लास। क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा नीचे, एक्सरसाइज है बेटा ये आपका फाइव पॉइंट थ्री और ये आ, कल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। Exercise five point three question number हम लोग आज करेंगे इलेवन, टेन क्वेश्चन तक पिछली क्लास में मैंने आपको बता दिया था, आपने देखा, बहुत अच्छे से समझ में सबको आ गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोग अपनी बुक में खोल लो एनसीईआरटी में, अगर आपके पास एनसीईआरटी किताब है तो पेज नंबर एक सौ पच्चीस है। कितना? पेज नंबर एक सौ पच्चीस। क्वेश्चन स्क्रीन पे है, देखिए। कह रहा है यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग फोर एन का square four n minus n का स्क्वायर है। क्वेश्चन फिर से पढ़ना, कह रहा है यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का जो योग है वो फोर एन माइनस एन का स्क्वायर है, तो इसका प्रथम पद अर्थात एस वन क्या है? अभी मैं बताऊंगा एस वन के बारे में, ठीक है। प्रथम दो पदों का योग क्या है, दूसरा पद क्या है, इसी प्रकार दसवें और नवें पद ज्ञात कीजिए। कुल मिला के इनको पदों की संग, मतलब पद निकालना है बस, यानी सारे फैक्टर अगर आपको मिल जाएं, जैसे ए मिल जाए, एन मिल जाए, जो जो है इसमें सब मिल जाए, ए एन मिल जाए, तो आपको सारे पद निकालना बहुत आसान हो जाएगा, डी भी मिल जाएगा। पहले तो आप लोग कंफ्यूज होंगे ये एस वन क्या है, है ना। कह रहा प्रथम पद अर्थात एस वन क्या है। आप लोग कहोगे कि गुरुजी तो प्रथम पद तो ए वन होता है, तो फिर एस वन कैसे बोल रहा है? एक एग्जाम्पल से पहले ये समझ लो कि ए वन और एस वन दोनों एक कैसे है, ये दोनों एक ही है कैसे। एक एग्जाम्पल से पहले आपको मैं समझाता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको क्वेश्चन फिर से स्क्रीन पे दिखाऊंगा। जरा यहाँ से समझो, स्क्रीन पे आओ सभी, ध्यान से देखो। आ, जैसे मान लो कि मैंने एक सीरीज आपको दिया, आ, वो सीरीज मान लो कि है आठ बारह, सोलह, डॉट डॉट डॉट, ये एक सीरीज है। अब आप इसमें देखो अगर ध्यान से तो आपका ये ए वन है ना, ये पहला पद है, ए टू है, ये ए थ्री है, बोलो है ना। अगर मैं कहूँ कि इसके प्रथम दो पदों का योगफल ज्ञात कीजिए तो क्या कहोगे बताओ, बोलो। अगर पहले दो पद का योगफल बोलेंगे तो बेटा एस टू बराबर आप A one plus A two करोगे ना, बोलो करोगे ना। अगर मैं कहूँ कि पहले एक पद का योगफल ज्ञात कीजिए तो पहले एक पद का योगफल बराबर ए वन होगा कि नहीं होगा? होगा ना। पहले एक पद का मतलब तो एक ही पद अकेले है ना। अगर मैं कहूँ पहले तीन पद का योगफल ज्ञात कीजिए तो आप क्या लिखोगे? तो भैया आप लिखोगे S three equal A one धन ए टू धन ए थ्री। समझ में आया ना? तो इस तरह से बेटा जो एस वन है वो ए वन ही है, मतलब दोनों बराबर हैं। क्लियर? कोई डाउट किसी को तो बताना, नहीं कोई डाउट नहीं ना? चलो ठीक है। तो अब आपके मन से ये आशंका दूर हो गई कि एस वन और ए वन दोनों एक कैसे है। अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं, हमें जो दिया है हम उसी को लेकर के आगे बढ़ेंगे, आप ध्यान देना। भाई पंकज आपका कमेंट आ रहा है, नब्बे आपका भी कमेंट आ रहा है, मोहित, प्रियांशु, प्रिया सिंह, अर्जुन चौहान, लक्ष्य, विनीता, और कौन है, वर्तिका चौहान, सुरेंद्र, मनोज, वर्तिका, ये दूसरी नंबर की वर्तिका है। हाँ हाँ बबली तुम्हारा भी कमेंट आ रहा है। देखो कमेंट के पीछे ना पड़ो यार, आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दो, मैं कमेंट नहीं देखूंगा, अच्छे से पढ़ो, नहीं समझ में आएगा क्लास खत्म होगी तो बता देना। ये क्लास डेली सुबह होती है, सुबह कितना बजे से पता है आपको? ये क्लास डेली सुबह होती है, सुबह पाँच बजे से। आपको सुबह पाँच बजे वीडियो मिल जाता है। आ, यहाँ पर थोड़ा सा जो टाइम लिखा गया था वो इंग्लिश की क्लास का टाइम है, इसलिए आपको हो सकता है थोड़ा सा अलग टाइम दिख रहा हो अभी तक स्क्रीन पे। चलो तो अब हम इसके सोल्यूशन पे चलते हैं। देखिए हमें दिया है, हिंदी मीडियम वाले लिख लो दिया है, इंग्लिश वाले लिख लो गिवन। तो बेटा यस एन इक्वल दिया है कि फोर एन माइनस एन का स्क्वायर है, ये दिया है। अब ध्यान देना यहाँ पर एन बराबर एक रखिए, एन बराबर एक रखने पर देखना क्या क्या होता है। जब एन बराबर एक रखेंगे बेटा तो एस वन बराबर four into one minus one का स्क्वायर, यानी ये फोर माइनस वन कहने का मतलब कि जो एस वन आएगा बच्चा वो तीन आएगा। क्या आएगा? एस वन तीन आएगा। तो हम कह सकते हैं कि अगर एस वन तीन है इसका मतलब ए वन भी तीन है, यानी पहला पद तीन है। ठीक है, अभी इसको फिलहाल साइड में रख लो, अभी इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे। ये ए वन है, यानी हमें इतना मिल गया, बहुत ही पुख्ता सबूत मिले हैं। ठीक है, इसी तरह से हम यहाँ ऐसे समझते जाओ, एस टू निकालेंगे एन बराबर दो रखने पर, समझना हमें क्या निकालना है, हमें तो दसवां पद निकालना है कह रहा था क्वेश्चन। एक बार फिर से देखो स्क्रीन पे नीचे दिख रहा है, हमें दसवां पद निकालना है, यनवां पद निकालना है, प्रथम दो पदों का योग भी निकालना है, पहला पद भी निकालना है। तो पहला पद तो आ गया, प्रथम दो पदों का योग तब निकलेगा जब हमें दोनों पद मालूम होंगे तब। तो दो रख के देखो, दो रखेंगे भैया इसमें, देखो ध्यान देना, फोर इंटू टू और माइनस टू का स्क्वायर। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान देने वाली बात है, वो क्या है पता है आपको? वो ध्यान देने वाली बात ये है कि पहले तो आप सूत्र लिखो तो मैं आपको समझाता हूँ। पहले आप सूत्र लिखो, ये सब बाद में रखना, ध्यान दो पहले। अगर हम इस फार्मूले पे बात करें, या सी एन बराबर फोर एन माइनस एन का स्क्वायर, ये दिया है फिलहाल फार्मूला, समझो कुछ भी समझो। तो देखो बच्चा, यहाँ से एक चीज़ आप समझते चलो कि अगर हम टू निकालेंगे, टू जैसे यस टू अगर मैं बोलूँ, ध्यान देना, तो यहाँ पर जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ तो टू हो जाएगा। आप कहोगे अभी तो यही रखे थे मिटा दिए काहे लिए, बता रहा हूँ। यस टू अगर हम निकालें, जैसे अभी मैंने स्टार्टिंग में चर्चा किया था, आपने देखा होगा, तो भैया यस टू की जगह पे बेटा हम ऐसा लिख सकता हूँ कि नहीं, ए वन धन ए टू, बताना नहीं लिख सकता हूँ तो बता देना, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ भाई? अगर दो पदों का योगफल निकालेंगे, प्रथम दो पदों का योगफल, तो पहला दूसरा पद जोड़ के कर सकते हैं ना। और हमें पहला पद का मान तीन दिया है तो ये रख देंगे, ये घटाएंगे चार आएगा। यहाँ से आपका आ, क्या समझ में आ रहा है? मैं इसको हटा देता हूँ क्वेश्चन, स्क्रीन पे क्वेश्चन आता है फिर चला जाता है, आप ध्यान देना। ये तीन इधर जाएगा बेटा तो माइनस में हो जाएगा, तो आपका ए टू बराबर वन आएगा। अब ध्यान देना, पहला पद हमें मिल गया, दूसरा पद मिल गया, तीसरा पद हम अपने आराम से, अपने से मतलब प्यार से निकाल सकते हैं, इसमें किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। कैसे, ध्यान दीजिए, इसे लिख लीजिए इतना, पहले इतना करेंगे जो मैं बताया था स्टार्टिंग में समझाया था, उसको करने के बाद इतना करेंगे, फिर इतना करेंगे, फिर नीचे आप लिखेंगे अतः अतः श्रेणी बराबर, श्रेणी क्या बन रही है भैया? देखो पहला पद तीन आया बाबू, हाँ, उसके बाद अगला पद वन आया है। आप यहाँ से ध्यान दो, अगर श्रेणी बन रही थी दो दो घट रहा है, तो अगर तीन से दो घटाया तो वन आया, वन से दो घटाओगे बेटा तो माइनस वन आएगा, घटा के देख लो, वन से अगर दो घटाओगे ऐसे तो माइनस वन आएगा, और माइनस वन से जब फिर से माइनस का दो घटाओगे तो ये आ, प्लस हो जाएगा, और कितना घटाना है, दो घटाना, प्लस का दो घटाना, सॉरी क्या करना है, प्लस का दो घटाना है, तो माइनस का तीन आएगा, यानी ये कम होता जा रहा है, ध्यान देना। माइनस का तीन आया, फिर माइनस का पाँच आएगा, ऐसे ऐसे क्या बनेगी, एक सीरीज बन जाएगी। लेकिन हमें करना क्या था, कह रहा था क्वेश्चन एक बार फिर से देखो, इतना करने के बाद क्वेश्चन को बार बार देखते चलिए। फिर से देखिए स्क्रीन पे क्वेश्चन आ गया है, बाकी चीज़ें बाद में देख लेना। क्वेश्चन देखो, कह रहा है यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योगफल फोर एन माइनस एन का स्क्वायर है तो इसका प्रथम पद अर्थात यस वन क्या है, वो मैंने निकाल दिया, देख लो तीन है, ठीक है। आगे कह रहा है कि प्रथम दो पदों का योग ज्ञात कीजिए, बड़े प्यार से कर लो प्रथम दो पदों का योग, ये मिल गया है, हाँ चार हो जाएगा, अभी दिखा देता हूँ। इसी प्रकार कह रहा है कि दसवें और नवें पद का योग ज्ञात कीजिए, चलिए वो भी कर देता हूँ, इमेज में हटा रहा हूँ, समझो। अब लिखो आप लोग, आता है यस टू बराबर इतना कर लो, फिर मैं मिटा रहा हूँ, ध्यान से समझो। पहले ये लिखना यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक लिखना, फिर ये श्रेणी लिखना, और फिर ये जो मैं लिखने चल रहा हूँ इसको लिखना। देखो बेटा, अगर ध्यान से पढ़ोगे तो सब समझ में आएगा, हमारी पूरी जिम्मेदारी है। नहीं पढ़ोगे, नहीं समझोगे तो फिर आप अपने भविष्य के निर्माता खुद ही हो, ठीक है। चलो, आता है यस टू बराबर ए वन धन ए टू, तो बेटा ए वन तीन आया था, ए टू वन आया था, इक्वल फोर आ गया, यानी जो एस टू आया वो क्या आया, चार आ गया। और क्या कह रहा था, कह रहा था कि दसवें पद का योगफल ज्ञात कीजिए, पूछ रहा था ना, हाँ तो चलो वो भी निकाल लेते हैं। इतना हो गया। चलिए देखिए, अगर आप हमारे साथ पढ़ेंगे, साथ साथ में लिखते चलेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। स्क्रीनशॉट ले लिया करिए बस, जैसे स्टेप बाय स्टेप पूरा हो जाए वैसे आप स्क्रीनशॉट ले लो। वैसे तो मैं सब बताता हूँ कि ये कौन सा स्टेप है, ये कौन सा स्टेप है, फिर भी आप लोग करा करो। हाँ चलो, अब ए टेन निकालेंगे बेटा। क्या कह रहा था, इसके दसवें और नवें पद का योगफल ज्ञात कीजिए। तो लिखो, आता है ए टेन इक्वल, आपको पता है ये सूत्र होता है ना भैया, यहाँ फार्मूला देखना, ए एन बराबर a plus n minus one into d. बचपन से ये सूत्र पढ़ते आए हो ना, तो इसी सूत्र पे आप लोग आगे बढ़ोगे। यहाँ पे मैं ये फार्मूले रख देता हूँ सीधा सीधा, पहले a plus n minus one into d, n की जगह पे दस रख देंगे तो ए टेन हो जाएगा। यहाँ पर बेटा ध्यान देना, प्रथम पद जो ए का मान आया था अभी क्या आया था, तीन आया था ना, तीन आया था, रखो। एन का मान दस रख रहे हैं, ठीक है। डी का मान डी का मान दो आया था, आप सबको पता है, वो भी माइनस में दो आया था, क्यों उल्टा जा रहा था तो माइनस में दो आया था ना, है ना भैया, तो माइनस में दो आया था।
तो ये तीन धन ये नौ और दो मल्टीपल करोगे माइनस का अठारह, क्लियर। तो ये माइनस का पंद्रह आ जाएगा। आपको पता है जब ये ब्रैकेट खुलेगा तो माइनस हो जाएगा, तो यानी जो <clears throat> ए टेन है वो पंद्रह आ गया। ये भी तो आपसे पूछा था ना, अब सिर्फ एक बचा है, ध्यान देना सिर्फ एक बचा है बेटा। स्क्रीन पे एक बार क्वेश्चन पे फिर से आ जाओ, क्वेश्चन एक बार फिर से देख लो, कुछ सेकंड में फिर से हटा दूंगा। क्वेश्चन कह रहा था, देखो नीचे लाइन में, इसके इसी प्रकार तीसरे, दसवें और यनवें पद ज्ञात कीजिए। तो तीसरा पद तो मैंने निकाल ही दिया था, अभी तुमने देखा था सीरीज में, पहला पद तीन आया था, दूसरा पद वन आया था, हाँ मतलब दो दो घट रहा है ना, माइनस दो हो रहा है ना। अगला पद क्या आया था भाई, वन आया था, वन से जब माइनस दो घटाओगे तो क्या आएगा, घटा के देख लो, घटा के देख लो, हाँ माइनस वन आया था ना, ठीक है। तो ऐसे आपका दसवां आ गया। अब अगला निकाल लो, अगला। जिनको श्रेणी के बारे में कंफ्यूजन है उन्हें मैं थोड़ा सा और क्लियर कर दूं, इधर ध्यान दो आप लोग। आ, देखो बच्चा, जैसे आप सबको पता है कि अभी मैंने पहला पद निकाला था, वो सबने देखा था, पहला पद तीन आया था, ए वन का मान ना, एस वन ए वन देखे थे ना शुरू में। उसके बाद अगला पद बेटा वन आया था ना। अब इसके अगला पद कैसे निकालेंगे पता है आपको? जो प्रथम पद होता है यानी तीन, उसमें जो सार्वांतर होता है उसको जोड़ दिया जाता है। तो वन से थ्री घटाओगे, जो सार्वांतर निकालोगे आप डी का मान जो शुरू से पढ़ते आए हो, तो बेटा माइनस का दो आएगा। तो इसमें जब माइनस का दो हम जोड़ेंगे तो क्या आएगा आपको पता है? पता है कि नहीं? लेकिन ये सही तरीका नहीं है, हमें वन तो दिया है ना, इसके आगे वाला पद निकालना है, तो हम जो जोड़ेंगे वन में जोड़ेंगे, ठीक है। अब इस तरह से वन माइनस टू होगा माइनस वन, यानी हमारा अगला पद माइनस वन आएगा। इसके अगला पद भी निकालना है तो, लेकिन हमसे तीसरा पद ही पूछा था, स्क्रीन पे देखो लिखा है ना तीसरा पद, तो तीसरा पद माइनस वन। अगला पद भी निकालना है तो माइनस वन में क्या करोगे, माइनस वन में आप अगला जोड़ोगे क्या, माइनस का दो, तो माइनस वन और माइनस दो बराबर माइनस तीन आएगा। तो चौथा पद भी बोलेगा तो चौथा पद माइनस तीन क्या आएगा, चौथा पद माइनस तीन। पांचवा पद बोलेगा, इसमें से फिर माइनस दो आप जोड़ दो, घटता चला जाएगा, ठीक है। चलो अब लास्ट वाला ए एन निकाल लो इसी जगह पे। मैं अभी हट जाता हूँ दो सेकंड, आप स्क्रीनशॉट ले लो, लेना चाहो। चलो इसका फट से हो गया, चलो ठीक है। अब देखो इसमें हम ए एन का मान निकाल देंगे। थोड़ा सा आपको समझाने में हमें पता है कि थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा छोटा नहीं है और इम्पॉर्टेंट भी है। इस बात को भी आपके दिमाग में ख्याल रहना चाहिए कि क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट है और थोड़ा सा अरझाया हुआ क्वेश्चन है। हम्म चलो अब क्या करना है,
अब इसमें कह रहा था इसी प्रकार यनवें पद ज्ञात कीजिए, यनवें पद आपको निकालना है। ध्यान देना, क्वेश्चन देख लो ध्यान से फिर से। चलो लिखो, यनवें पद निकालो, A n equal a plus n minus one into d. तो हमें ए एन का मान देखो बेटा दिया था क्या? नहीं, ए एन का मान हमें नहीं दिया था। मैं क्वेश्चन हटा देता हूँ स्क्रीन से, डिस्टर्ब कर रहा है। ए एन का मान हमें नहीं दिया था, हमें यही निकालना है। ए का मान तीन आया था, एन का मान एन का मान आपको पता है कि दिया है क्या? नहीं दिया। हमें एनवा पद ही तो निकालना है, एन का मान हमें कहीं नहीं दिया यहाँ पर। डी का मान दिया था माइनस का दो, इतने में कोई डाउट नहीं। तो तीन प्लस इसका गुणा करोगे इसमें तो माइनस का दो एन आएगा। हम्म कोई किसी को संदेह है तो बता दो। इसमें मल्टीपल करोगे माइनस का दो एन आएगा और ये प्लस का दो आएगा, ब्रैकेट खुलेगा तो ये पाँच हो जाएगा बेटा, और माइनस का दो एन, यानी ए एन का जो मान है वो फाइव माइनस टू एन आएगा। इसमें किसी को कोई संदेह है तो बता दीजिए। फिलहाल ये वीडियो यहीं पर एंड हो जाएगा, आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अगर आपके मन में कोई डाउट बच रहा है तो आप बताइए, अगर आप कहें तो हम अगला क्वेश्चन भी बता दें, लेकिन आप लोग ज़्यादा बड़ी क्लास देखते नहीं हो, ठीक है। तो फिलहाल आप इस क्लास को देखो और शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा। क्लास का टाइम सुबह पाँच बजे, अगर ये बच्चे हज़ारों में आ जाए ना तो देखो मैं दो घंटे पढ़ा दूँ, लेकिन बच्चे आप लोग नहीं लाते हो। क्लियर? मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you. Class को लाइक और शेयर करके जाना बाबू, जिससे अगली क्लास टाइम से मिले। हाँ,
गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं राजकुमार आपकी हाई स्कूल की मैथमेटिक्स के साथ। छात्रों, जैसा कि आपको पता है बोर्ड के अभ्यर्थी बहुत तेज़ी के साथ तैयारी कर रहे हैं ज़ोरों शोरों से। तो आपका जो पांचवा चैप्टर है जिसका नाम है एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यानी कि समांतर श्रेणी, ये चैप्टर चल रहा था जो कि आज एंड हो गया है। इसमें के कुछ क्वेश्चन बचे एक आध दो। पिछली क्लास में मैंने अठारह क्वेश्चन तक करवा दिए थे, अठारह नंबर तक, लेकिन उसमें से मैंने बारह, तेरह, चौदह होमवर्क छोड़ा था, जिसमें से कुछ बच्चों की आपत्ति है कि सर क्वेश्चन नंबर आप बारह बता दीजिए और चौदह बता दीजिए, तेरह तो मान लीजिए कर लेंगे। तो ठीक है, मैं बच्चों की मांग को देखते हुए क्वेश्चन नंबर बारह और चौदह करवा देता हूं, आप इसे ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह और चौदह, ठीक है, पाँच दशमलव तीन ऊपर देखो आप दिख रहा है क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे भी आ गया है। क्वेश्चन कहता है बच्चा कि ऐसे प्रथम चालीस ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाज्य हैं। भैया पूर्णांक तो आप जान ही रहे हो, मैं पढ़ाया हूँ बेसिक। छः से विभाज्य है मतलब ऐसे प्रथम धन पूर्णांक का योग बताना है, लेकिन वो कितने, चालीस, एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, चालीस, जो छः से विभाज्य हैं। ठीक है, सीधी सी बात है, आप लिख लो इधर, यहाँ पे हल लिखिए, आप लिखिए, क्या लिखेंगे, आ, प्रथम चालीस धन पूर्णांक जो छः से विभाज्य हैं,
प्रथम चालीस धन पूर्णांक जो छः से विभाज्य है, छः से विभाज्य है, समझना, ऐसे डैश कर दीजिए। देखिए पहला पूर्णांक हो जाएगा जो छः से विभाज्य है वो छः हो जाएगा, दूसरा बारह हो जाएगा, तीसरा अठारह हो जाएगा, फिर चौबीस, ऐसे डॉट डॉट डॉट। कितने करने हैं भैया? हमें चालीस निकालने हैं। ये छः से सभी विभाज्य हैं, जितना मैंने लिखा, मतलब एक प्रकार से आपको सिक्स का टेबल लिख देना है। हमें इन सब का क्या करना है? योग ज्ञात करना है। कितने तक? चालीस तक। आप सोचो अगर छः दहमा आप यहाँ पर साठ भी कर दोगे तब भी दस ही निकला, हमें चालीस का निकालना है, तो ये हम इतना कर देंगे, ठीक है। अब आपका ये एक सीरीज बन जा रहा है, देखो इसमें सर्वांतर छः आ रहा है ना, तो यहाँ पे आप लिखोगे ए बराबर छः, डी बराबर छः, भाई सीधी सी बात है डी भी इसमें छः है। एन बराबर कितना हो जाएगा, जरा ध्यान देना, तो प्यारे साथियों एन बराबर चालीस हो जाएगा, क्योंकि हमें चालीस धन पूर्णांकों का जो है वो योग निकालना है, तो पदों की संख्या कितनी होगी? चालीस। इतना हमें पता हो गया। हमें योग निकालना है, तो भाई सीधी सी बात है, एक सूत्र होता है सिंपल वाला, इसी को रख दो। ये एस एन बराबर होता है ना एन अपान टू और ए प्लस एल, यानी जब हमें अंतिम पद दिया गया हो यहाँ से हम इसे कर सकते हैं। अंतिम पद हमें दिया है क्या? नहीं दिया है। हमें ये दिया है कि कुल चालीस पद हैं, लेकिन अंतिम पद नहीं दिया है। तो इसका एक और भी सूत्र होता है, वो ध्यान देना, मैं यहाँ साइड में लिख देता हूँ साथियों। एक सूत्र होता है इसका योग वाला, ये होता है, आप लोगों को अच्छे से पता है ना, ये पता है ना बच्चा, ये फार्मूला मैं कई बार पढ़ाया हूँ, आप लोगों को अच्छे से मालूम है। तो ये फार्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं, because हमें ए का मान पता है, एन का मान पता है, डी का मान पता है, हमारा एस एन आ जाएगा, है ना। चलिए इस फार्मूले में हम रख देते हैं। ये क्वेश्चन मैं स्क्रीन से हटा देता हूँ, इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए, आप स्क्रीन शॉट ले लीजिए। तो ये फार्मूला नहीं लगेगा इसमें, क्योंकि ये इसके अकॉर्डिंग सूटेबल नहीं है, ठीक है। उसी में मान रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, और जहाँ लिखा है वहीं रख दीजिए। एन का मान चालीस दिया है तो ये चालीस हो जाएगा, यहाँ पर भी ये चालीस बटा दो, ध्यान देना टू इंटू ए, ए का मान छः, एन का मान चालीस माइनस वन इंटू छः, इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये बीस हो गया, समझना, ये बारह हो गया, और ये प्लस इसमें से घटाओगे उनतालीस आएगा। उनतालीस में आप गुणा कर दो भैया, किसका, उनतालीस में छः का गुणा कर दो तो छः नवाई चौवन हासिल पाँच, और छः त्रिक अट्ठारह पाँच, अठारह दो बीस तीन तेईस,
दो सौ चौंतीस। देखो सही है ना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। दो सौ चौंतीस में आप इसे जोड़ोगे तो भैया दो सौ चौंतीस दस चौवालीस दो छियालीस दो सौ छियालीस, आप बीस का गुणा कर लीजिए तो आपका यस फोर्टी आ गया। चालीस पदों का जो योगफल है वो आपका आ गया, गुणा कर लीजिए। जीरो आप उतार लीजिए, दो छंग बारह हासिल एक, दो चौक आठ एक नौ, दो एक कम दो, यानी उनतीस सौ बीस आपका क्या आ गया, चालीस पदों का योगफल आ गया। लेकिन गलत लग रहा है मुझे, ये ये गलत लग रहा है। कैसे, एक बार फिर से देखिए। जीरो तो उतार लिया, ठीक है, दो का गुणा करा, दो छंग बारह, दो हासिल एक, दो चौका आठ एक नौ, और दो दूना ये चार होगा, सॉरी हाँ ये कितना होगा फोर। तभी तो मैंने सोचा कि चालीस पदों का योग इतना कम कैसे आ। देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई डाउट है तो बताइए, जल्दी करिए। आ, मैं सामने से हट जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, चलो ठीक है, क्लियर, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, चलो हो गया। सोल्यूशन तो दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, इधर साइड मैंने कुछ तो लिखा थोड़ी ज़्यादा, ये देख लो, इधर तो मैंने श्रेणी लिखा था बस। आगे चलें, इसको मिटाएं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भाई दिखाओ स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, ध्यान दीजिए, मैंने टाइम दिया आपको बहुत लिखने के लिए। थर्टीन नंबर देखिए, तेरह नंबर क्या कह रहा है, आप पढ़ो ध्यान से, नीचे स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है। अब मुझे ये बताओ, ये बिल्कुल इसी तरह से है कि नहीं, सेम टू सेम है ना, इसमें कोई अंतर नहीं है ना भैया। जहाँ इसमें चालीस निकालना था बाबू, वहीं इसमें आ, कह रहा कि आठ के प्रथम पंद्रह, भाई इसमें प्रथम चालीस कह रहा था, उसमें प्रथम पंद्रह का कह रहा है। तो आप श्रेणी बना लो, आठ सोलह चौबीस बत्तीस, ऐसे क्या बन जाएगा, एक सीरीज बन जाएगा। और फटाफट उसमें सारे मान ला ला के पटक दो, हो गया। तो ये तो मुझे नहीं लगता बताने लायक है, जैसे इसमें सीरीज बना था वैसे इसमें बन जाएगा। आप लोग कर लोगे ना, बोलो भैया कर लोगे ना। चलो अगला next question fourteen number screen पे देखिए, नीचे दिख रहा है, क्वेश्चन पढ़िए। कह रहा है कि जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। शून्य से लेकर पचास तक की कितनी विषम संख्याएं होंगी, इन सब का हिसाब पहले मुझे बताओ। चलो जीरो से पचास के बीच की, तो यहाँ पर हल में आप लिखो सबसे पहले जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याएं के बीच की विषम संख्याएं लिखो। जीरो के बाद एक आता जो कि विषम है, तीन विषम है, पाँच सात डॉट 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 डॉट। आप ये देखो कि हमें पचास के पहले ही लेना है तो उनचास होगा। भाई सीधी सी बात है, जीरो और पचास के बीच का निकालना है तो जीरो के बाद वन आता है, पचास के पहले उनचास आता है, उनचास भी विषम है, वन भी विषम है, तो ये आपका सीरीज बन गई, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
अब देखना बच्चा, समझना, यहाँ से हम क्या क्या निकालेंगे बाबू, थोड़ा समझना। यहाँ से हम ए का मान निकालेंगे, वन आ गया। अब डी का मान निकाल के देखो, सब में से घटाओगे दो आएगा। लास्ट वाला जो है वो पद भी दिया है, कुल टोटल कितने पद होंगे आप ये बताओ भाई। आधी संख्या सम होती है, आधी भी सम होती है, तो टोटल तो पच्चीस पद होंगे मुझे जहाँ तक पता है। कितने होंगे? पच्चीस होंगे ना। और आपको अंतिम पद दिया है, अंतिम पद मतलब आपको ए एन दिया है फोर्टी नाइन। हमें लग रहा है कि इसमें लगभग बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, बस अब आपको सूत्र में रख देना है, ठीक है। सूत्र में रख दोगे ना। चलो फटाफट किताब खोले हो सभी, चलो फार्मूला लगाओ फटाफट। कौन सा? अरे भाई ए एन बराबर a plus n minus one into d, सूत्र लगा लो, यहाँ से एन का मान आ गया। पूछा क्या था? विषम संख्याओं का योग ना। पहले तो आप एन निकाल लो कि कुल पदों की संख्या है कितनी। वैसे कुल पदों की संख्या तो पच्चीस है, लेकिन मैं निकालने का तरीका बता देता हूँ जो लॉजिक तरीका है, बाकी तो सोच के हर जगह नहीं हो पाएगा ना। देखो अगर आप दस तक की संख्या लेते हो, यहाँ पे एक चीज़ समझ लो, मैं समझा रहा हूँ। देखो बेटा, अगर दस तक लेते हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ एक चीज़ समझना, दस तक में जो विषम संख्या कितनी होती पता है तुम्हें? एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्या विषम है, पाँच सम है। तो उसी तरह से जो पचास तक का अगर लेंगे तो उसमें पच्चीस संख्या सम होगी, पच्चीस विषम होगी। तो यहाँ पर जो एन का मान है बेटा वो पच्चीस आएगा। लेकिन ये छोटा क्वेश्चन है, हम लोग का दिमाग काम कर रहा है तो हम एन का मान तो निकाल ले रहे हैं, लेकिन अगर यही क्वेश्चन बड़ा आ गया लाखों में हज़ारों में तो नहीं कर पाओगे। हाँ, तो इस तरह से मैं आपको दोनों तरीका बता दूंगा, ठीक है। यहाँ से मैं आपको एन निकालने का तरीका बता रहा हूँ, सूत्र लिख लीजिए एन निकालने का तरीका, ए एन बराबर a plus n minus one into d, जो कि सूत्र के माध्यम से होगा, बाकी डायरेक्टली तो मैं आपको निकाल के दिखा सकता हूँ, कोई बात नहीं। चलो ए एन का मान फोर्टी नाइन दिया है, ए का मान वन दिया है, एन का मान हमें निकालना है इंटू डी, डी का मान दो दिया है, तो फोर्टी नाइन ये वन इधर आ जाएगा, ठीक है, इक्वल एन माइनस वन। आप इनका मल्टीपल कर लो भैया, दो का तो ये दो एन माइनस दो, ये अड़तालीस हो गया, और दो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा इक्वल टू एन, तो ये पचास हो जाएगा। और नीचे नहीं दिख रहा, मैं क्वेश्चन हटा देता हूँ, आप घबराया ना करो, बिल्कुल भी, बिल्कुल घबराया ना करो। ये दो इधर आएगा भाग में हो जाएगा इक्वल एन, आपको पता है ये कट जाएगा बेटा, पच्चीस आएगा, यानी हम यहाँ पे लिख सकते हैं चुपके से एन बराबर पच्चीस। एन का मान कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ऑल is well ना। चलिए ये एन का मान हो गया। अब मैं इसे मिटा दूं अगर आप लोग कहो तो, नहीं कहो तो चलो ऐसे इसी में मान निकाल लो। वैसे तो ये मान तुम डायरेक्ट भी एन का रख सकते थे, पच्चीस आता जैसे मैं बताया था, लेकिन ये तरीका भी लगा देना, एग्जामिनर और खुश हो जाएगा।
चलिए, कह रहा था कि इन सभी का क्या करना है, योगफल ज्ञात करना है। योगफल वाला सूत्र लगा लो, अंतिम पद दिया है तो अंतिम पद वाला जो होता है ये एस एन बराबर होता नहीं है N upon two A plus L, ठीक है, अच्छा लग रहा है। एन का मान पच्चीस आया बटा दो, ए का मान वन प्लस एल का मान उनचास, ठीक है, सुंदर है। पच्चीस बटा दो, ये पचास, दो से काट दो बेटा, पच्चीस आ गया, पच्चीस का पच्चीस में पूरा कर लिया, छः सौ पच्चीस आ गया, यानी यस, और टोटल पद पच्चीस है तो पच्चीस, यस ट्वेंटी फाइव का मान छः सौ पच्चीस आ गया। ये हो गया ना आपका आंसर। आप लीजिए फटाफट लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब की बार मैंने जुगाड़ से लिखा, अब की बार मैंने देखो अपने को खड़ा होने की जगह छोड़ा है ना, ये भी फोटो आनी चाहिए। चलो जल्दी करो, हो गया। तो ये आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से फोर्टीन तक हो गए। इसके अगली क्लास में मैंने कुछ होमवर्क छोड़ा है, उसके अलावा मैंने सिक्सटीन बताया है आपको, एटीन बताया है, जो बीच में छोड़ रहे हैं उसे खुद से कोशिश करिए, एग्जाम में मेहनत करिए, तभी कुछ होने वाला है। और सुबह के टाइम ठंडी शुरू हो गई, स्वेटर वगैरह पहनना शुरू कर दीजिए। हाँ, लाज शर्म के मारा अंदर में ठुठुरिए नहीं, क्योंकि सुबह सुबह जब पाँच बजे क्लास होती है ठंडी लगती है। हमें भी बहुत लोग सवाल करते हैं, मज़ा लेते हैं, क्या ठंडी लग रही है? हाँ मुझे लग रही, मुझे लग रही, मैं पहना हूँ, तुम्हें क्या दर्द हो रही, तुम भी पहन लो। ठीक है, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। बहुत बहुत thank you. तो बच्चों डेली टाइम याद रखिए सुबह पाँच बजे, और क्लास को पूरा देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री सब पढ़ाया जाता है, लेकिन अगर आप लोग शेयर नहीं करते हो तो अंदर से बहुत तकलीफ होती है। ठीक है, तो क्लास को शेयर करिए, मेरे पीछे कुछ नहीं छुपा है, जो लिखा हूँ मैं सब सामने दिख रहा है, कुछ छुपा नहीं है। चलिए thank you. Exercise आपका फाइव पॉइंट थ्री है। जैसे कि आपको मालूम है कि इस समय समांतर श्रेणी चल रहा है और आज आपकी लास्ट क्लास होनी थी, लेकिन बच्चों ने बहुत सारे रिवीजन क्वेश्चन करवाने को बोले हैं, इस वजह से हो सकता है कि आज ना ख़त्म हो, नहीं तो आज आपका ये समांतर श्रेणी ख़त्म हो जा रहा है। एक बात मैं आपको और बता दूं, चैप्टर छः और सात पहले ही पढ़ा दिया मैंने, आ, उसका भी फ़िलहाल, लेकिन हम आपको रिवीजन करवा देंगे, बाकी तो मैं पढ़ा चुका हूँ। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, exercise five point three question number sixteen, सोलह नंबर। किसी को कोई अगर बात कहनी है तो आप कमेंट करिए। यहाँ याद रखिए ये एक्सरसाइज पाँच दशमलव तीन है, ठीक है, class tenth maths, वैसे तो ये N C E R T maths है। तो शिव कुमार जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पूनम जी जुड़ चुकी हैं, धीरज कुमार जुड़े हुए हैं और प्रभाकर कुमार और रोशन यादव, सभी का बहुत बहुत welcome बच्चे। चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं।
कह रहा है कि किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ रुपये की राशि रखी गई है। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ो। किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ रुपये की राशि रखी गई है। कह रहा है कि यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले पुरस्कार से बीस रुपये कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इसमें ये नहीं पता कि पुरस्कार की राशि कितना रुपया रखी गई है। टोटल तो रखी गई है बता रहा है, लेकिन एक पुरस्कार का अमाउंट कितना है ये नहीं पता है। तो क्या करेंगे हम इसमें? हमें ये तो पता होना चाहिए कि आखिर पहला पुरस्कार कितने रुपए का है, दूसरा कितने का है, तीसरा कितने का है, तभी तो कुछ होगा। तो हम क्या करेंगे बच्चों, मानेंगे, माना पहला पुरस्कार राशि, फिर दूसरा पुरस्कार राशि, ऐसे ऐसे हम लोग मानते चलेंगे, ठीक है। तो आप लोग लिखिए। प्रश्न को मैं थोड़ा छोटा कर दूंगा साइड में करके, आप लोगों को मैं लिखवाऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आप ये नीचे देखिए, छोटा मैंने कर दिया है। चलिए हल करते हैं। यहाँ साइड में हम लिखेंगे माना पहला पुरस्कार राशि, पहला पुरस्कार राशि बराबर, भाई कुछ तो मानेंगे ना, यक्स रुपए। अब ध्यान देना प्रश्न में क्या कह रहा है बेटा, स्क्रीन पे नीचे क्वेश्चन दिख रहा है, मैंने छोटा कर दिया है फिर भी दिख रहा है। कह रहा है कि प्रत्येक जो पुरस्कार राशि है वो अपने से ठीक पहले पुरस्कार राशि से बीस रुपए कम है। मतलब समझना क्या कह रहा है, मतलब पहला जो पुरस्कार राशि है अगर वो चालीस है तो दूसरा क्या है, सिर्फ बीस है, क्योंकि उससे बीस कम है। और जब अगला अगर बीस है तो अगला क्या है, तो, तो जीरो हो जाएगा। लेकिन इतना छोटा पुरस्कार राशि नहीं रखा गया होगा, चालीस रुपया थोड़ी रखा जाएगा। हाँ चलो देखो, पहला पुरस्कार राशि एक्स रुपए, माना दूसरा पुरस्कार राशि बराबर यक्स माइनस बीस रुपए। समझना, पहला पुरस्कार राशि मैंने यक्स माना तो दूसरा एक्स माइनस बीस रुपए होगा। फिर तीसरा क्या होगा भैया, तीसरा यक्स माइनस चालीस रुपए होगा। क्यों? क्योंकि यक्स माइनस बीस से आप बीस और कम कर दोगे, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। Ravi Ranjan, Ashish Chaudhary good morning, Jayaprakash Harijan, सभी को गुड मॉर्निंग। कमेंट पे ध्यान नहीं, पढ़ाई पे ध्यान दो बच्चा, ठीक है।
तो इस तरह से आपके तीन पुरस्कार राशि हो गए, सात पुरस्कार राशि की बात की गई थी। आप ऐसे चौथा मान लो, पांचवा मान लो, ऐसे सब मान सकते हो तुम, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। नीचे लिखोगे अतः श्रेणी बराबर, भाई एक श्रेणी बन जा रही ना अब ये, x x minus twenty, x minus forty, ऐसे x minus sixty, x minus eighty, ऐसे ही एक श्रेणी बन जाएगी सात पुरस्कार राशि की, जो कि एक दूसरे से क्या होंगे, एक दूसरे से बीस कम होंगे। लेकिन अब इससे तो काम नहीं चलने वाला कि ये श्रेणी बन गई तो इससे कुछ होने वाला है। हम इनमें से जब तक यक्स के मान नहीं प्राप्त करेंगे तब तक हमें ये नहीं पता चलेगा कि वो पुरस्कार राशि कितना रुपए थी, ठीक है। तो चलिए फिर वो भी करने का जुगाड़ लगा लेते हैं। यहाँ पर देखो क्या क्या दिया है भैया, अगर ये श्रेणी है तो यहाँ पर a बराबर यक्स हो गया, क्योंकि पहला पद a है। d का मान निकाल लो बाबू, दूसरे पद से पहला पद घटाते हैं, तीसरे से दूसरा घटाते हैं, चौथे से तीसरा घटाते हैं, d का मान आता है, घटा के देख लो। वैसे ये श्रेणी है तो d का मान तो आएगा ही। X minus twenty minus x, मतलब मैंने क्या किया, दूसरा पद से पहला पद घटाया। अब ब्रैकेट खोलोगे, आप सबको पता है कि यक्स से यक्स हट जाएगा, कट जाएगा, घट जाएगा, तो d का मान माइनस ट्वेंटी आएगा। यानी a का मान आ गया बच्चा, d का मान आ गया बाबू। बहुत ध्यान से समझना। आशीष जी ये क्लास सुबह पाँच बजे लाइव होती है, आप लोग सुबह उठ जाया करो सो करके। बाकी आप चाहे जब देखो दिन में क्लास पड़ी रहती है, लेकिन सुबह पाँच बजे लाइव होती है। आज थोड़ा देर हुआ है, सो सॉरी, आज थोड़ा लेट हुआ है। ये हो गया। देखो इसमें सात पुरस्कार राशि देने की बात कही है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। तो बच्चा जो पदों की संख्या कितनी है भाई, सीधी सी बात है सात है, क्योंकि सात है पुरस्कार राशि के बारे में बात हो रही है। तो यानी यहाँ पर हमें यन का मान भी दिया है, यन बराबर कितना दिया है, सात। जो जो दिया मैंने लिख लिया। अब ध्यान देना, अब क्या करेंगे हम, एक बार फिर से प्रश्न को देखेंगे। इतना देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, लेना चाहो मैं क्वेश्चन फिर से दिखाऊंगा। हो गया। अब क्वेश्चन एक बार फिर से देखो स्क्रीन पे, बड़ा बड़ा देखो भाई, बड़ा बड़ा देखो, फिर से देखो। कह रहा किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात पुरस्कार राशि सात नगद पुरस्कार राशि देने के लिए सात सौ रुपये की राशि रखी गई है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले पुरस्कार से बीस रुपये कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए। भैया टोटल राशि सात सौ रुपये है, टोटल मतलब सम दिया है टोटल सभी का, यानी हम क्या करेंगे, इस श्रेणी का योगफल निकालेंगे क्योंकि हमें जो पुरस्कार राशि है उसका सम दिया है, उसका योग दिया है सात सौ। ठीक है, तो आप लोग क्वेश्चन अब नीचे देखिए, मैं छोटा कर देता हूँ और चलो फटाफट आ जाओ, इसको मिटा रहा हूँ। हाँ समझो, किसी को कोई डाउट है तो बता दो, फिर समझ में आ रहा ना, इतना हो गया। चलिए अब हम योग निकाल लेंगे बेटा। पहले मैंने जहाँ तक लिखा था वहाँ तक लिख लेना, लिखने के बाद फिर ये ऊपर वाला लिखना। अगर सिस्टम से पढ़ोगे जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ तो पूरी गारंटी है आप पूरे पूरे पूर्णांक हासिल करोगे। हंड्रेड में हंड्रेड नंबर मैथमेटिक्स में मिलता है बोर्ड एग्जाम में, लेकिन सिस्टम से लिखोगे तब, सिर्फ उत्तर देने से परीक्षा में पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। योगफल का दो सूत्र होता है, S N equal N upon two और ये आपका एक two A plus N minus one into D, ये होता है ना, और एक होता है ए प्लस एल जिसमें अंतिम पद दिया होता है। इसमें हमें अंतिम पद तो पता नहीं है, इसलिए हम उस फार्मूले को नहीं लगाएंगे, इस सम वाले को लगाएंगे। ये आपका श्रेणी का योगफल का सूत्र है। आर के स्टूडियो आ रहा समझ में, सारे मान इसमें ला के रख दो। तो यस सेवन हो जाएगा बेटा, ये S seven equal seven upon two और टू इंटू ए का मान यक्स दिया था, एन का मान seven minus one into D का मान माइनस ट्वेंटी दिया था। एक बात ध्यान देना, मैंने यहाँ पर जो नहीं लिखा था बेटा, यस सेवन का मान सात सौ दिया है। क्यों भैया दिया था कि ना दिया था ना, क्योंकि कह रहा था कि टोटल सभी पुरस्कार राशि का जो योग है सात सौ रुपये है, तो ये सात सौ दिया था, तो ये हम सात सौ रख देंगे, कल सात बटे दो। समझते चलना, ये टू एक्स ये घटेगा छः आएगा, छः का बीस में गुणा करोगे बच्चा माइनस बीस में तो माइनस एक सौ बीस आएगा। समझते चलना, इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। इतना क्लियर है? चलिए, ये मैं अभी तक आपको दिखा रहा था नीचे, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। आपका काम हो गया इसलिए मैं मिटा दिया। हमारे जितने भी साथी जुड़े हैं वो क्लास को बाबू लाइक शेयर जरूर करना, ठीक है। लाइक शेयर करते हो ना, बड़ा मोटिवेशन मिलता है। चलो, ये seven hundred seven upon two, इसमें अंदर में गुणा कर लो तो ये दो एक्स, भाई इसका गुणा कर लिया, कोष्टक खोलेंगे बीच में माइनस है, ठीक है, सात बटा दो का गुणा बीस में भी करेंगे, एक सौ बीस, ठीक है, ये दो से दो कट गया, ये दो से कट गया, ये साठ आ गया। तो समझते चलना, ये सात का यक्स में गुणा होगा भैया सात एक्स माइनस सात का छः में गुणा होगा चार सौ बीस। नरेश विश्वकर्मा टी सीरीज, ठीक है बेटा, बहुत अच्छा। तो ये सात सौ ऐसे रहेगा, ये माइनस का चार सौ बीस इधर आएगा तो ये प्लस का चार सौ बीस करेगा, और ये सात एक्स। अब मैं वहाँ साइड में हल कर देता हूँ, यहाँ पे देखो दिख रहा है क्लियर, ये दोनों जुड़ जाएगा बच्चा। ग्यारह सौ बीस बराबर सात एक्स, तो ग्यारह सौ बीस ये काट दोगे, सात एकम सात, सात छंग बयालीस जीरो, यानी यक्स का मान कितना आ गया एक सौ साठ। इसमें किसी को कोई समस्या? क्वेश्चन नीचे दिख रहा है, थोड़ा इंटरनेट डिसमिस हो रहा था, डिस्कनेक्ट हो रहा था। सोनू चौरसिया समझ में आ रहा है? प्रिया सिंह समझ में आ रहा है? मंजीत कुमार, अर्पित, प्रियांशु, सभी को समझ में आ रहा है? चलो, तो यक्स का मान साठ रुपये आ गया, इतना आप लिख लिए होंगे, मैं मिटा रहा हूँ। देखो भैया स्टेप बाय स्टेप लिखते चलो बाबू, तभी मजा आएगा, नहीं तो ऐसे मजा नहीं आता है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप लिखते चलोगे तभी समझ में आएगा। जो बच्चा देर में जुड़ा होगा उसे कम समझ में आ रहा होगा, क्योंकि शुरू से नहीं पढ़ा वो। पाँच बजे मैं शुरू कर देता हूँ क्लास। अब आप लिखोगे अतः पहली पुरस्कार राशि यक्स बराबर एक सौ साठ रुपया। पहली पुरस्कार राशि कितना है? एक सौ साठ रुपये। दूसरी पुरस्कार राशि कितना हो जाएगी? दूसरी पुरस्कार राशि कितना थी? X minus twenty रुपया थी ना बच्चा, तो दूसरी पुरस्कार राशि लिख लो, x minus twenty थी तो दूसरी भी निकाल लो, रोका किसने है। X का मान एक सौ साठ माइनस ट्वेंटी बराबर एक सौ चालीस रुपया। तीसरी कितना होगा? रिंकू पंचाल आप बताओ, तीसरी पुरस्कार राशि कितने होगी? ये रुपया लिखा हूँ, थोड़ा अच्छा सा लिख लो। आप मुझे बताओ तीसरी पुरस्कार राशि कितना होगा बेटा?
जल्दी बताओ। तीसरी पुरस्कार राशि, पुरस्कार राशि यक्स माइनस चालीस था ना, अभी सीरीज बनी थी, देखे थे ना तुम लोग शुरू में। तो बेटा ये हो जाएगा यक्स का मान एक सौ साठ माइनस चालीस एक सौ बीस रुपया। इसी तरह से चौथी पुरस्कार राशि यक्स माइनस साठ यानी एक सौ साठ माइनस साठ बराबर सौ रुपया। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि कितनी निकालना है, हाँ सब क्लियर है बेटा। चलो सात निकालना है, सात सात निकालना है। पांचवी पुरस्कार राशि यक्स माइनस अस्सी बराबर एक सौ साठ माइनस अस्सी बराबर अस्सी रुपया। ठीक है। नागेश विश्वकर्मा, अर्पित गेमर, देखो बेटा जो देर में आया उसे ना समझ में आएगा, आप एक बार रिवाइज कर लेना अभी, ठीक है, एक बार रिवाइज कर लेना अभी। इसी तरह से छठी पुरस्कार राशि यक्स माइनस सौ, नहीं यार कुछ मिस्टेक मार रहा है का ये, नहीं सही है, तो एक सौ साठ माइनस सौ बराबर साठ रुपया। सातवीं, भाई हमें सात निकालना था ना, पुरस्कार राशि यक्स माइनस एक सौ बीस बराबर एक सौ साठ माइनस एक सौ बीस बराबर चालीस रुपया। यानी जो सातवीं पुरस्कार राशि पाया वो सबसे कम पाया, ठीक है। देखो जो लेट में आया था टेंशन मत लेना, मैं सामने से हट जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो।
हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। तो बच्चों आपकी क्लास शुरू हो चुकी है सुबह के पाँच बजे। जैसा कि आपको पता है इस समय क्लास टेंथ की क्लास चल रही है, ये मैथमेटिक्स। क्वेश्चन बहुत ही ध्यान से देखना। आज आपका ये एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री खत्म हो जाएगा, इसमें का सिर्फ एक क्वेश्चन बचेगा बस, यानी आपका आज से समांतर श्रेणी खत्म हो गया, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एंड हो गया। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा, ध्यान दीजिए, पढ़िए क्या कहता है। कह रहा कि केंद्र ए से, ये क्वेश्चन नंबर अठारह है, अठारह जो लिखा है वो क्वेश्चन का नंबर है, नहीं तो उसको उसमें मत मिलाना क्वेश्चन में, ठीक है। केंद्र ए से प्रारंभ करते हुए बारी बारी से केंद्रों ए और बी को लेते हुए त्रिज्याओं zero point five centimetre, one point zero centimetre, one point five zero centimetre हम्म वन पॉइंट फाइव जीरो बोलो या वन पॉइंट फाइव बोलो, मतलब एक है टू पॉइंट जीरो सेंटीमीटर वाले उत्तरोत्तर अर्धवृत्तों को खींचकर एक सफल बनाया गया है। एक सफल बनाया गया है साथियों, ये थोड़ा सा मुझे गलत लग रहा है टाइपिंग में हुआ है, एक सर्पिल बनाया गया है। ठीक है, आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, जहाँ पे वहाँ पे लिखा है सफल बनाया गया है, वहाँ पे क्या होगा, एक सर्पिल बनाया गया है। अभी मैं वो सर्पिल दिखाऊंगा, ध्यान देना। तो यहाँ पे सफल नहीं बल्कि सर्पिल होगा। ठीक है, कह रहा है जैसा कि नीचे चित्र में दिखाया गया है, तेरह क्रमागत अर्धवृत्त से बने इस सर्पिल की लंबाई क्या है। नीचे चित्र में कहाँ दिखाया गया है वो आपको नहीं दिख रहा है, वो भी मैं दिखा देता हूँ। ये देखो फिगर, आप ध्यान दो, ये सर्पिल है, इसी को सर्पिल कहा जाता है, जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। वैसे मैं एक बार बता दूं कैसे बनेगा। ऐसे इसमें देखिए अर्धवृत्त बने हैं बच्चा तीन, तीनों अलग अलग कलर में हैं आपको समझने के लिए। आप अगर ध्यान से देखो आ, तो जो आपको ब्लू कलर का दिख रहा है जहाँ पे ए बी लिखा है वो एक अर्धवृत्त है। अर्धवृत्त का मतलब ये होता है जैसे एक सर्कल बनता है, इसको आधा बीच से काट दो तो जो ये आधा बचता है वो क्या है, अर्धवृत्त है, जानते हो कि नहीं। तो उसी तरह से अगर आप देखो तो ब्लू कलर वाला, नीले कलर वाला जहाँ पर ए बी लिखा है वो एक अर्धवृत्त है। ऑरेंज कलर वाला जहाँ पर एल टू लिखा है वो भी क्या है, एक अर्धवृत्त है। ऊपर जो हरे कलर का है, ग्रीन कलर का, जहाँ पर एल वन लिखा है वो भी क्या है, एक अर्धवृत्त है। ये तीन अर्धवृत्त दिए गए हैं और जो ये आकृति पूरा बनी है इसको सर्पिल कहा गया है। ठीक है, कैसे बनी है जरा ध्यान देना। ये कुछ ऐसे बनी है। अगर यहाँ से ये इसको हम शुरू करते हैं, मान लेते हैं ऐसे, जैसे कह रहा है कि केंद्र ए, मतलब ए को केंद्र मानने को बोल रहा है, तो मान लो कि ए यहाँ पे है तो ये ऐसे बनी है ना, ऐसे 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 ही तो घूमी है ना ये बार बार। आगे समझना है इस क्वेश्चन को, सिर्फ समझना है बस, बाकी इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा। अगर आप समझ गए तो इसको बड़े प्यार से कर लेंगे, और नहीं समझ पाए तो फिर आपके लिए मुसीबत हो सकता है। और चूंकि आपके एग्जाम में ये पूछा गया एक आध दो बार, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ। ये पूछा भी जा सकता है अच्छे क्वेश्चन में, क्योंकि जो समझदार बच्चा है वही इसको करेगा, हर कोई नहीं कर पाएगा। ठीक है, आसान है, बहुत आसान है, लेकिन समझना है। देखिए अब हमें क्या करना है, आप अगर अपनी किताब में देखो एन सी ई आर टी लिए हो तो बच्चा उसमें दिया है कि केंद्रों ए बी ए बी वाले अर्धवृत्तों की लंबाइयाँ जो हैं L one L two L three L four हैं, ये संकेत दिया गया, मान लेना इसे। ठीक है, तो लंबाइयाँ तो फिलहाल वहाँ पे आप देखो स्क्रीन पे मैंने आपको दिखाया है, ये ब्लू कलर में और ग्रीन कलर में ऑरेंज कलर में लिखा ना L one L two L three, तो वो लंबाइयाँ आपको अलग अलग मैंने पहले से बता दिया है। ठीक है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे ध्यान देना, क्वेश्चन में कह रहा है कि केंद्रों ए और बी को लेते हुए त्रिज्याओं जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इसका मतलब समझना, आ, मुझे यहाँ पे फिगर बना के एक बार आपको बताना ही पड़ेगा। आ, यहाँ मैं बना सकता हूँ ना, यहाँ पे मैं बना सकता हूँ, आप बातें समझ गए हो तो मैं यहाँ पे बना सकता हूँ।
हाँ ठीक है, समझना, मैं छोटा बनाऊंगा, बहुत बड़ा नहीं बनाऊंगा। यहाँ पे मैंने अगर ए मान लिया, अब देखना समझना आप, तो ये आपका एक बन गया, तो आपका देखो यहाँ पे बन रहा है ना, हाँ ये, और मैं इसको ऐसे ले जाऊंगा और ऐसे नीचे दिख रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को? No problem. चलो अब समझना। तो साथियों यहाँ पर एक चीज़ आपको देखना है, जो आपका ऊपर साइड में बन रहा है, ऊपर साइड में ये जो येलो कलर वाला है, इसमें अगर आप देखो तो ये आर बराबर जीरो पॉइंट फाइव है। कितना है? आर बराबर जीरो पॉइंट फाइव है। यहाँ पे लिख लेना, हम यहाँ पे जगह नहीं है मेरे में, यहाँ पे जो येलो कलर का दिख रहा है आपको फिगर में, पीला कलर का, वो कितना है? आर बराबर जीरो पॉइंट पाँच है, यानी उस अर्धवृत्त का जो त्रिज्या है कितना, जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। आगे देखना, अगला ध्यान देना, अगला क्या था? वन था ना। वन किसका है पता है आपको? जो नीचे आपको ब्लू कलर का दिख रहा है स्क्रीन पे, नीले कलर का, जहाँ पे ए भी लिखा है, तो बेटा ये ये वाला, ये ये इसका कितना है पता है तुम्हें? इसका आर बराबर कितना है? वन पॉइंट जीरो। ये दिया है चित्र में, देखो दिया है ना। इसके अलावा अगला डेढ़ है, वन पॉइंट फाइव। कौन सा? जो ग्रीन कलर का आपको स्क्रीन में दिख रहा है, ग्रीन कलर का मतलब ये दिख रहा है स्क्रीन में ये, हाँ ये कितना है आर? वन पॉइंट फाइव है। और एक जो ऑरेंज कलर का सबसे बड़ा वाला है आपकी स्क्रीन पे देखो, ऑरेंज कलर में मैंने दिखाया है, वो कितना है? वो आर बराबर टू पॉइंट जीरो है। ये क्या है? त्रिज्याएं दी गई हैं, यानी हमें क्या दिया? रेडियस दिया है और इनकी लंबाइयाँ दी गई हैं अलग अलग। अगर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो तो जो पीले कलर का गोला है छोटा सा इतना, उसके ऊपर एल वन लिखा है, ठीक है, मतलब ये परिधि इसकी कितनी है? एल वन है, ठीक है। और सॉरी परिधि नहीं, इसकी लंबाई है वो, ठीक है, क्या है? लंबाई है। परिधि तो अभी हम निकालेंगे, परिधि को इंग्लिश में सरकमफ्रेंस बोलते हैं। तो ये चीज़ें दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सरकमफ्रेंस वाले सूत्र में रख देंगे। अगर हमें त्रिज्या दी गई है, सबको पता है वृत्त की जो परिधि होती है वो टू पाई are होती है। क्योंकि यहाँ पे वृत्त है नहीं, यहाँ पे अर्धवृत्त है, अर्धवृत्त को इंग्लिश में सेमी सर्कल बोलते हैं। तो आप सेमी सर्कल का फार्मूला लगाओगे, यहाँ पे आप लिखो सरकमफ्रेंस ऑफ सेमी सर्कल, यहाँ पे आप लिखिए ऊपर साइड में, या अर्धवृत्त की परिधि बराबर, ठीक है, अर्धवृत्त की परिधि बराबर। इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे, क्या लिखेंगे इंग्लिश वाले, ध्यान देना मैं दोनों में बता रहा हूँ। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे बेटा circumference of semi circle, semi circle मतलब अर्धवृत्त और सरकमफ्रेंस मतलब होता है परिधि, ठीक है, सरकमफ्रेंस ऑफ सेमी सर्कल। ये क्या होता है? ये होता है टू पाई are. आप सभी को पता है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं, ये वृत्त की परिधि का सूत्र है वास्तव में, ठीक है। जो मैंने लिखा है ये वृत्त की परिधि का सूत्र है, सरकमफ्रेंस का है, लेकिन यहाँ अर्धवृत्त की बात हो रही, सेमी सर्कल की, तो इसको आधा कर देंगे, ठीक है। तो फाइनल में हमारा जो सूत्र बनेगा वो पाई आर बनेगा। क्या बनेगा? पाई आर। अब मैं क्वेश्चन हटा दूंगा अब स्क्रीन से, अब आपको समझना है केवल केवल और केवल समझना है, फिर मैं क्वेश्चन बाद में फिर से दिखा दूंगा अभी थोड़ी देर में। देखो तो अब समझना बच्चा, यहाँ पे क्या क्या समझना है। अब हम एल वन निकाल लेंगे पहले, ठीक है। एल वन बराबर आपको पता है कि अर्धवृत्त की जो परिधि होती है वो पाई आर इसका सूत्र होता है। तो एल वन निकालने का मतलब ये है क्या, ये जो अब मैं फिर आपको एक बार दिखाऊंगा, बिना दिखाए होगा नहीं। क्वेश्चन कहाँ गया? एल वन निकालने के लिए आप मतलब जान रहे हो, एल वन का मतलब ये, आप चित्र देखो जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है क्लियर, तो जो येलो कलर का आपको थोड़ा सा अर्धवृत्त दिख रहा है जहाँ मैं टच कर रहा हूँ, अपना स्क्रीन देखो आप, जो मैं फिगर दिखाया हूँ उसके ऊपर देखो एल वन लिखा है ना, एल वन लिखा है, इसका मतलब हमें ये लंबाई निकालना है, ये जहाँ मेरा मार्कर चल रहा है ये, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, अर्धवृत्त की परिधि निकालनी है, सूत्र लगाएंगे पाई आर. तो पाई का मान जो है वो कहाँ रहा है आपको फिगर में देखो कि आपको बाईस बटा सात यूज करना है, लेकिन अभी नहीं, जहाँ काम लगेगा आगे। तो यहाँ पे पाई इंटू are का मान जीरो पॉइंट पाँच, ये आपका हो गया पहला। इसी तरह से आप एल टू निकालोगे भैया, एल टू निकालोगे बाबू तो ये हो जाएगा one point zero. L two का मतलब आप स्क्रीन पे अपने देखो, जो ब्लू कलर का सर्कल है, नीले कलर का, उसके ऊपर देखो एल टू लिखा है ना नीचे साइड में, यानी ये, यानी अब हमें ये निकालना है ये, ठीक है, ये इसके लिए त्रिज्या वन है तो ये मैंने रखा है, ठीक है। इसी तरह से एल थ्री निकालोगे, एल थ्री तो pi into one point five, त्रिज्या कितना है डेढ़ है, ये ऊपर वाला है ये। इसी तरह से एल फोर भी निकाल लोगे, एल फोर भी निकाल लोगे बेटा, तो ये आपका हो जाएगा टू पॉइंट जीरो, यानी आपका ये निकालना है, ये नीचे वाला। क्लियर? इसमें किसी को कोई परेशानी, हैरानी, दिक्कत नहीं ना? चलो तो ये हो गया। अब इसी तरह से हम कहाँ तक निकालेंगे, आप एक बार फिर से क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, बार बार देखो, एक बार नहीं हजार बार देखो, बिना प्रश्न पढ़े कुछ नहीं होने वाला। क्वेश्चन पे अगर आप ध्यान दो तो कह रहा है कि तेरह कर्मागर्त अर्धवृत्तों से बने इस सर, सर्किल की कुल लंबाई क्या है। सॉरी यहाँ पे सर्किल नहीं सर्पिल होगा, जो मैंने अभी दिखाया, टाइपिंग में इन्होंने काफ़ी गलतियाँ किया है। आ, ये सर्पिल होगा, सर्किल नहीं, ठीक है। सर्पिल जो मैंने अभी बनाया था इसको क्या बोलते हैं, सर्पिल, टोटल जितना बना ये।
ठीक है। तो इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे और अंततः आपको मिल जाएगा यल फोर के बाद five six seven eight nine eleven twelve thirteen, हमें थर्टीन तक निकालना है, तो हम सब तो निकालेंगे नहीं एक तरफ से। अब लास्ट में यल थर्टीन, आप अंदाज़ा लगाओ यहाँ पे आर का मान इसके लिए क्या होगा, जरा सोचो आर का मान इसके लिए क्या होगा, चूंकि इसका तो दिया नहीं है। आप अगर एक चीज़ देखो ऊपर से नोट करो ध्यान से, तो पहले का निकाला गया तो इसका त्रिज्या करिए, पहले का निकाला गया तो त्रिज्या आधा आई, दूसरे का निकाला गया त्रिज्या एक आई, तीसरे का निकाला गया त्रिज्या डेढ़ आई, चौथे का निकाला गया त्रिज्या दो आई। यानी कहने का ये मतलब है कि जिस पद का निकाला गया है हमने, मतलब यहाँ पे निकाला है क्या, अर्धवृत्त, हाँ सॉरी अर्धवृत्त नहीं, इसे क्या बोलेंगे, परिधि, हाँ, जिस भी पद का मतलब एक प्रकार से ऐसे बोले या कुछ भी आप समझ लो, निकाला गया परिधि, तो उसके लिए त्रिज्या जो है उसका आधा आई है। जैसे दूसरे के लिए दो बटा एक, तीसरे के लिए तीन बटा दो, चौथे के लिए चार बटा दो, पहले के लिए एक बटा दो, मतलब दो से समय भाग हुआ है। तो उसी तरह से तेरहवें में विभाग करोगे भैया तो ये हो जाएगा पाई इंटू थर्टीन बटा दो, थर्टीन अपान टू का मतलब होता है सिक्स पॉइंट फाइव, ये इसका हो जाएगा। यहीं से हम अनुमान लगा लेंगे, ये रीजनिंग का क्वेश्चन बन गया है। इतना ठीक है, क्लियर है? मैं स्क्रीन से क्वेश्चन हटाता हूँ। चलिए क्लियर, आप समझना। अब हमें एक प्रकार की सीरीज मिल गई, अब हम ऊपर लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं पता है? ऊपर आप लिखो अतः श्रेणी बराबर, अतः श्रेणी बराबर, फटाफट लिखो श्रेणी बराबर, क्या लिखोगे, जितनी भी आई हैं इन सभी सीरीज को यहाँ पे आपको लिख देना है। अतः लिख भी देता हूँ श्रेणी बराबर, तो पहला क्या बना है देख लो भैया, यहाँ पे क्या बना है, पहला बना है जी, अबे गंदा मत लिखो भाई, pi into zero point five, दूसरा बना है pi into one point zero, तीसरा बना है pi into one point five, दिख रहा है ना, चौथा बना है pi into two point zero, इसी तरह से डॉट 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 अनंत तक जा करके और लास्ट में बना है pi into six point five. समझने की कोशिश करना, ये आपकी एक सीरीज बन गई। सीरीज की ही तो खोज थी हम लोगों को, यही तो मिल नहीं रही थी दुर्भाग्यवश। हाँ, अब देखिए हमें तेरहवां क्या निकालना था, तेरहवें पद का मान निकालना एक प्रकार से, वही तो लंबाई होगी ना थर्टीनवां पद। चलो समझो, अब यहाँ पे इसमें से आप समझो अगर सीरीज बन गई तो ए का मान मिल गया आपको, ए का मान ये पहला पद है, तो पहला पद क्या है पाई इंटू जीरो पॉइंट पाँच, ये पहला पद है। आप देखो कुल तेरह पद की बात हो रही है, यानी ए एन भी क्या है थर्टीन दिया है। इसमें डी का कोई काम है नहीं, नहीं तो हम डी भी निकाल लेते, और इसमें एन भी दिया है, ए एन इतना नहीं दिया, ये एन का मान है भाई साहब, कुल पदों की संख्या तेरह है ना, ए एन इतना दिया है। देखो ए एन मतलब लास्ट वाला पद ये दिया है। अब हम योगफल वाला सूत्र लगा देंगे समांतर ये श्रेणी के, क्या योग वाला सूत्र लगाएंगे, इधर मिटाएंगे, स्क्रीनशॉट ले लो, मिटा दूं, हो गया क्लियर। चलो देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा समझने लायक है, अगर आप समझेंगे तो आसान है, मुश्किल नहीं है, लेकिन समझना जरूरी है। जल्दी जल्दी बोलता हूँ इसलिए मेरा यूट्यूब पे कैप्शन भी वर्क नहीं करता, तेज बोलने पे पकड़ नहीं पाता। चलो तो अब हम ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, S N equal N upon two A plus A N, या फिर एन लिख लो, चाहे जो भी अंतिम पद है। एन का वैल्यू आया है भैया थर्टीन, तो ये हो जाएगा आपका thirteen upon two, A A means pi into zero point पाँच plus A N, A N का मतलब लास्ट वाला पद, ए एन का मतलब लास्ट वाला पद, लास्ट वाला पद का मतलब है बच्चा ये pi into six point five. Clear, कोई दिक्कत नहीं। चलो थर्टीन अपान टू, इसमें अगर आप ध्यान दो तो पाई कॉमन हो सकता है, इसमें भी है इसमें भी है, तो एक काम हम करता हूँ, हाँ इसमें पाई कॉमन ले लेता हूँ। अब देखो जीरो पॉइंट पाँच बचेगा और ये सिक्स पॉइंट पाँच बचेगा, ठीक है, क्लियर। अब समझना, ये तेरह बटा दो और ये आपका जुड़ेगा तो सात हो जाएगा भैया, साढ़े छः में साढ़े छः में जो पाँच जो आधा जोड़ोगे सात हो जाएगा, और पाई का मान भी रख देते हैं बाईस बटा सात, पाई का मान भी बाईस बटा सात। अब ये सात से सात कट गया, चूंकि सेवन ऊपर था, ये दो से कट गया ग्यारह आ गया, फाइनल में आपका इतना आ गया, गुणा कर लो तेरह कम तेरह, तेरह एक चौदह सेंटीमीटर, ये आपका फाइनल आंसर आ गया, जिसे बोलते हैं यस थर्टीन। अतः आप लिख लो नीचे, अतः अतः क्वेश्चन इतना पहले देख लो, फिर मैं लिखवाता हूँ क्या लिखना है। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं फिर से क्वेश्चन दिखाऊंगा लास्ट में, बस फिनिश करूंगा। बहुत जल्दी करिए, समझोगे तभी समझ में आएगा बच्चा, वरना ये समझ में नहीं आने वाला है। क्वेश्चन देखो, नीचे कह रहा था कि तेरह क्रमागत अर्धवृत्त से बने इस सर्पिल की लंबाई ज्ञात कीजिए, कुल लंबाई क्या है। यहाँ पे ध्यान देना, माफ़ी चाहते हैं, ये सर्पिल वर्ड है, सर्किल नहीं, हिंदी में सर्पिल, ठीक है। जहाँ जहाँ यहाँ सर्किल लिखा है सर्पिल है। ऊपर एक जगह और भी सर्पिल नहीं लिखा है, उसकी जगह पे क्या लिखा है ध्यान देना, जब सबसे पहले शुरू शुरू में पढ़ो आप लोग।
हाँ कहीं है, यही एक गलत था, ठीक है। हाँ, जहाँ सफल लिखा है, खींचकर एक सफल बनाया गया ना, वहाँ भी सर्पिल होगा। सर्पिल, ये वर्ड थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा था इसलिए टाइपिंग में गलती हो गई है, ठीक है। तो सर्पिल की जो टोटल लंबाई कितना होगा, एक सौ तिरालीस सेंटीमीटर होगा। सर्पिल का मतलब ये है, देखो फिगर पे आप लोग आओ, सर्पिल का मतलब ये कि जो लाइन ऐसे खींची है ना, मैं दिखा रहा हूँ, जो ऐसे खींची है ना यहाँ से ऐसे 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 ऐसे, इसकी टोटल लंबाई की बात हो रही है, जो टोटल घूमी है एक सौ तिरालीस सेंटीमीटर। छात्रों अगर आपका इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए, हम उसे ज़रूर बताएंगे। और अगर हमसे आप कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप ज़रूर शेयर करें, कमेंट करें, ठीक है। और क्लास को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा किया करें। क्लास का टाइम सुबह पाँच बजे से डेली क्लास होती है, आप लोग आया करिए, नाम के पीछे बिल्कुल मत पड़ा करिए। क्लास आपकी चल रही है, आपको मिल रहा है, आपके कमेंट भी आ रहे हैं। सरवन जी आपका कमेंट आ रहा है, मैं देख पा रहा हूँ। प्रीति सिंह आपका भी कमेंट आ रहा है, मुकेश कुमार, प्रांजल, अंशु, सुरेंद्र, और कौन है भाई, मोहम्मद मेजार, इनका नाम बड़ा अजीब टाइप का है, एम डी जाहिद, पता नहीं कैसा आ रहा, मुझे क्लियर नहीं हो रहा भाई, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, सॉरी। हाँ, अगला नाम है मोहम्मद इरफान का, ठीक है। और कौन है अभी अभी जो जुड़े हैं, आकृति। देखिए क्लास का टाइम पे आप लोग आया करो, देर में मत आया करो, ठीक है। देर में आओगे तो समझ में नहीं आएगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you. Class को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो pvrstudy के फेसबुक पेज को जरूर फॉलो कर लें। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो फिर सब्सक्राइब करें यूट्यूब। Thank you.